बार हमारे दिमाग में डेट को लेकर कंफ्यूजन भी होता है कि जब हम Negotiable Instrument Act 1881 की बात करते हैं तो इनमें से कौन सी डेट सही है, नाइन्थ ऑफ दिसंबर 1881 या फर्स्ट ऑफ मार्च 1882। तो ये कंफ्यूजन मैं आज आपका दूर करने वाला हूं, क्योंकि इस तरह की बहुत सारी क्वेरीज मेरे पास में क्लासेस में आती रहती हैं कि इन जो एक्चुअल में डेट कौन सी है। तो आपको क्वेश्चन को देखना है कि क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। तो यहां पर अगर हम अनएक्टेड डेट की बात करते हैं तो अनएक्टेड जो डेट है वो है नाइन्थ ऑफ दिसंबर 1881। अगर यहां पर Negotiable Instrument Act 1881 को कब फोर्स में आया है ना, कब इंप्लीमेंट हुआ, तो वो डेट हो जाती है फर्स्ट ऑफ मार्च 1882। उसके बाद में अगर हम Negotiable Instrument Act 1881 की बात करते हैं तो इसमें कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट के बारे में डिफाइन किया गया है, वो कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट है जिसके बारे में Negotiable Instrument Act यहां पर डिफाइन करता है। तो यहां पर अगर हम बात करते हैं जो Negotiable Instrument Act 1881 है, इसमें तीन तरह के जो इंस्ट्रूमेंट है वो इंक्लूड किए गए हैं। पहला है प्रोमिसरी नोट, सेकंड इंस्ट्रूमेंट है बिल ऑफ एक्सचेंज और थर्ड इंस्ट्रूमेंट हो जाता है चेक। ये तीन तरह के जो इंस्ट्रूमेंट है जिसके बारे में Negotiable Instrument Act 1881 में डिफाइन किया गया है, इन्हीं के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं और इन तीनों को आपको बहुत अच्छे से समझ लेना है क्योंकि आपके एग्जाम में यहां से क्वेश्चन आता ही आता है। और ये सेशन JAIIB, DBF, CAIIB और बैंक प्रमोशनल एग्जाम और जो अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उसके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। तो इसमें अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा है और यहाँ पर आपको इंफॉर्मेशन मिल रही है और इसी तरह के टॉपिक आप फ्यूचर में भी चाहते हैं कि हम आपके लिए लेकर आएं और इस ऐसे ही टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाते रहें, तो इस सेशन को साथ-साथ लाइक करते भी चलिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। उसके बाद में अगर हम बात करते हैं तो यहां पर ये जो Negotiable Instrument Act 1881 है ये पूरे भारत में लागू होता है, है ना। ये जो एनआई एक्ट है 1881 ये पूरे भारत में लागू होता है, इंक्लूडिंग जम्मू एंड कश्मीर। यानी Negotiable Instrument Act 1881 Jammu and Kashmir में भी एप्लीकेबल होता है। अब कई बार ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा चुका है कि क्या DD demand draft Negotiable Instrument Act 1881 का पार्ट है या नहीं है। तो यहां पर आपका आंसर होगा डिमांड ड्राफ्ट भी Negotiable Instrument Act 1881 में कवर होता है, जो यहां पर कवर हो जाता है किसमें, चेक वाला, जो जहां पर चेक के बारे में डिफाइन किया गया है उसी कैटेगरी में यहां पर डिमांड ड्राफ्ट को भी रखा गया है। उसके बाद में कई बार क्वेश्चन ये भी आता है कि क्या ट्रेजरी बिल्स को Negotiable Instrument Act कह सकते हैं या इस कैटेगरी में आता है या इसके अंडर में कवर होता है या नहीं होता है। तो यहां पर आपका आंसर होगा नो। जो ट्रेजरी बिल्स होते हैं, ट्रेजरी बिल्स Negotiable Instrument नहीं है। उसके बाद में अगर हम पोस्ट ऑफिस मनी ऑर्डर की बात करते हैं तो ये भी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में कवर नहीं होते हैं। और अगर हम करेंसी नोट की बात करते हैं तो करेंसी नोट भी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट नहीं है।
तो हमारे साथ में इंद्रजीत जुड़ गए हैं और लवली कुमारी भी हमारे साथ में जुड़ गए हैं। ओके, बहुत बढ़िया। ज्योति भी हमारे साथ में जुड़ गई है। इस सेशन को अपने फ्रेंड्स के साथ में, अपने कलीग्स के साथ में शेयर करते जाइए, जिससे उनको भी आज डिटेल में इन सब चीजों के बारे में बेसिक से लेकर लेकर एडवांस लेवल तक की जो चीजें हैं वो पता चले। और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी क्वेरी है, और अगर कहीं पर कोई चीज आपको समझ में नहीं आई है या कॉन्सेप्ट में कोई डाउट है तो कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा, मैं उस क्वेरी को सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। अब यहां पर एक क्वेश्चन ये आता है, जो पहली बार इसके बारे में सुन रहे हैं Negotiable Instrument Act 1881 के, कि ये एक्चुअल में है क्या, है ना, किसके बारे में हम बात कर रहे हैं। तो यहां पर हम बात कर रहे हैं Negotiable Instrument Act 1881 में। तो नेगोशिएबल का क्या मतलब होगा? नेगोशिएबल का मतलब होता है ट्रांसफरेबल, है ना। नेगोशिएबल का मतलब क्या होता है? ट्रांसफरेबल। और इंस्ट्रूमेंट का मतलब क्या होता है? एक रिटर्न डॉक्यूमेंट, एक ऐसा लिखित पत्र, एक ऐसा रिटर्न डॉक्यूमेंट जिसको एक पार्टी से दूसरे पार्टी के पास ट्रांसफर किया जा सकता है, है ना। जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं आपको बताता हूं, जैसे कोई मिस्टर ए है, है ना, मिस्टर ए ने एक जो चेक है, है ना, इसका बैंक में अकाउंट है, बैंक में इसका अकाउंट है, और मिस्टर ए ने यहां पर एक चेक इशू कर दिया टेन थाउजेंड रुपीज का, किसको? मिस्टर बी को, है ना। तो पे में किसका नाम लिखा हुआ है? मिस्टर बी का। अब यहां पर मिस्टर बी को टेन थाउजेंड रुपीज की पेमेंट करनी है किसको? मिस्टर सी को। तो जब मिस्टर सी ने मिस्टर बी से पैसा मांगा कि तुमने मुझसे दस हजार रुपए, टेन थाउजेंड रुपीज बोरो किए थे, उधार लिए थे, ये पैसा मुझे वापस कीजिए, तो यहां पर बी मिस्टर सी को बोलता है कि मेरे पास टेन थाउजेंड रुपीज तो नहीं है, दस हजार रुपए तो नहीं है, मेरे पास में एक चेक है जो टेन थाउजेंड रुपीज का है, दस हजार रुपए का है। तो मैं क्या करता हूं, मैं ये चेक तुम्हें दे देता हूं, टेन थाउजेंड रुपीज का ये चेक ले जाओ और बैंक से जाकर पैसा ले लीजिए। तो यहां पर ए ने तो जो चेक है दिया था किसको? बी को, और बी ने चेक किया कि, आ, क्या किया, ट्रांसफर कर दिया किसको? सी को। तो यहां पर जो चेक है, मैंने चेक क्या बताया, चेक क्या है, एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है जो एक पार्टी से दूसरे पार्टी के पास ट्रांसफर हो सकता है। तो नेगोशिएबल का मतलब क्या हुआ? ट्रांसफरेबल, और इंस्ट्रूमेंट का मतलब क्या हुआ? A written document. I hope इतनी बातें आप सभी को क्लियर हो गई होंगी। तो चलिए बढ़ते हैं आगे और डिटेल में जानते हैं इसके बारे में ये क्या होता है। तो सबसे पहले इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है वो है section four, section four, section five and section six. Negotiable Instrument Act में सबसे इंपॉर्टेंट यही तीन सेक्शन हैं, section four, section five and section six. इन्हीं को आज हम डिटेल में समझेंगे और जानेंगे कि इन तीनों सेक्शन में क्या-क्या बातें बताई गई हैं, कौन-कौन सी चीजें डिफाइन की गई है।
अमित भी हमारे साथ में जुड़ गए हैं, गुड इवनिंग। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। अगर हम बात करते हैं किसकी, प्रोमिसरी नोट की, तो प्रोमिसरी नोट के बारे में यहां पर अगर हम बात करें तो प्रोमिसरी नोट क्या हो जाएगा। चलो एक एग्जांपल से मैं इसको आपको समझाऊंगा, बताऊंगा कि ये क्या होता है। उसके बाद हम इसकी डेफिनेशन भी देखेंगे कि जो सेक्शन 4 है उसमें क्या बताया गया है, क्या बोला गया है, उसकी डेफिनेशन क्या है। तो जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हम मान लेते हैं, एक है मिस्टर ए, है ना, कौन है, मिस्टर ए है, और यहां पर दूसरी पार्टी है मिस्टर बी। मिस्टर बी एक, मिस्टर बी यहां पर एक सेलर है और मिस्टर ए यहां पर एक बायर है, है ना। तो यहां पर मिस्टर बी ने, मिस्टर बी ने मिस्टर ए को कुछ माल बेचा, 1 लाख रुपए का माल बेचा, गुड्स ट्रांसफर किए किसने, मिस्टर ए ने मिस्टर, मिस्टर बी ने मिस्टर ए को, ठीक है। तो मिस्टर बी ने एक सेलर है और मिस्टर ए कौन है, बायर है। अब आप ही बताइए कि मिस्टर बी को अब मिस्टर ए से क्या चाहिए। तो यहां पर आप बोलेंगे कि मिस्टर ए, मिस्टर बी ने तो ट्रांसफर कर दिया, क्या माल ट्रांसफर कर दिया, गुड ट्रांसफर कर दिया 1 लाख रुपए का, तो यहां तो बी को ए से 1 लाख रुपए चाहिए। तो जब मिस्टर बी ने मिस्टर ए से 1 लाख रुपए मांगे तो यहां पर मिस्टर ए ने मिस्टर बी को कहा कि मेरे पास पैसा अभी नहीं है, है ना, मैं ये पैसा जो 1 लाख रुपए मुझे आपको पे करने हैं, मैं ये आपको 30 दिन के बाद दूंगा, 30 डेज के बाद दूंगा, है ना। कब दूंगा आपको, 30 दिन के बाद दूंगा। तो यहां पर मिस्टर बी बोला ठीक है कि आप 30 दिन के बाद पैसा दे देना, लेकिन 30 डेज कंप्लीट होने पर इसकी क्या गारंटी है कि आप मुझे ये 1 लाख रुपए का पेमेंट करेंगे ही। तो मिस्टर बी ने मिस्टर ए को बोला कि आप ऐसा कीजिए, ये बात मुझे रिटर्न में दीजिए, है ना, ये बात मुझे लिख कर दीजिए कि आप 30 डेज के बाद में मुझे 1 लाख रुपए का पेमेंट करेंगे। तो यहां पर मिस्टर बी के दिमाग में ऐसा तो कुछ नहीं था कि मिस्टर ए का पैसा नहीं देना है। तो यहां पर मिस्टर बी ने क्या किया, मिस्टर बी ने एक डॉक्यूमेंट राइट किया, नहीं बी ने नहीं, किसने, ए ने, है ना, पेमेंट करना है किसको, ए को। तो मिस्टर ए ने एक डॉक्यूमेंट राइट किया, है ना, और उस डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट में क्या लिखा, I promise to pay rupees 1 lakh to mister B on the maturity of 30 days, है ना, 30 दिन खत्म होने पर मैं मिस्टर बी को 1 लाख रुपए का पेमेंट करूंगा। तो ये बात किसने लिखी, मिस्टर ए ने लिखी, है ना। तो यहां पर जो मिस्टर ए है वो इस डॉक्यूमेंट का, इस डॉक्यूमेंट का क्या हुआ, ये है इस डॉक्यूमेंट का मेकर, है ना, ये कौन है, इसका मेकर है। और यहां पर जो डॉक्यूमेंट इसने राइट किया है this is known as promissory note, है ना। ये जो प्रोमिसरी नोट है ये अब, ये जो डॉक्यूमेंट है अब किसके पास जाएगा, बी के पास जाएगा। बी इसको एक्सेप्ट करेगा और 30 दिन पूरा होने पर, 30 दिन पूरा होने पर मिस्टर ए मिस्टर बी को एक लाख रुपए का पेमेंट देगा, है ना। इसमें जो ग्रेस पीरियड है वो थोड़ा सा फिर हम आगे समझेंगे जब इसको डिटेल में समझेंगे कि ग्रेस पीरियड तीन दिन का इसमें एड ऑन होता है, ठीक है। वो जब डेट कैलकुलेट करेंगे, ड्यू डेट, तब उसमें कैलकुलेट करेंगे। बिल्कुल अभी सिंपल सिंपल समझ लीजिए कि क्या होता है। तो यहाँ पर जो प्रोमिसरी नोट है, प्रोमिसरी नोट ये जो डॉक्यूमेंट है ट्रांसफर हुआ किसके पास, मिस्टर बी के पास में। अब एक क्वेश्चन ये आता है, एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि जब हम प्रोमिसरी नोट की बात करते हैं तो प्रोमिसरी नोट में कितनी पार्टीज होती हैं, है ना, प्रोमिसरी नोट में कितनी पार्टी होती है। तो जब हम यहां पर देख रहे हैं हमारे सामने कितनी पार्टीज हैं, एक तो मिस्टर ए है और एक मिस्टर बी है। तो यहां पर प्रोमिसरी नोट में टू पार्टी है। टू पार्टी में से, दोनों में से कौन कौन सी पार्टी है, अगर हम यहां पर बात करें तो एक पार्टी तो कौन हुई, जिसने इस इंस्ट्रूमेंट को बनाया है, जिसने राइट किया है, that is known as maker. इसको क्या बोलेंगे, मेकर के नाम से जाना जाएगा। और इस इंस्ट्रूमेंट का, इस डॉक्यूमेंट का फायदा किसको मिलेगा, बेनिफिट किसको मिलेगा, तो बेनिफिट जो फायदा है वो मिलने वाला है किसको, बी को। किसको मिलने वाला है, बी को। तो जो सेकंड पार्टी है that is known as beneficiary. क्या कहलाएगी, वो कहलाएगी बेनिफिशियरी। तो I hope, मुझे लगता है प्रोमिसरी नोट आपको सिंपल लैंग्वेज में एकदम समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी कोई डाउट है, अभी भी बात समझ में नहीं आई है तो मुझे कमेंट करके बताइए। लवली, यहाँ पर जो ग्रेस पीरियड है, चाहे हम बिल ऑफ एक्सचेंज की बात करें, चाहे हम प्रोमिसरी नोट की बात करें, इसके ऊपर मैंने प्लान किया है कि हम एक सेपरेट पूरा का पूरा लेक्चर लेकर आएंगे, जिसमें मैं बिल ऑफ एक्सचेंज और प्रोमिसरी नोट के ग्रेस पीरियड को लेकर जो भी न्यूमेरिकल्स आते हैं वो न्यूमेरिकल्स भी कवर करूंगा और पूरा का पूरा जो कॉन्सेप्ट है हम उसमें कवर करने वाले हैं, जिसमें पूरे के पूरे टाइप्स ऑफ चेक आ जाएंगे, चेक से रिलेटेड जितने क्वेश्चन हो सकते हैं, बिल ऑफ एक्सचेंज से रिलेटेड जिस तरह के क्वेश्चन हो सकते हैं, वो सब उसमें कवर करेंगे। आज हम ओनली फोकस कर रहे हैं Negotiable Instrument Act 1881 के सेक्शन के ऊपर। तो हमारे इस सेशन से, है ना, ये जो सेवन टू एट इवनिंग में daily JAIIB, DBF, bank promotional exam और CAIIB को लेकर हम सेशन कर रहे हैं यूट्यूब पर, इसमें इससे आप लगातार जुड़े रहिए। डेली आपको सेवन पीएम पर हमारे साथ में जुड़ जाना है। तो इस तरह की जो चीजें हैं बैंकिंग से रिलेटेड वो आपकी क्लियर होती जाएंगी। चलो बढ़ते हैं आगे। उसके बाद में अब यहां पर हम डेफिनेशन को पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं कि डेफिनेशन क्या बताना चाह रही है और कौन-कौन सी चीजें इंप्लीमेंट होती हैं। तो चलिए अगर हम यहां पर बात करते हैं, जो प्रोमिसरी नोट की डेफिनेशन है वो क्या कहती है, a promissory note is an instrument in writing. ये जो इंस्ट्रूमेंट है कैस, कैसा है, राइटिंग में है, लिखित में है, वर्बल नहीं है, है ना, कि बोल दिया और हो गया। नो, यहां पर जब भी प्रोमिसरी नोट की बात करेंगे तो ये किसमें होगा, एक रिटर्न डॉक्यूमेंट है, लिखित पत्र है। उसके बाद में नोट ए, अगर हम बात करते हैं प्रोमिसरी नोट में कौन-कौन नहीं आता है, तो अब जब हम प्रोमिसरी नोट की डेफिनेशन की बात करते हैं, एनआई एक्ट को देखते हैं, तो उसमें डिफाइन किया गया है एक बैंक नोट, जिसके बारे में हम आरबीआई एक्ट 1934 में डिस्कस कर रहे थे कि बैंक नोट प्रोमिसरी नोट नहीं होता, और बैंक नोट कवर होता है किसमें, आरबीआई एक्ट 1934 में, और कौन इशू करता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। उसके बाद में सेकंड है करेंसी नोट।
है ना। तो यहां पर अगर हम करेंसी नोट की बात करते हैं, करेंसी नोट वो नोट होते हैं जो गवर्न होते हैं या कवर होते हैं किसमें, इंडियन कॉइनेज एक्ट 1906 में, जो इंडिया में चलता है इंडियन कॉइनेज एक्ट 1906, यानी ऐसे जो कॉइन्स हैं, करेंसी है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिंट करती है, प्रिंट करती है, वो करेंसी नोट में काउंट होते हैं। तो ये दोनों के दोनों प्रोमिसरी नोट नहीं है, ध्यान रखना, है ना। क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है और दोबारा से पूछा जा सकता है, तो ये आपको याद रखना है। उसके बाद में मस्ट कंटेन, मस्ट कंटेन क्या, अनकंडीशनल ऑर्डर। ऐसा नहीं है कि जब ए बी को यहां पर प्रोमिसरी नोट इशू कर रहा है और उसके साथ में कोई कंडीशन लगा के दे, है ना। कंडीशन कैसी हो सकती है, ए बोल रहा है कि जब मेरी आ, मेरी जो शादी है वो डी के साथ में हो जाएगी तब मैं आपको ये पैसा ट्रांसफर करूंगा, है ना। या बी को बोल रहा है कि मैं ये डॉक्यूमेंट राइट कर रहा हूं और इसके साथ में कंडीशन लगा रहा है कि तुम्हारा कोई आदमी आएगा मेरे पास में और पैसा लेकर जाएगा, इस तरह की कंडीशन लगा रहा है। तो यहां पर कोई कंडीशन नहीं होनी चाहिए। ये कैसा होना चाहिए, अनकंडीशनल अंडरटेकिंग। अनकंडीशनल अंडरटेकिंग का मतलब हुआ खुद से यहां पर एग्री कर रहा है, खुद से प्रॉमिस कर रहा है कि I will pay, है ना, मैं पेमेंट करूंगा। उसके बाद में साइन, साइन किसके होते हैं उसके ऊपर, साइन होते हैं मेकर के। इस प्रोमिसरी नोट को जिसने बनाया है वो इसके ऊपर साइन करेगा, साइन करने के बाद में आगे ट्रांसफर कर देगा। उसके बाद में to pay a certain sum of money, to pay a certain sum of money का मतलब क्या हुआ कि यहां पर ऐसा नहीं है कि I promise to pay rupees one lakh और टू लाख, है ना, या तो मैं तुम्हें एक लाख रुपए का पेमेंट करूंगा या दो लाख रुपए का पेमेंट करूंगा, ऐसी कोई कंडीशन नहीं होनी चाहिए, ऐसा कोई वेरिएशन उसमें नहीं होना चाहिए। अगर एक लाख है तो एक लाख मेंशन कीजिए, टू, टू लाख है तो टू लाख उसमें मेंशन कीजिए। यहां पर अमाउंट क्या होनी चाहिए, सर्टेन होनी चाहिए। उसके बाद में to order of a certain person, है ना, और यहां पर ऐसा नहीं है कि या तो मैं ए को पेमेंट कर दूंगा या मैं बी को पेमेंट कर दूंगा या सी में सी को पेमेंट कर दूंगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। उसमें जो पर्सन है वो भी मेंशन होना चाहिए कि मैं इसका बी को पेमेंट करूंगा या सी को पेमेंट करूंगा, कोई सर्टेन पर्सन होना चाहिए। और किसकी बात कर रहे हैं, a sum of money. A sum of money का मतलब क्या हुआ, ऐसा नहीं है कि तुमने मुझे, ए ने यहां पर, ए बी की बात कर रहे थे हम लोग, ए, बी ने ए को गुड्स ट्रांसफर कर दिए, है ना, एक लाख रुपए के, और यहां पर ए बोल रहा है कि मैं ऐसा करता हूं, मैं तुम्हें एक लाख रुपए की सर्विसेज इशू कर दूंगा तीस दिन के बाद में, और उसको लेकर एक प्रोमिसरी नोट बना रहा हूं, तो ऐसा नहीं होगा, है ना। तो यहां पर जब भी बात होगी, किसकी बात होगी, ये बात मनी में की जाएगी, पैसे में बात की जाएगी। जो प्रोमिसरी नोट है वो हमेशा किसके लिए होंगे, किसमें किसमें तैयार किए जाएंगे, मनी में, अमाउंट में तैयार किए जाएंगे, है ना, पैसे के लिए होंगे। किसी गुड्स के आपस में ट्रांसफर, बार्टरिंग सिस्टम के लिए प्रोमिसरी नोट नहीं बनते हैं। इतना आप एकदम से ये बात समझ लीजिएगा, एकदम क्लियर कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि इस तरह की जो कंडीशंस हैं वो जब केस स्टडीज आती हैं इससे रिलेटेड, उसमें कंडीशन डाल दी जाती हैं, तो वहां पर बड़ी बड़े स्मार्टली आपको उन सभी चीजों को समझ लेना है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे।
स्वप्ना रानी भी हमारे साथ में जुड़ गए हैं, गुड इवनिंग। चलो बढ़ते हैं आगे। यहां पर अब हम बात करते हैं किसकी, नेक्स्ट बात करते हैं हम सेक्शन 5 की। वेरी इंपॉर्टेंट है सेक्शन 5 भी। सेक्शन 5 को भी आप अच्छे से समझ लीजिएगा, जान लीजिएगा सेक्शन 5 क्या है। चलो मैं इसको आप एकदम पहले आसान से, एकदम इजी लैंग्वेज में, आसान भाषा में समझते हैं कि बिल ऑफ एक्सचेंज क्या होता है। तो अगर हम यहाँ पर बात करें, वही हमारे पास में टू पार्टी है, एक है मिस्टर ए और एक पार्टी है मिस्टर बी, है ना। ये दो पार्टी है हमारे साथ में। और यहां पर अगर हम बात करते हैं तो जो मिस्टर बी है, मिस्टर बी एक सेलर है, है ना, और मिस्टर ए एक बायर है। इतनी बात तो सभी को समझ में आ गई होगी। तो मिस्टर ए ने मिस्टर बी को क्या दिया, गुड्स ट्रांसफर किए 1 लाख रुपए के, है ना। चलो यहां अमाउंट चेंज कर देता हूं मैं, इसको कर देता हूं टू लाख, दो लाख रुपए, जिससे कंफ्यूजन ना हो, है ना। कितने के गुड्स ट्रांसफर किए, 2 लाख रुपए के। तो यहां पर 2 लाख रुपए के जो गुड्स हैं, जो माल है, वो मिस्टर बी से ए के पास आ गया, ठीक है। तो अब यहां पर मिस्टर बी को क्या चाहिए, मिस्टर बी ने 2 लाख रुपए मांगे किससे, मिस्टर ए से। तो मिस्टर ए ने बोला कि मेरे पास तो अभी 2 लाख रुपए नहीं है, मैं ये पैसा आपको 45 डेज, 45 दिन के बाद दूंगा, अभी मेरे पास में पैसा नहीं है। तो यहां पर, यहां पर जो, आ, मिस्टर ए ने जब ऐसी बात बोली तो मिस्टर बी ने बोला, यहां पर मिस्टर बी ने बोला कि मैं एक डॉक्यूमेंट राइट कर रहा हूं। मैं क्या कर रहा हूं, एक डॉक्यूमेंट राइट कर रहा हूं, एक डॉक्यूमेंट राइट कर रहा हूं, और इस डॉक्यूमेंट में मैं तुम्हें ऑर्डर दूंगा। मैं क्या कर रहा हूं, तुम्हें ऑर्डर दे रहा हूं, है ना। क्या कि मुझे जो तुमसे, मुझे जो तुमसे 2 लाख रुपए लेना है, लेना है, है ना, ये जो 2 लाख रुपए है ये 45 दिन खत्म होने पर मेरे ऑर्डर पर या तो तुम मुझे पे करोगे, या जिस व्यक्ति को मैं बताऊंगा उसको पे करोगे, या जिस व्यक्ति के पास ये डॉक्यूमेंट होगा उस व्यक्ति को आप पे करेंगे, है ना। ये बात कौन बोल रहा है, मिस्टर बी। तो मिस्टर बी ने यहां पर एक डॉक्यूमेंट राइट किया और इस डॉक्यूमेंट का नाम है बिल ऑफ एक्सचेंज। क्या नाम है इसका, बिल ऑफ एक्सचेंज। और इस बिल ऑफ एक्सचेंज का जो मेकर है वो कौन है, मिस्टर बी, है ना। तो मिस्टर बी ने ये डॉक्यूमेंट किसको भेज दिया, मिस्टर ए के पास में। तो मिस्टर ए क्या करेगा, जो इसने इसको ऑर्डर दिया है इस ऑर्डर को एक्सेप्ट करेगा। क्या करेगा, एक्सेप्ट करेगा। एक्सेप्ट करने के बाद में फिर मिस्टर बी को रिटर्न कर देगा, है ना। अब उसके बाद में मिस्टर बी ने बोला कि यहां पर आपको ये जो पेमेंट है मिस्टर सी को करना है। तो इस बिल ऑफ एक्सचेंज में इसने मेंशन कर दिया कि इसका पेमेंट किसको मिलना चाहिए, मिस्टर सी को मिलना चाहिए, है ना। ये बात किसने बोली, बी ने, कि या तो पेमेंट सी को मिलना चाहिए या पेमेंट तुम मुझे कर देना। तो अब मुझे बताओ कि यहां पर जो बिल ऑफ एक्सचेंज है उसमें कितनी पार्टीज हैं।
दिशांक, जो प्रोमिसरी नोट है वो पेपर करेंसी नहीं होता है, है ना। जब भी हम करेंसी की बात करेंगे तो उसको हम करेंसी में काउंट नहीं करते, ठीक है। This is known as a promissory note, ठीक है। ये क्या है, किस फॉर्म में आता है, प्रोमिसरी नोट की फॉर्म में आता है। चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, तो उसके बाद में अब यहाँ पर जब हम बिल ऑफ एक्सचेंज की बात कर रहे हैं तो बिल ऑफ एक्सचेंज में कितनी पार्टी है? बिल ऑफ एक्सचेंज में तीन पार्टी होती है, है ना। एक कौन है, एक होता है ड्रॉवर, एक होता है ड्रॉई और एक होता है पे, है ना। अब ड्रॉवर कौन है, जल्दी से बताओ मुझे, जल्दी से कमेंट करके बताइए कि इसमें ड्रॉवर कौन है। लवली और पूनम ने बिल्कुल सही बताया है कि तीन तीन पार्टी होती है। अब मुझे जल्दी से कमेंट करके बताइए कि यहां पर बिल ऑफ एक्सचेंज में तीन पार्टी है, जैसे हम, हम आप सभी भी आंसर दे रहे हैं, तीन पार्टी होती हैं। अब मुझे जल्दी से बताइए कि यहां पर ड्रॉवर कौन है, ड्रॉई कौन है और पेई कौन है। इस तरह का जो क्वेश्चन है वो कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है और जब केस स्टडी आती है तो वहां पर ड्रॉवर, ड्रॉई और पेई में बहुत कंफ्यूजन होता है। तो आज ये कंफ्यूजन आपको एकदम दूर कर लेना है। तो जैसे ही आपका ये कंफ्यूजन दूर होगा, जब भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन आएगा तो आप आसानी से अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो यहां पर अगर हम ड्रोवर की बात करते हैं, देखो पूनम, यहां पर अगर हम चेक का, चेक की बात कर रहे होते हैं तब बैंक का नाम आता है। तो यहां पर तो पूरे के पूरे इस केस में बैंक कहीं है ही नहीं, यहां तो मिस्टर ए है, मिस्टर बी है और मिस्टर सी है, ठीक है। तो इसमें बैंक का तो नाम कहीं आया नहीं, तो यहां पर जो ड्रोवर है वो बैंक नहीं है, है ना। तो मिस्टर ए, मिस्टर बी या मिस्टर सी में से ही कोई ड्रोवर है। तो कैसे याद रखोगे ये बात, आप कैसे याद रखोगे? देखो एक वर्ड होता है जिस, जिसको बोलते हैं हम राइटर, है ना। राइटर कौन होता है? जो राइट करता है, लिखता है, है ना। तो अब मुझे ये बताइए कि ये जो बिल ऑफ एक्सचेंज है, ये जो बिल ऑफ एक्सचेंज है किसने राइट किया, इसका राइटर कौन है? तो आप बोलोगे कि इसका राइटर तो बी है, है ना। इसका राइटर कौन है? बी है। तो यहां पर इस बिल ऑफ एक्सचेंज का जो राइटर है वो बी है। अब देखो राइटर में लास्ट में आ रहा है ई आर और ड्रोवर में भी लास्ट में क्या है, ई आर। तो ध्यान दीजिएगा, इस इंस्ट्रूमेंट का जो भी राइटर होगा वही कौन है, वही ड्रोवर है। तो मिस्टर बी कौन है, ड्रोवर हो गए। पहचान लोगे, पहचान लोगे? हाँ, पूनम ने बिल्कुल सही आंसर किया है, ज्योति ने भी बिल्कुल सही आंसर किया है। तो जो मिस्टर बी है वो राइटर हैं। तो इसको पहचानने का आसान तरीका है, इस इंस्ट्रूमेंट का जो भी राइटर होगा जिसने इसको लिखा है, राइटर में लास्ट में आया ई आर और ड्रोवर में भी लास्ट में है ई आर, तो जहां जो भी इसका राइटर होगा वही ड्रोवर कहलाएगा।
क्लियर? चलो बढ़ते हैं आगे। अब उसके बाद में ड्रॉई कौन है? ड्रॉई वो व्यक्ति होता है, ड्रॉई कौन होता है? ड्रॉई वो व्यक्ति होता है जो पेमेंट करता है, है ना, जो भुगतान करेगा, जो पेमेंट करेगा। अब ये बताओ इस बिल ऑफ एक्सचेंज में, इस कंडीशन में पेमेंट कौन कर रहा है, भुगतान कौन करेगा? तो आप बोलोगे कि पेमेंट तो मिस्टर ए करेंगे, तो जो पेमेंट करेगा वही यहां पर ड्रॉई होगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहां पर ड्रॉई कौन है, ड्रॉई कौन हुए यहां पर? मिस्टर ए। तो ड्रॉई कौन हुए हैं? Mister A. उसके बाद में नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब मुझे जल्दी से बताओ कि पेई कौन है। अब यहां पर एक ही पार्टी बची है, तो यहां पर ध्यान दीजिएगा, समझिएगा, जो पार्टी, जिस पार्टी को इसका बेनिफिट मिलने वाला है, ये जो बिल, बिल ऑफ एक्सचेंज है ना, ये जो इंस्ट्रूमेंट, ये जो डॉक्यूमेंट राइट किया गया है, इसका फायदा किसको मिलने वाला है, इसका बेनिफिट किसको मिलने वाला है? तो इसका बेनिफिट तो मिलेगा मिस्टर सी को। तो जिसको इसका बेनिफिट मिलेगा वही कौन होगा? वही पेई है, या इसको हम कह सकते हैं ये जो मिस्टर सी है ये यहाँ पर पेई है, या इनको हम बेनिफिशियरी भी कह सकते हैं। इस बिल ऑफ एक्सचेंज का बेनिफिशियरी कौन है? Mister C. इस बिल ऑफ एक्सचेंज का पेई कौन है? मिस्टर सी, जिसको इसका बेनिफिट मिलने वाला है, जिसको इसका फायदा मिलने वाला है। I hope सभी को इतनी बातें क्लियर हो गई होंगी। चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट, बहुत जल्दी हम यहाँ पर जो प्रोमिसरी नोट है और बिल ऑफ एक्सचेंज है, है ना, जो बिल ऑफ एक्सचेंज कितने टाइप के होते हैं, जैसे प्रोमिसरी नोट की बात करते हैं, डिमांड प्रोमिसरी नोट होते हैं और उसेंस प्रोमिसरी नोट होते हैं, बिल ऑफ एक्सचेंज की बात भी करते हैं तो यहाँ पर जो उसेंस बिल ऑफ एक्सचेंज होते हैं, उसेंस बिल्स होते हैं, डिमांड बिल ऑफ एक्सचेंज होते हैं, इनके बारे में मैं एक डिटेल लेक्चर बनाने वाला हूँ आपके लिए, है ना, मैंने डिजाइन किया है, तो बहुत जल्दी हम उसको यहाँ पर आपके साथ में डिस्कस करेंगे। तो आप यहाँ पर इस अड्डा 247 चैनल पर लगातार जुड़े रहिए, ठीक है। अगर आप, आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये वीडियो आप तभी ढूंढ पाएंगे, तभी मिल पाएंगे इस तरह की वीडियोस आपको। ओके, चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट, तो यहां पर अब हम बिल ऑफ एक्सचेंज की बात कर रहे थे, तो डेफिनेशन में देख लेते हैं, डेफिनेशन में क्या बताया गया है। एन इंस्ट्रूमेंट, यहां पर भी ये क्या है, बिल ऑफ एक्सचेंज भी क्या है, एक इंस्ट्रूमेंट है, किसमें है, राइटिंग में है, मस्ट कंटेन, है ना, इसमें क्या होना चाहिए, एक अनकंडीशनल ऑर्डर होना चाहिए। ऑर्डर कैसा होना चाहिए, कंडीशंस के साथ में नहीं होना चाहिए, कैसा होना चाहिए, अनकंडीशनल होना चाहिए। साइन बाय द मेकर, इसके ऊपर सिग्नेचर कौन कर रहा है, साइन कौन कर रहा है, इसके ऊपर सिग्नेचर कर रहा है कौन, यहां पर सिग्नेचर कर रहा है यहां पर कौन, जो इसका मेकर है, जिसने इसको बनाया है।
डायरेक्टिंग ए सर्टेन पर्सन, किसको डायरेक्ट कर रहा है? तो बी यहां पर डायरेक्ट कर रहा था किसको? ए को। To pay a certain of sum of money, क्या करना है? एक certain sum of money pay करनी है, किसको? सी को पे करनी है, या बी बोलता है मुझे पे करनी है। To order of the certain person, तो ऑर्डर किसको दिया उसने? इसने ऑर्डर दिया था किसको? ऑर्डर दिया था यहां पर कि सी को पेमेंट कर देना, और to the bearer of the instrument, या जिसके हाथ में वो इंस्ट्रूमेंट जाएगा उसको इसका पेमेंट मिल जाएगा। I hope सभी को क्लियर हो गया होगा। प्रतिभा भी हमारे साथ में जुड़ गई है, गुड इवनिंग। चलो बढ़ते हैं आगे। उसके बाद में नेक्स्ट हम बात करते हैं सेक्शन 6 की। सेक्शन 6 डिफाइन करता है किसके बारे में? चेक के बारे में। और चेक तो एक ऐसा टॉपिक है कि जब आप आईबीपीएस पीओ का इंटरव्यू देने जाते हैं या किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में बैंक में इंटरव्यू देने जाते हैं या JAIIB की बात करते हैं, डीबीएफ की बात करते हैं, बैंक प्रमोशनल एग्जाम की बात करते हैं, तो सभी जगह इससे क्वेश्चन पूछा ही जाता है। तो अगर आप बैंक ज्वाइन करने वाले हैं या बैंक ज्वाइन कर चुके हैं या एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय हैं किसी बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में, तो वेरी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। तो इसमें भी हम बहुत सारी चीजें लर्न करने वाले हैं अकॉर्डिंग टू एक्ट। और यहां पर प्रैक्टिकली बैंक में चेक में कौन कौन सी कंडीशंस लागू होती हैं और जो Negotiable Instrument Act है वो चेक के बारे में क्या क्या बातें डिफाइन करता है, उसके बारे में भी हम सब चीजें डिस्कस करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। तो यहां पर जब हम चेक की बात करते हैं तो चेक को डिफाइन किया गया है section 6 of Negotiable Instrument Act 1881 में, है ना। तो यहां पर मैं चेक लिख देता हूं। तो अब मुझे बताइए कि जल्दी से कमेंट करके बताइए कि चेक में कितनी पार्टीज होती हैं, है ना। जो चेक है उसमें कितनी पार्टीज होती हैं। और यहां पर मैं एक स्टेटमेंट लिख रहा हूं, उस स्टेटमेंट का मतलब भी आप सभी को सभी को मुझे बताना है, समझाना है कि इस स्टेटमेंट का क्या मतलब है। तो यहां पर मैं लिख रहा हूं all cheques are bill of exchange. सभी चेक क्या हैं? बिल ऑफ एक्सचेंज हैं, but all bill of exchange are not cheque, है ना। तो जल्दी से बताइए कि ये जो स्टेटमेंट यहां पर लिखा गया है इसका मतलब क्या है, ये क्या बताना चाह रहा है, क्या डिफाइन करना चाह रहा है। तो पूनम ने बहुत तेजी से बताया है कि जो यहां पर अगर हम चेक की बात करते हैं तो चेक में तीन तीन पार्टी होती है। कितनी पार्टी है? तीन पार्टी होती है चेक में। और यहां पर वो जो तीन पार्टी हैं, एक होता है ड्रॉवर, एक होता है ड्रॉई और एक होता है पेई, है ना। यही तीन पार्टी है। तो चलो हम इसको प्रैक्टिकली समझ लेते हैं। जिनको ये सब बातें पता है वो जल्दी से इस स्टेटमेंट का मतलब मुझे बताइए कमेंट करके कि क्या मतलब है। मैं तब तक इन तीनों पार्टी को डिफाइन करता हूं कि ये तीनों पार्टी कौन है। तो जैसे मान लेते हैं यहां पर ये मिस्टर ए हैं और ये मिस्टर बी हैं, है ना। तो मिस्टर बी ने मिस्टर ए को माल बेचा कितने का? पांच लाख रुपए का। कितने का माल बेचा? पांच लाख रुपए का। तो माल किसके पास चला गया? ए के पास में। तो यहां पर, यहां पर जो मिस्टर बी है, मिस्टर बी को मिस्टर ए से क्या चाहिए? तो ये मांग रहा है ऐसे पैसे, मुझे पैसा दो। तो मिस्टर ए ने बोला, मिस्टर ए ने बोला कि तुम ऐसा करो, है ना, मेरा बैंक में अकाउंट है, मेरा बैंक में अकाउंट है और उसमें क्रेडिट में बैलेंस पांच लाख रुपए हैं, है ना, तो तुम ऐसा करो, ये चेक ले जाओ, ये चेक ले जाओ, बैंक में प्रेजेंट कर देना और बैंक तुम्हें ये पांच लाख रुपए का पेमेंट कर देगा। क्लियर है बात? अब मुझे जल्दी से बताइए कि यहां पर इस केस में, ये जो केस हमने डिफाइन किया है, इस केस में ड्रॉवर कौन है, है ना, जल्दी से बताइए कि ड्रॉवर कौन है इस केस में। तो यहां पर अगर हम बात करते हैं, मैंने अभी आपको कुछ देर पहले बताया था, जो इंस्ट्रूमेंट का राइटर होता है, है ना, जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट का राइटर है, जिसने राइट किया है, तो वही कौन होगा, वही कौन होगा, ड्रोवर होगा। तो ये बताओ इस चेक को राइट किसने किया है, किसने लिखा है? तो आप बोलेंगे कि मिस्टर ए ने राइट किया है, तो ड्रोवर कौन हुआ? मिस्टर ए हुआ। उसके बाद में अब यहां पर आ, मैंने बताया था, अब हमें आपको बताना है कि ड्रॉई कौन है। तो ड्रॉई, ड्रॉई वो व्यक्ति है जो पेमेंट करेगा। क्या करेगा? पेमेंट करेगा। और पेमेंट कौन कर रहा है? पेमेंट कर रहा है यहां पर बैंक, है ना। पेमेंट कौन कर रहा है? बैंक कर रहा है। तो यहां पर ड्रॉई हो जाएगा बैंक। अब ये बताओ इसका बेनिफिट किसको मिलने वाला है, फायदा किसको मिलेगा? फायदा उस व्यक्ति को मिलेगा जिसका इस चेक में नाम लिखा गया होगा, है ना, पे में जिसका नाम लिखा हुआ है। तो मान लेते हैं कि जो चेक है, चेक में नाम लिखा हुआ है मिस्टर, मिस्टर बी का, है ना, मिस्टर बी का इसमें नाम लिखा, लिखा हुआ है। तो यहां पर पे में लिखा हुआ है मिस्टर बी, तो यहां पर जो पेई है वो मिस्टर बी हो जाएगा, यानी जिसको इसका बेनिफिट मिलने वाला है, है ना। जैसे अगर हम चेक में बात कर रहे हैं, चेक में, इस चेक में जो ड्रॉई है वो कौन होगा? तो इस चेक में जो ड्रॉई है वो H D F C bank है, है ना। और पेई कौन है? पेई है इसमें अंकित शर्मा, अंकित शर्मा इसमें पेई हो जाएंगे। और ड्रॉई कौन है? H D F C bank है। और ड्रोवर कौन है? ड्रोवर वो व्यक्ति है जिसका ये सेविंग अकाउंट है, है ना, जिसके सिग्नेचर यहाँ पर होंगे, जिस व्यक्ति के यहाँ पर सिग्नेचर है, जिसके नाम पर ये अकाउंट है, वो इस केस में ड्रोवर है। तो क्लियर है सभी को? I hope, मुझे लगता है समझ में आ गई होगी इतनी बात, है ना। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। ये तो ये बात कर रहे थे हम सेक्शन सिक्स की। चेक कितने टाइप के होते हैं, बियरर चेक क्या होते हैं, ऑर्डर चेक क्या होते हैं, स्टील चेक क्या होते हैं, और एंटीडेटेड चेक क्या होते हैं, क्रॉस चेक क्या होते हैं, स्पेशल क्रॉसिंग क्या होती है, नेट, नॉट नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट कौन से होते हैं, इनके बारे में हम एक सेपरेट जो आपके लिए वीडियो लेकर आए आ रहे हैं, सेपरेट लेक्चर लेकर आएंगे, जिसमें ये सब बातें हम डिस्कस करने वाले हैं। बहुत जल्दी वो वीडियो आप सभी को मिल जाएगी।
तो चलिए बढ़ते हैं आगे। तो सेक्शन 6 में अमेंडमेंट हुआ था, इसमें दो सब सेक्शन और एड ऑन किए गए, है ना। आइए उनके बारे में समझ लेते हैं, क्योंकि बैंक प्रमोशनल एग्जाम में कई बार वहां से क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो यहां पर अगर हम बात करते हैं, नेक्स्ट आता है सेक्शन 6A। अगर हम सेक्शन 6A की बात करते हैं तो सेक्शन 6A में डिफाइन किया गया है cheque in the electronic form. ऐसे चेक जो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में होते हैं उस वो डिफाइन किए गए हैं सेक्शन 6A में। इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म का क्या, क्या मतलब हुआ? ऐसे चेक जिसमें ना तो पेपर का यूज किया गया है ना ही पेन का यूज किया गया है, है ना। कंप्यूटर के द्वारा ही ये चेक जनरेट किए गए हैं, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में ही ये चेक जनरेट किए गए हैं, इसके ऊपर इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर किए गए हैं और इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में ही इसको आगे प्रोसीड किया गया है, आगे सेंड किया गया है। तो ऐसे चेक को हम इलेक्ट्रॉनिक चेक बोलते हैं। तो इसके बारे में डिफाइन किया गया है कहां पर, सेक्शन 6A में, है ना। Means a cheque drawn in electronic form by using any computer resource and sign in a secure system with digital signature. इस चेक के ऊपर सिग्नेचर भी कैसे होते हैं, डिजिटल सिग्नेचर होते हैं, है ना। आ, आने वाले टाइम में आप देखेंगे प्रैक्टिकली भी ये सब चीजें इंप्लीमेंट हो जाएगी कि मोबाइल से ही आप क्या, क्या करेंगे, है ना, आपको पेपर या पेन लिखने की जरूरत नहीं है, आप मोबाइल से ही किसी कंप्यूटर डिवाइस से ही चेक ट्रांसफर कर देंगे दूसरी पार्टी के पास में और उसके बाद उसके साथ में इनबिल्ट सिग्नेचर होंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। उसके बाद में नेक्स्ट आता है सेक्शन 6B। सेक्शन 6B बताता है, डिफाइन करता है किसके बारे में, ट्रंकेटेड चेक के बारे में, है ना। ट्रंकेशन का मतलब क्या होता है? ट्रंकेशन का मतलब होता है छोटा, है ना, स्मॉल, छोटा करना किसी चीज को ट्रंकेशन कहलाता है, अगर आप डिक्शनरी में इसका मीनिंग ढूंढेंगे तो। यहां पर ट्रंकेटेड चेक का मतलब क्या है? ट्रंकेटेड चेक का मतलब है कि यहां पर क्लियरिंग में जो टाइम लगता है, जो प्रोसेस होता है, उस प्रोसेस को, उस टाइम पीरियड को शॉर्ट कर देना, कम कर देना, है ना। तो यहां पर क्या होता है कि आज के इस टाइम में जैसे मान लेते हैं ये कोई एबीसी बैंक है और ये यहां पर एक्सवाईजेड बैंक है, है ना, और यहां पर एक व्यक्ति है जिसका नाम है मिस्टर एक्स और यहां पर एक व्यक्ति है इनका नाम है मिस्टर वाई। तो मिस्टर वाई ने एक चेक ट्रांसफर किया किसको, टेन थाउजेंड रुपीज का मिस्टर एक्स को, और मिस्टर एक्स का जो अकाउंट है, बैंक अकाउंट है कहां पर, एबीसी बैंक में। तो इसने जो चेक है वो डिपॉजिट कर दिया कहां पर, अपने बैंक में। लेकिन जो चेक है, चेक के नाम ऊपर नाम तो कौन से बैंक का है, एक्सवाईजेड बैंक का है, है ना। तो यहां पर मिस्टर एक्स ने एबीसी बैंक को चेक दे दिया। तो इस केस में मुझे जल्दी से बताइए कि एबीसी बैंक क्या कहलाएगा मिस्टर ए के लिए, मिस्टर एक्स के लिए। तो मिस्टर एक्स के लिए एबीसी बैंक कहलाएगा कलेक्टिंग बैंकर। कौन है? कलेक्टिंग बैंकर है, है ना, क्योंकि जो एबीसी बैंक है वो एक्सवाईजेड बैंक से पैसा कलेक्ट करेगा, किसके लिए, अपने कस्टमर के लिए, है ना। और कस्टमर कौन है उसका, मिस्टर एक्स। तो यहां पर अब एबीसी बैंक ने क्या किया, एबीसी बैंक ने ये जो चेक मिस्टर एक्स ने एबीसी बैंक को दिया था, इस चेक को अपने यहां पर स्कैन किया, है ना, और उस चेक की फिजिकल कॉपी तो अपने पास रख ली और उस चेक को इमेज फॉर्म में वो कंप्यूटर सिस्टम में आ गया। जैसे ही वो चेक कंप्यूटर सिस्टम में आया, अब यहां पर इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में कंप्यूटर के द्वारा, ठीक है, यहां पर एबीसी बैंक ने वो चेक किसके पास भेज दिया, एक्सवाईजेड बैंक के पास में। अब मुझे जल्दी से ये बताओ, अगर कोई व्यक्ति एबीसी बैंक से ले, वो चेक लेकर फिजिकली एक्सवाईजेड बैंक में देने जाता तो तब टाइम ज्यादा लगता, या इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में चेक भेजा उसमें टाइम कम लग रहा है? तो आप बोलेंगे इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में चेक जाएगा तो उसमें टाइम कम लगेगा, है ना। तो यहां पर जब फिजिकल चेक, फिजिकल फॉर्म में जो चेक है उसको जब इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं तो वही कहलाता है ट्रंकेटेड चेक, है ना, वही क्या कहलाता है, ट्रंकेटेड चेक। अब ये जो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में, इमेज फॉर्म में जो चेक है वो एक्सवाईजेड बैंक के पास पहुंचेगा और वो यहाँ पर अकाउंट देखेगा, अकाउंट में बैलेंस देखेगा, सिग्नेचर देखेगा। जब सब सारी चीजें मैच हो रही है तो on the behalf of collecting bank, है ना, on the behalf of collecting bank mister X के अकाउंट से अमाउंट डेबिट कर देगा और ये पैसा सेंड कर देगा किसके पास में, एबीसी बैंक के पास में, और एबीसी बैंक इस अमाउंट को क्रेडिट करेगा किसके अकाउंट में, मिस्टर एक्स के अकाउंट में। I hope इतनी बातें सभी को क्लियर हो गई होंगी। तो ये था ट्रंकेटेड चेक के बारे में, तो उसी के बारे में यहाँ पर डिफाइन किया गया है। तो इसको, इस वीडियो को रिकॉर्डेड फॉर्म में आपको मिल जाएगी। तो ये सारी की सारी जो डेफिनेशन है मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं, इनको ध्यान से पढ़ लीजिएगा। चलो बढ़ते हैं आगे। उसके बाद में नेक्स्ट आता है सेक्शन सेवन। सेक्शन सेवन में डिफाइन किया गया है किसके बारे में, ड्रोवर, ड्रोई एंड पेई के बारे में। किसके बारे में डिफाइन किया गया है, ड्रोवर के बारे में, ड्रोई के बारे में एंड पेई के बारे में बताया गया है, इनके बारे में डिफाइन किया गया है। तो यहां पर जो ड्रोवर कौन होता है, ड्रोई कौन होता है, पेई कौन होता है, अभी मैं पीछे दो तीन वीडियो में आप सभी को बता चुका हूं कि ड्रोवर कौन होता है, ड्रोई कौन होता है और पेई कौन होता है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। अच्छा, मैंने पीछे एक स्टेटमेंट भी लिखी थी, है ना, कि ऑल चेक्स आर, है ना, all the cheque are bill of exchange but all the bill of exchange are not cheque. Actual में जो सभी चेक हैं वो बिल ऑफ एक्सचेंज होते हैं, लेकिन सभी जो बिल ऑफ एक्सचेंज है वो चेक नहीं होते हैं। ये बात आप ध्यान रखिएगा, है ना। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। कुछ क्वेश्चन है, इन क्वेश्चन को जल्दी से देख लीजिए जो Negotiable Instrument Act 1881 से रिलेटेड है। पहला क्वेश्चन है, the undertaking contain in a promissory note to pay a certain sum of money, कैसी होगी, कंडीशनल होगी, अनकंडीशनल होगी, या कंडीशनल अनकंडीशनल कोई भी हो सकती है, या इनमें से कोई नहीं। तो यहां पर अगर हम इस क्वेश्चन में बात करते हैं तो जो प्रोमिसरी नोट है वो क्या होते हैं, अनकंडीशनल होते हैं, है ना। कैसे हैं वो, अनकंडीशनल होते हैं। बेस्ट ऑफ अखी, यहाँ पर जो ट्रंकेटेड चेक है हाँ देखो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि जो बहुत सारे कस्टमर ऐसे हैं जो आईएमपीएस के बारे में नहीं जानते हैं, ठीक है, वो आज आज भी जो चेक है उनके पास क्लियरिंग के लिए चेक आते हैं, ठीक है। यसु कोई कोई बात नहीं, अगर आप इस सेशन में लेट हो गए हैं तो यहाँ पर इसका रिकॉर्डेड जो वीडियो है आप सभी को मिल जाएगा। चलो बढ़ते हैं। चेक क्या है? चेक एक प्रोमिसरी नोट है, बिल ऑफ एक्सचेंज है, या बोथ ए एंड बी है, या नन ऑफ the above है। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा चेक ए क्या है, बिल ऑफ एक्सचेंज है। चलो उसके बाद में ना आगे बढ़ते हैं। The term a cheque in the electronic form is defined in the negotiable instrument act 1881 under which of the following section. तो अगर हम यहां पर इलेक्ट्रॉनिक चेक की बात करते हैं तो कौन से सेक्शन में आता है? तो ये डिफाइन किया गया है section 6A of negotiable instrument act 1881 में इसके बारे में बताया गया है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ramu has an account in the State Bank of India and he issued cheque to Rajesh. तो इस केस में आपको बताना है ड्रोवर कौन है, ड्रोई कौन है और पेई कौन हो जाएगा। तो हम जल्दी से आगे बढ़ते हैं। तो रामू हो जाएगा यहाँ पर drawer, State Bank of India हो जाएगा ड्रोई और राजेश हो जाएगा पेई। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था, रिकॉर्ड क्वेश्चन है, तो इसको ध्यान रखिएगा, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है। उसके बाद में आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, a financial director dies and cheque sign by him presented for payment. एक कंपनी है, उसमें जो फाइनेंशियल डायरेक्टर है उनकी मृत्यु हो गई है, वो, वो अब नहीं है, तो उस केस में उन्होंने एक चेक इशू किया था। क्या इस केस में उनका उस चेक के ऊपर उनके साइन है, क्या इस केस में ऐसे चेक का पेमेंट किया जा सकता है? तो बिल्कुल ऐसे चेक का पेमेंट किया जा सकता है। चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट आता है cheque transaction can be done by. जो चेक ट्रांजैक्शन है वो किसके थ्रू यहां पर की जा सकती है? पहला एमआईसीआर डेटा, दूसरा है sending by speed post, third है using image processing, D both A and C या नन ऑफ the above. तो इसके बारे में मैंने आप सभी को अभी बताया है। तो एमआईसीआर कोड क्या होता है? मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन, है ना। कितने कैरेक्टर होते हैं इसमें? नाइन कैरेक्टर होते हैं। इसका यूज भी चेक में किया जाता है और इमेज प्रोसेसिंग भी होती है। तो ए और सी दोनों ही ऑप्शन सही है, तो राइट आंसर हो जाएगा डी। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। उसके बाद में a cheque drawn by thief, impression और convicted is presented at counter for payment. एक चेक जो है, एक जो थीफ है, एक जो चोर है, उसे आ, सजा हो गई है, है ना, आ, तो उस केस में उसने जो चेक प्रेजेंट किया है तो क्या बैंक ऐसे चेक का पेमेंट करता है या नहीं करता, तो ये आपको बताना है। तो इस केस में बैंक चेक का पेमेंट कर देंगे। Negotiable Instrument Act में ऐसा कहीं नहीं डिफाइन किया गया है कि अगर एक थीफ को जेल हो गई है या कन्विक्टेड है और उसके द्वारा जो चेक है प्रेजेंट किया गया है उसका पेमेंट नहीं कर सकते, तो ऐसे चेक का पेमेंट किया जा सकता है। उसके बाद में आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है whether the cheque issued by insolvent agent can be passed. क्या जो इंसॉल्वेंट एजेंट है उसने कोई जो चेक है वो पास कर दिया है, उसके सिग्नेचर हैं, क्या ऐसे चेक का पेमेंट कर सकते हैं? तो बिल्कुल कर सकते हैं।
वैसे इंसॉल्वेंट में अगर कोई कस्टमर है, हमारा कोई कस्टमर है इंडिविजुअल कैपेसिटी में है, तो ऐसे चेक का पेमेंट हम नहीं करते। लेकिन अगर एजेंट इंसॉल्वेंट हो गया है तो वो तो अपने प्रिंसिपल के बिहाफ पर चेक का पेमेंट कर रहा है, तो प्रिंसिपल तो इंसॉल्वेंट नहीं हुआ, तो इस केस में ऐसे चेक को भी हम पे कर देते हैं, उसका पेमेंट कर देते हैं। सोशल नेटवर्किंग पर, फेसबुक पर, टेलीग्राम पर, व्हाट्सएप पर शेयर कर दीजिए, जिससे उसको उन, उन सभी को भी इसका बेनिफिट मिले। तो यहां पर अगर हम बात करते हैं जो होल्डर है, होल्डर कौन होता है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर आइए समझ लेते हैं कि होल्डर कौन है। जैसे बात करते हैं, ये है मिस्टर ए, ठीक है। मिस्टर ए ने यहां पर एक चेक दिया, किसको, मिस्टर बी को, है ना। मिस्टर ए ने मिस्टर बी को एक चेक जारी कर दिया, है ना। अब ये जो चेक है किसके पोजीशन में है, मिस्टर बी के पोजीशन में। किसके पोजीशन में है, मिस्टर बी के पोजीशन में है, है ना। किसके हाथ में है, मिस्टर बी के हाथ में है। तो यहां पर अब इस चेक के ऊपर जो पे में नाम लिखा हुआ है वो भी क्या है, बी है, है ना। उसमें भी क्या लिखा हुआ है, बी लिखा हुआ है। तो यहां पर ये जो चेक है, इस चेक में जो मिस्टर बी है वो इसके होल्डर हैं। वो क्या है, होल्डर हैं। होल्डर होने का मतलब क्या है, एक तो ये चेक इनके पोजीशन में है, इनके हाथ में है, और दूसरा ये अपने नाम पर, मतलब मिस्टर बी के नाम पर यहां पर अमाउंट रिकवर कर सकते हैं या रिसीव कर सकते हैं। यही बात किसमें डिफाइन की गई है, सेक्शन 8 में डिफाइन कर दी गई है। I hope सभी को क्लियर हो गया होगा। चलो बढ़ते हैं आगे। सालू जो आरबीआई ग्रेड बी होता है उसमें तो जो एडवांस लेवल की बैंकिंग है वो आपको आनी ही चाहिए, और इनमें से बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो आरबीआई ग्रेड बी में भी काम आने वाली हैं। तो आप इस आप सभी जो आरबीआई ग्रेड बी की तैयारी कर रहे हैं या नाबार्ड की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वहां पर भी इसमें से कुछ चीजें इंपॉर्टेंट हैं जो आपको काम आ जाती हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। तो यहां पर नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं किसकी, सेक्शन 9 की। नेक्स्ट जो सेक्शन है वो है सेक्शन 9। सेक्शन 9 में किसके बारे में डिफाइन किया गया है, सेक्शन 9 में डिफाइन किया गया है होल्डर इन ड्यू कोर्स। किसके बारे में बताया गया है, होल्डर इन ड्यू कोर्स के बारे में बताया गया है। होल्डर इन ड्यू कोर्स क्या होता है, अगर मैं होल्डर इन ड्यू कोर्स की बात करूं, इसका मीन्स क्या हो जाएगा, इसका मतलब क्या हो जाएगा, any person who for consideration become the possessor of a promissory note, bill of exchange or check if payable to bearer or to the payee. जैसे अब एग्जाम्पल के तौर पर मान लेते हैं कि यहाँ पर एक वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें, जब होल्डर इन ड्यू कोर्स की बात करते हैं या होल्डर की बात करते हैं, दोनों के डिफरेंस की बात करते हैं, तो यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड है वो है कंसीडरेशन। और जो कंसिडरेशन वर्ड है वो कहां डिफाइन किया गया है, उसके बारे में डिफाइन किया गया है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 में। तो कंसिडरेशन का मतलब क्या हुआ, तो कंसिडरेशन का मतलब आइए समझ लेते हैं क्या है। जैसे यहां पर एक व्यक्ति है मिस्टर एक्स और यहां पर दूसरे व्यक्ति हैं जिनका नाम है मिस्टर वाई। तो यहां पर मिस्टर वाई ने मिस्टर एक्स को एक कार बेची 2 लाख रुपए की, कितनी कार बेची है? 2 लाख रुपए की कार बेची है। मोहम्मद सरफराज हमारे साथ में जुड़ गए हैं, स्वप्न, स्वप्ना रानी भी हमारे साथ में जुड़ गई हैं। ओके, चलिए बहुत बढ़िया। अपने फ्रेंड्स को और सभी को इस-, इसमें जोड़िए जिससे उनको भी इसका बेनिफिट मिले, उनको भी पढ़ने में मजा आए। तो चलिए जान लेते हैं सेक्शन 9 में क्या डिफाइन किया गया है। सेक्शन 9 में क्या बताया गया है। अगर हम यहाँ पर सेक्शन 9 की बात करते हैं तो सेक्शन 9 में बोला गया है कि यहाँ पर जो मिस्टर एक्स हैं, है ना, और मिस्टर वाई, मिस्टर वाई ने एक कार बेची किसको? मिस्टर एक्स को। कितने की? 2 लाख रुपए की। कितने की बेची? 2 लाख रुपए की। अब यहां पर मिस्टर वाई को भी ऐसा तो है नहीं कि उसने कार दे दी मिस्टर एक्स को और यहां मिस्टर वाई को कुछ ना मिले, तो ऐसा तो नहीं हो सकता। तो अब मिस्टर वाई को क्या चाहिए? यहां पर मिस्टर वाई को फंड चाहिए, अमाउंट चाहिए, है ना। क्या चाहिए? अमाउंट चाहिए इसमें। अब अमाउंट कितनी चाहिए इसको? 2 लाख रुपया, है ना। तो मिस्टर एक्स इसको 2 लाख रुपए देगा और मिस्टर वाई इसको 2 लाख रुपए की कार ट्रांसफर करेगा। तो यहां पर अब दोनों ही पार्टी को बेनिफिट हो रहा है, दोनों ही पार्टी को फायदा मिल रहा है। तो यहां पर दोनों पार्टी की इसमें कंसीडरेशन है। क्या है? दोनों पार्टी की इसमें कंसीडरेशन है। इसको बोलते हैं कंसीडरेशन, जिसमें अगर किसी कॉन्ट्रैक्ट में दोनों पार्टी आकर मिल रही है और दोनों ही पार्टी को फायदा मिल रहा है, उसका बेनिफिट मिल रहा है, तो इसे बोलते हैं, इस वर्ड को यहां पर यूज करते हैं लॉ में, कंसीडरेशन। चलिए बहुत बढ़िया, आजाद हमारे साथ में जुड़ गए हैं, सुधीर, सोनम, गुड इवनिंग सभी को। चलिए आगे बढ़ते हैं उसके बाद में। अब यहां पर इसमें क्या बोला गया है होल्डर इन ड्यू कोर्स में? होल्डर इन ड्यू कोर्स में बोला गया है कि जब यहां पर मिस्टर जो एक्स हैं मिस्टर वाई को एक चेक इशू करते हैं, क्या करते हैं? एक 2 लाख रुपए का चेक इशू करते हैं, तो यहां पर मिस्टर वाई की क्या है इसमें कंसिडरेशन होनी चाहिए, है ना, टू बिकम ए पजेसर। इस चेक का जब इसके हाथ में पोजीशन जाएगा, इसका पोजीशन, इसका जो पोजेसर बनने के लिए जो मिस्टर वाई है इसकी इसमें कंसीडरेशन होनी चाहिए। तो इस ट्रांजैक्शन में हम देख रहे हैं तो मिस्टर वाई की कंसीडरेशन तो है, और उसके बाद में चाहे, अ, प्रोमिसरी नोट की बात करें, चाहे बिल ऑफ एक्सचेंज की बात करें, चाहे चेक की बात करते हैं, ये एज ए बियरर भी पेबल हो सकता है और एज ए ऑर्डर भी पेबल हो सकता है, है ना। बियरर क्या होता है, ऑर्डर क्या होता है, इसके बारे में आने वाले जो लेक्चर्स हैं, आने वाले जो स्लाइड्स हैं, उसमें मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं, तो उसको वहां पर अच्छे से समझेंगे कि ऑर्डर क्या होता है और बियरर क्या होता है। तो समझ लीजिएगा, होल्डर इन ड्यू कोर्स में जो सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड है वो है कंसीडरेशन, कि यहां पर जो मिस्टर वाई है उसकी इसमें कंसीडरेशन होनी चाहिए एज ए पजेसर होने के लिए। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आता है सेक्शन 10। अगर हम सेक्शन 10 की बात करते हैं तो सेक्शन 10 में डिफाइन किया गया है payment in due course. Payment in due course क्या होता है, आइए इसके बारे में समझ लेते हैं कि what is payment in due course. Payment in due course का मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूं, है ना, एक एग्जांपल से समझेंगे कि पेमेंट इन ड्यू कोर्स क्या होता है। और एक बैंकर के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है पेमेंट इन ड्यू कोर्स, क्योंकि कोई भी बैंकर, है ना, कोई भी बैंकर किसी बैंकर के पास में जब कोई चेक आता है तो यहां पर उस चेक का जो पेमेंट कर रहा है वो अपने कस्टमर के अकाउंट को डेबिट कर रहा है, है ना, तो उस केस में अपने कस्टमर के लिए काम कर रहा है, है ना, जो बैंक का कस्टमर है उसके लिए काम कर रहा है, तो उस केस में उसको गुड फेथ में काम करना है, है ना, कोई भी नेग्लिजेंस उसकी तरफ से नहीं होनी चाहिए। यही डिफाइन करता है कौन, पेमेंट इन ड्यू कोर्स। चलिए एक एग्जाम्पल से समझेंगे कि ये क्या है। मैं एक प्रैक्टिकल एग्जांपल ले रहा हूं यहां पर, है ना, ध्यान से सुनते जाइएगा कि किस तरीके से उस ट्रांजैक्शन में या उस, उस वहां पर जो इवेंट हैपन हुआ था उसमें पेमेंट इन ड्यू कोर्स किस तरीके से इंप्लीमेंट हुआ। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। तो यहां पर अगर मैं बात करूं, है ना, देहरादून में यूको बैंक की एक ब्रांच थी, है ना, अभी भी है वो ब्रांच, है ना, देहरादून सिटी का नाम है देहरादून। देहरादून में यूको बैंक की एक ब्रांच है। उस ब्रांच में एक जो पेट्रोल पंप है, है ना, इस पेट्रोल पंप का एक बैंक अकाउंट है, है ना, इसका एक अकाउंट है, ये अकाउंट भी कैसा है, करंट अकाउंट है, है ना, पेट्रोल पंप का करंट अकाउंट है यूको बैंक में। तो यहां पर क्या हुआ कि जो पेट्रोल पंप है ये वेरी इंपॉर्टेंट कस्टमर है किसका, इस यूको बैंक का। क्यों? क्योंकि इससे बहुत सारी, कह सकते हैं बहुत सारा बिजनेस आता है इस यूको ब्रांच के पास में। तो इस ब्रांच का क्या हुआ, ये इंपॉर्टेंट कस्टमर हुआ। अब उसके बाद में इस, इस, इसमें इसमें क्या हुआ कि जो पेट्रोल पंप है, पेट्रोल पंप ने एक लोन के लिए अप्लाई किया। क्या किया, एक लोन के लिए अप्लाई किया इस यूको बैंक की ब्रांच में, है ना। तो यहां पर जब लोन के लिए अप्लाई किया तो लोन की जो फाइल है वो किसके पास पहुंची, ब्रांच मैनेजर के पास में या ब्रांच अथॉरिटी के पास में, है ना, उसके पास फाइल पहुंची। और आप सभी को पता है अभी जब ब्रांच में काम कर रहे होते हैं तो आपका शेड्यूल बहुत बिजी रहता है, है ना, सामने से जो कस्टमर आता है उससे ही हम यहाँ पर निपट नहीं पाते, वही काम खत्म नहीं हो पाता है, पीछे के जो बैकग्राउंड के काम है उनको तो करने का हमें समय ही नहीं मिल पाता है। तो ऐसे काम को हम क्या करते हैं, या तो कि जब बैंक में छुट्टी होती है या एक्स्ट्रा जो टाइम निकाल कर उन काम को निपटाते हैं, या इस तरह के कुछ काम हम घर पर ले जाते हैं जो वेरी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इस केस में भी यूको बैंक का जो यहाँ पर ब्रांच मैनेजर था उसने क्या किया, क्योंकि यूको बैंक की उस ब्रांच के लिए petrol pump very important customer है, तो इस केस में इस ब्रांच मैनेजर ने क्या किया, ये जो लोन की फाइल है अपने घर ले गया, है ना, अपने घर ले गया। और इसने सोचा कि चलो मैं अपने घर से इस फाइल को देख लूंगा कि सारे डॉक्यूमेंट है या नहीं है, सारी चीजें अच्छे से फिल है या नहीं है, और क्या ये एलिजिबल है या नहीं है लोन के लिए, ठीक है, क्योंकि पेट्रोल पंप वाला बोला था मेरा लोन जल्दी से जल्दी सैंक्शन कीजिए, तो ये फाइल को अपने घर ले गया। अब उसके बाद में जैसे ही ये फाइल को अपने घर ले गया, है ना, तो इसने घर में ले जाकर फाइल रख दी। अब आपको पता है कि जब लोन के डॉक्यूमेंट की फाइल तैयार होती है तो उसमें हम कस्टमर से पोस्ट डेटेड चेक भी लेते हैं, है ना। पोस्ट डेटेड चेक कौन से होते हैं? जिसमें फ्यूचर की कोई डेट हो, है ना, ऐसे चेक जिसमें फ्यूचर की डेट होती है उन्हें बोलते हैं पोस्ट डेटेड चेक, है ना। तो यहां पर उससे हम पोस्ट डेटेड चेक भी लेते हैं और जिसमें कस्टमर के सिग्नेचर होते हैं और पूरा चेक ब्लैंक रहता है। तो इस फाइल में भी ऐसा था, इसमें एक ब्लैंक चेकबुक लगी हुई थी जिसके ऊपर कस्टमर के सिग्नेचर थे, है ना। तो अब क्या हुआ, जैसे ही फाइल को अपने घर में लेके गया, है ना, उसके बाद में अब घर में इसने फाइल ले जाकर रखी, तो पीछे से क्या हुआ, उस ब्रांच मैनेजर की जो वाइफ है उन्होंने उसमें से एक लीफ निकाल ली, है ना, और उस फाइल को जो का तू रख दिया। और वो जो लीफ का मतलब है, जो चेकबुक होती है ना, उसमें से एक चेक निकाल लेना, है ना, एक चेक निकाल लिया और उस फाइल को, ठीक है, जो का तू वैसा ही रख दिया, है ना। अब जो ब्रांच मैनेजर था, है ना, उसने फिर नेक्स्ट डे उस फाइल को अपना वापस ऑफिस में लेकर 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 चला गया। उसको पता ही नहीं चला कि उस चेक बुक में से एक चेक निकला हुआ है, ठीक है। और इसके बाद में यहाँ पर क्या हुआ कि इस पेट्रोल पंप वाले को लोन जो है वो सैंक्शन हो गया। और उसके बाद में आपको पता है कि जब फाइल जो लोन पास हो जाता है, लोन सैंक्शन हो जाता है, उसके बाद में सारे के सारे जो पूरी की पूरी फाइल है वो स्ट्रॉन्ग रूम में चली जाती है, है ना, हम उसको सेफ गार्ड कर देते हैं। अब उसके बाद में क्या हुआ, कुछ दिनों के बाद में, कुछ दिनों के बाद में यहां पर अब उस ब्रांच मैनेजर की वाइफ ने क्या किया, उसके पास जो ब्लैंक चेक था जिसमें कस्टमर के सिग्नेचर थे, पेट्रोल पंप के जिसमें सिग्नेचर थे, उसने क्या किया, उसमें एक लाख रुपए की अमाउंट फिल की और अमाउंट फिल करने के बाद में ऊपर सेल्फ लिखा और सेल्फ लिखने के बाद में इस चेक को, है ना, बुरका लगाकर इस चेक को ब्रांच में पहुंच गई कैश कराने के लिए, है ना। बुरका लगा के गई है तो कोई पहचान नहीं पाएगा, देख नहीं पाएगा। अब उसके बाद में क्या हुआ कि ये चेक काउंटर पर पहुंचा और जैसे ही ये चेक काउंटर पर पहुंचा, आप सबसे पहले क्या करते हैं, आप सबसे पहले करते हैं कि जैसे ही चेक आपके हाथ में आता है, जो उसमें अकाउंट नंबर है उसको सिस्टम में डालते हैं और देखते हैं कि ये किसका अकाउंट है। तो जैसे ही आपने अकाउंट नंबर सिस्टम में डाला और देखा, आपको पता चला ये तो जो अकाउंट है किसका है, पेट्रोल पंप का है। अब यहां पर अब यहां पर बात करते हैं तो जैसे ही आपने देखा कि ये तो इस पेट्रोल पंप का अकाउंट है, अब आपके दिमाग में क्या आया, क्योंकि ये कस्टमर जो है ब्रांच का वेरी इंपॉर्टेंट कस्टमर है और जो हमारे ब्रांच के वेरी इंपॉर्टेंट कस्टमर होते हैं उनके ट्रांजैक्शन का नेचर कैसा होता है इसके बारे में भी हमें पता होता है, है ना। तो आपने देखा कि पेट्रोल पंप वाला तो कभी कैश में जो ट्रांजैक्शन करता ही नहीं इस अकाउंट में, है ना, कैश में कोई पेमेंट करता ही नहीं, क्योंकि पेट्रोल पंप में जो पेमेंट होती है वो किसके पास जाती है, ऑयल कंपनीज के पास जाती हैं, और ऑयल कंपनीज के पास या तो एनएफटी जाते हैं, आरटीजीएस जाते हैं, अगर चेक इशू भी किए जाते हैं तो वो क्रॉस चेक होते हैं कंपनी के नाम पर, है ना। तो इस तरह की तो कोई पेमेंट ही नहीं है। तो इस केस में आपको क्या हुआ, शक हुआ, है ना। तो इस केस में जब आपको शक होता है इस तरह की किसी ट्रांजेक्शन में या किसी चेक में, तो आप क्या करते हैं, आप करते हैं कि उस कस्टमर का जो अकाउंट डिटेल है उसमें उसका मोबाइल नंबर भी मेंशन है, तो आपने तुरंत क्या किया, यहां पर क्लियर करने के लिए कि क्या पेट्रोल पंप ने ही चेक इशू किया है, आपने उसको कॉल किया। और जैसे ही आपने कॉल किया और वहां पर उसने फोन उठाया और आपने पूछा कि क्या आपने एक लाख रुपए का इस इस नंबर का चेक इशू किया है कैश में ट्रांजैक्शन के लिए, तो पेट्रोल पंप वाले की तरफ से क्या रिस्पॉन्स आएगा? वो बोलेगा कि मैंने तो ऐसा कोई चेक इशू ही नहीं किया, हम तो कभी कैश में पेमेंट करते ही नहीं इस अकाउंट में, है ना। अब आपने फोन रख दिया। अब उसके बाद में अब उसके बाद में सेकंड कॉल कहाँ जाएगी, है ना, क्योंकि वो जो लेडी आई है वो बुर्का लगाकर आई है, तो आप इस आप यहाँ पर उसे कुछ भी नहीं कर सकते, देख नहीं सकते उसका चेहरा, क्योंकि पर्दानशीन लेडीज में आती है, है ना, पर्दानशीन लेडीज की कैटेगरी में आती है। तो अब जो सेकंड कॉल है वो किसके पास गया, पुलिस के पास में, है ना। तो लेडी पुलिस आ गई, है ना, और उसके बाद में उस लेडी को पकड़ लिया और उसके बाद में आप सभी को पता है कि पूरा खुलासा हो गया होगा, पूरा खुलासा हो गया, ठीक है। और ये बड़ा बड़ा न्यूज़पेपर में प्रिंट होके आया था, ये पूरी के पूरी कहानी, पूरी पूरा केस था ये, ठीक है। तो यहां पर यहां पर इस केस में क्या हुआ, इस केस में जो यहां पर काउंटर पर जो व्यक्ति बैठा था, जो क्लर्क काम कर रहा था, जो ऑफिसर काम कर रहा था, उसने किसको फॉलो किया, उसने फॉलो किया है किसको, पेमेंट इन ड्यू कोर्स को। पेमेंट इन ड्यू कोर्स क्या कहता है कि जब भी कोई चेक आपके पास पेमेंट के लिए आता है, है ना, तो आपको गुड फेथ में पेमेंट करना है विदाउट नेग्लिजेंस। ऐसा भी नहीं है कि कस्टमर आपके पास चेक लेकर आया और उसमें कोई गलती नहीं थी, उसमें कोई भी यहां पर आपको डाउट नहीं था, फिर भी आपने जानबूझकर उसको वापस लौटा दिया, आप ऐसा भी नहीं करते। और लेकिन अगर कोई चेक पेमेंट के लिए आपके पास में आता है और आपको उसमें कोई डाउट होता है, है ना, कोई सस्पिशियस आपको चीजें दिखाई देती हैं, तो उस केस में कस्टमर से कंफर्मेशन ले लेना है। तो आपको जो पेमेंट है वो किसमें करनी है, गुड फेथ में करनी है, है ना। तो यहां पर यही बोलता है कौन, पेमेंट इन ड्यू कोर्स, है ना। इसके बारे में डिफाइन किया गया है सेक्शन 10 में। I hope आप सभी को समझ में आ गया होगा इस कहानी से। चलो आगे बढ़ते हैं। कुमार देव, यस, ये ट्रू स्टोरी है, है ना, और ऐसा हुआ था, ठीक है। और ये बात न्यूज़पेपर में भी आई थी और काफी उस वो केस काफी उछाला गया था उस केस में कि ऐसा ऐसा भी होता है, है ना। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो ये एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल था किसका, पेमेंट इन ड्यू कोर्स का। चलो आजाद, ये लॉ एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है। Negotiable Instrument Act 1881 सभी लॉ एग्जाम में कवर होता है, ठीक है, क्योंकि इसके केस बहुत सारे जो हैं वो कोर्ट में भी केस जाते हैं। तो यहाँ पर जब आप इस पूरे के पूरे Negotiable Instrument Act 1881 को पूरा पढ़ेंगे तो इसमें से बहुत सारी चीजें आपको लॉ के एग्जाम के लिए भी मिल जाएंगी। चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट आता है सेक्शन 11। सेक्शन 11 की बात करते हैं तो यहाँ पर इनलैंड इंस्ट्रूमेंट के बारे में बताया गया। किसके बारे में डिफाइन किया गया है? यहाँ पर डिफाइन किया गया है इनलैंड इंस्ट्रूमेंट। इनलैंड इंस्ट्रूमेंट क्या होते हैं, आइए इसके बारे में जान लेते हैं। अगर हम यहां पर बात करें किसकी, प्रोमिसरी नोट की, बिल ऑफ एक्सचेंज की बात करें या चेक की बात करें, ऐसे bill of exchange, promissory note या चेक, है ना, मान लेते हैं ये इंडिया की बाउंड्री है, इंडिया में ही ये चेक क्या हुआ है, ड्रॉन है, इंडिया में ही ये चेक बना है, है ना, और इंडिया के अंदर ही ये पे किया जा रहा है, है ना, इंडिया के अंदर ही ये पे किया जा रहा है, ड्रॉन किया जा रहा है, किसको, पर्सन रेसिडेंट इन इंडिया, ऐसा व्यक्ति जो भारत का ही रहने वाला है, जो इंडियन है, इंडियन रेसिडेंट है, है ना, उसी को पेमेंट किया जा रहा है। तो ऐसे प्रोमिसरी नोट या बिल ऑफ एक्सचेंज या चेक को इनलैंड इंस्ट्रूमेंट कहा जाता है। क्या बोलते हैं इनको? इनलैंड इंस्ट्रूमेंट कहा जाता है। और अगर यहां पर, अगर यहां पर इसमें से कोई भी कंडीशन इंप्लीमेंट ना हो, है ना, अगर किसी promissory note, bill of exchange या चेक के ऊपर यहां से यहां तक कोई भी कंडीशन इंप्लीमेंट नहीं होती है, ठीक है, या इनमें से कोई चीज फॉलो नहीं होती है, तो उस केस में ये इनलैंड इंस्ट्रूमेंट ना रहकर क्या हो जाता है, फॉरेन इंस्ट्रूमेंट कहलाएगा। मतलब जैसे कोई जो प्रोमिसरी नोट है, बिल ऑफ एक्सचेंज है या चेक है, इंडिया में बना है, है ना, इंडिया में बना है, लेकिन पेबल है कहां पर, यूएसए में, है ना, यूएसए में वो ड्रॉन हो रहा है, तो उस केस में वो क्या कहलाएगा, फॉरेन, है ना, फॉरेन इंस्ट्रूमेंट कहलाएगा। क्या बोलेंगे उसको, फॉरेन इंस्ट्रूमेंट के नाम से उसको जाना जाएगा, है ना। या ऐसा कोई, ऐसा कोई प्रोमिसरी नोट है, बिल ऑफ एक्सचेंज है या चेक है जो इंडिया में बना है, लेकिन एक ऐसे व्यक्ति को पेबल है जो इंडिया का रहने वाला नहीं है, किसी अदर कंट्री का है, तो उस केस में भी वो क्या होगा, उस केस में भी वो फॉरेन इंस्ट्रूमेंट कहलाएगा। तो यहां पर ध्यान रखना है इनलैंड इंस्ट्रूमेंट और फॉरेन इंस्ट्रूमेंट, कई बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इस चीज को आपको याद रखना है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो सेक्शन 12 में किसके बारे में बताया गया है, यहां पर फॉरेन इंस्ट्रूमेंट के बारे में बताया गया था। तो मैंने अभी आपको बोला कि ऐसे बिल ऑफ एक्सचेंज, ऐसे प्रोमिसरी नोट, ऐसे चेक, है ना, जो ऐसे व्यक्ति को पेबल है जो इंडिया का रहने वाला नहीं है या इंडिया से बाहर ड्रॉन है या इंडिया से बाहर पेबल है, तो ऐसे इंस्ट्रूमेंट को फॉरेन इंस्ट्रूमेंट के नाम से जाना जाता है। I hope इतनी बात सभी को क्लियर हो गई होगी। चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट आता है सेक्शन 13। सेक्शन 13 में डिफाइन किया गया है किसके बारे में, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट के बारे में। नेगोशिएबल के बारे में मैंने आपको बताया था, नेगोशिएबल का मतलब क्या होता है, ट्रांसफरेबल, और इंस्ट्रूमेंट का मतलब क्या होता है, ए रिटर्न डॉक्यूमेंट। तो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट क्या हुआ, एक ऐसा रिटर्न डॉक्यूमेंट जिसको ट्रांसफर किया जा सकता है एक पार्टी से दूसरे पार्टी के पास में। तो यहां पर अगर बात करें जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है उसकी जो डेफिनेशन है वो सेक्शन 13 में डिफाइन किया गया है, जिसमें तीन चीजें आती हैं, promissory note, second bill of exchange और थर्ड होता है चेक पेबल आइदर ऑर्डर और टू बियरर। ये तीनों चीजें ही डिफाइन की गई है कहां पर, सेक्शन 13 में। तो जब भी आपसे पूछा जाता है कि नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को कहां डिफाइन किया गया है, तो आपको तुरंत आंसर बताना है कि section 13 of negotiable instrument act 1881 में इसको डिफाइन किया गया है। चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है सेक्शन 18, वेरी इंपॉर्टेंट है।
है ना, आपके एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। बैंक प्रमोशनल एग्जाम की बात करें, JAIIB की बात करें, डीबीएफ की बात करें, कई बार यहां से क्वेश्चन पूछा जा चुका है सेक्शन 18 को लेकर। क्या कहता है सेक्शन 18? सेक्शन 18 क्या बोलता है? सेक्शन 18 बोलता है where amount is stated differently in figure and words, है ना। मतलब इसका कहने का मतलब यह है कि जैसे यहां पर वर्ड्स में लिखा हुआ है टेन थाउजेंड ओनली, और यहां पर अगर मैं वर्ड्स में इसको कर दूं यहां पर वन लाख, सेम है, यहां तो एक लाख रुपए लिखा हुआ है और यहां पर टेन थाउजेंड रुपीज लिखा हुआ है। अगर कोई चेक आपके पास ब्रांच में ऐसा आता है तो इस केस में आप किस चीज को फॉलो करोगे? ये वन लाख रुपीज के हिसाब से पेमेंट करोगे या टेन थाउजेंड के, जो टेन थाउजेंड रुपीज है उसके हिसाब से पेमेंट करो, करोगे जो वर्ड्स में लिखा गया है। तो यहां पर समझ लीजिएगा ये बात सेक्शन 18 डिफाइन करता है। सेक्शन 18 बोलता है कि यहां पर वर्ड्स में लिखी गई जो अमाउंट है उसी को वैलिड माना जाएगा, है ना। और यहां पर जो वर्ड्स में लिखी गई अमाउंट है इसको लीगल अमाउंट भी बोलते हैं, है ना। किस नाम से जाना जाता है इसको? इसको लीगल अमाउंट भी कहते हैं। और यहां पर वर्ड्स में लिखी गई जो अमाउंट है इसको कर्टसी अमाउंट के नाम से जाना जाता है। क्या बोलते हैं इसको? जो वर्ड्स में लिखी गई अमाउंट है इसको कर्टसी अमाउंट के नाम से जाना जाता है। तो सेक्शन 18 क्या कहता है कि आप जो कंसीडर करेंगे, जो मान्य होगा, जो वर्ड्स में लिखा गया है वही यहां पर मान्य होगा। लेकिन अगर मैं प्रैक्टिकली बात करूं, है ना, प्रैक्टिकल केस, केसेस में, है ना, ये तो हम लॉ के हिसाब से बात कर रहे हैं, प्रैक्टिकल केस में अगर आपके पास में ऐसा कोई चेक आता है जिसमें वर्ड्स में कुछ और लिखा हुआ है, यहाँ पर जो वर्ड्स है उसमें कुछ और डिफाइन किया गया है, और जब फिगर की बात करते हैं तो उसमें कुछ और नंबर डिफाइन किए गए हैं, तो उस केस में हम ऐसे चेक को रेफर टू ड्रॉवर कर देते हैं। और क्या बोलते हैं कि यहाँ पर वर्ड्स में लिखी गई अमाउंट और फिगर में लिखी गई अमाउंट आपस में टैली नहीं कर रही है, है ना। तो इस केस में हम अपने कस्टमर को प्रोटेक्ट करने के लिए तो ऐसे चेक को रेफर टू ड्रॉवर कर देते हैं, है ना, ड्रॉवर के पास भेज देते हैं। I hope आप सभी को ये बातें क्लियर हो गई होंगी। जो अभी ब्रांच में काम कर रहे हैं, किसी बैंक में काम कर रहे हैं, उनके लिए ये सभी चीजें वेरी इंपॉर्टेंट है, तो आप इन सभी को ध्यान से समझते चलिएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। अंकित गुप्ता भी हमारे साथ में जुड़ गए हैं। उसके बाद में नेक्स्ट आता है सेक्शन 19। सेक्शन 19 क्या बोलता है? सेक्शन 19 बोलता है इंस्ट्रूमेंट पेबल ऑन डिमांड, है ना। जब हम चेक की बात करते हैं, जब हम प्रोमिसरी नोट की बात करते हैं, जब हम बिल, बिल ऑफ एक्सचेंज की बात करते हैं, तो इसमें बोला गया है कि ऐसे प्रोमिसरी नोट या ऐसे बिल ऑफ एक्सचेंज जिसके ऊपर टाइम मेंशन नहीं है, है ना, ना तो कोई टाइम मेंशन है ना ही कोई डेट है, है ना। जैसे यहां पर एक प्रोमिसरी नोट है, है ना, मैं एग्जाम्पल के तौर पर ले रहा हूं, एक प्रोमिसरी नोट है और इसमें यहां पर लिखा किसने, जैसे मान लेते हैं मिस्टर ए है, मिस्टर ए बोला है I will pay rupees, है ना, टेन थाउजेंड टू मिस्टर बी, है ना। और यहां पर ये जो मिस्टर ए है प्रॉमिस कर रहा है और इसके ऊपर यहां पर सिग्नेचर कर दिया किसने, मिस्टर ए ने, और इस इंस्ट्रूमेंट को उठाकर दे दिया किसको, मिस्टर बी को। क्या इसमें बताओ, इसमें कहीं पर डेट मेंशन है? बिल्कुल नहीं है। तो इस इंस्ट्रूमेंट में डेट मेंशन नहीं है। ऐसे इंस्ट्रूमेंट जिसमें डेट मेंशन नहीं होती है ना, ऐसे इंस्ट्रूमेंट जो हैं कहलाते हैं पेबल ऑन डिमांड। जब भी मिस्टर बी मिस्टर ए से डिमांड करेगा अपने टेन थाउजेंड रुपीज के लिए, तो डिमांड पर ही मिस्टर ए को मिस्टर बी को पेमेंट करना होगा, है ना। तो इसके बारे में कौन डिफाइन करता है, इसके बारे में बताता है सेक्शन 19। चलिए आगे बढ़ते हैं। और अगर हम चेक की बात करते हैं तो चेक तो हमेशा पेबल ऑन डिमांड ही होते हैं, है ना। चेक का जो पेमेंट है वो तभी किया जाएगा जब आप उस चेक को बैंक में या बैंक ब्रांच में जाकर प्रेजेंट करेंगे। जब तक उस चेक को आप बैंक ब्रांच में जाकर प्रेजेंट नहीं करेंगे आपको पैसा नहीं मिलेगा, बैंक आपके घर पैसा देने नहीं आएगा, है ना, क्योंकि बैंक को तो यहाँ पता ही नहीं चल पाएगा बैंक कौन है, ड्रॉई है, है ना। ड्रॉई को तो पता ही नहीं चल पाएगा कि यहाँ पर ड्रॉवर ने किस किस को चेक इशू कर रखे हैं, है ना। तो चेक के केस में हमेशा, है ना, ध्यान रखिएगा, हमेशा पेबल ऑन डिमांड होते हैं। लेकिन हम अगर बिल ऑफ एक्सचेंज और प्रोमिसरी नोट की बात करते हैं तो उसमें ऐसा नहीं होता। सतीश भी हमारे साथ में जुड़ गए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट आता है सेक्शन 20। अगर हम यहां पर सेक्शन 20 की बात करते हैं तो सेक्शन 20 क्या बोलता है, सेक्शन 20 बोलता है इनोकेट स्टैम्प्ड इंस्ट्रूमेंट, है ना। किसके बारे में है, इनोकेट स्टैम्प्ड इंस्ट्रूमेंट के बारे में डिफाइन करता है। ये डेफिनेशन आप बाद में पढ़ते रहिएगा। चलिए मैं एक प्रैक्टिकल एग्जांपल से आपको समझा देता हूं कि इनोकेट इंस्ट्रूमेंट क्या होते हैं। जैसे मैं यहां पर एक प्रोमिसरी नोट ले लेता हूं, है ना, यहां पर एक प्रोमिसरी नोट ले लेते हैं हम, ठीक है। तो इस प्रोमिसरी नोट में क्या हुआ, इस प्रोमिसरी नोट में यहां पर जो मिस्टर ए है, है ना, मिस्टर ए क्या कर रहे हैं, मिस्टर ए एक प्रोमिसरी नोट इशू कर रहे हैं किसको, मिस्टर बी को। किसको इशू कर रहे हैं, मिस्टर बी को, है ना। मिस्टर ए इस प्रोमिसरी नोट के मेकर हैं और यहां पर मिस्टर बी इसके बेनिफिशियरी हैं। अगर ये मेकर और बेनिफिशियरी वाली बात बातें आपके लिए नहीं है तो इस Negotiable Instrument Act 1881 का पार्ट वन देखिएगा, वहां पर मैंने इसके बारे में डिटेल में बताया है कि मेकर कौन है, बेनिफिशियरी कौन है, ओके, और प्रोमिसरी नोट क्या होते हैं। तो यहां पर अगर हम प्रोमिसरी नोट की बात करें तो मिस्टर ए यहां पर मेकर है, बना रहा है किसको, प्रोमिसरी नोट को। तो यहां पर अगर हम बात करते हैं पे में इसने नाम लिखा है किसका, मिस्टर बी का, है ना, किसका नाम लिखा है, मिस्टर बी का, ठीक है। और उसके बाद में यहां पर ये अमाउंट फिल करने का ऑप्शन है और यहां पर जो मिस्टर ए हैं उसने अपने सिग्नेचर कर दिए, ये हो गए मिस्टर ए, ठीक है। और यहां पर इसने डेट मेंशन कर दी, जैसे मान लेते हैं जीरो एक जीरो एक टू थाउजेंड ट्वेंटी, है ना, ये डेट इसने यहाँ पर मेंशन कर दी है। ईसा भी हमारे साथ में जुड़ गई है, वेलकम है सभी का। चलिए उसके बाद में अब यहां पर क्या हुआ, ये जो मिस्टर ए है, मिस्टर ए ने यहां पर इसमें कोई भी अमाउंट फिल नहीं की, है ना, कोई भी अमाउंट फिल नहीं की, ठीक है, क्योंकि मिस्टर बी ने मिस्टर ए को बोला, है ना, यहां पर जो मिस्टर बी है, मिस्टर बी ने कुछ इसको सामान दिया था, मिस्टर ए को कुछ सर्विसेज दे रहा था, है ना, तो मिस्टर बी ने मिस्टर ए को बोला, मिस्टर ए ने जब मिस्टर बी से पूछा कि कितने का बिल बन सकता है मेरा, तो यहां पर मिस्टर बी ने बोला कि आपका जो बिल है वो लगभग फाइव थाउजेंड के आसपास बनेगा, है ना, पांच हजार रुपए से फाइव थाउजेंड से ऊपर नहीं जाएगा, फाइव थाउजेंड या फाइव थाउजेंड से नीचे ही रहेगा, लेकिन एग्जैक्ट अमाउंट कितना होगा मैं अभी नहीं बता सकता। जब मैं आपको ये सामान दे दूंगा, जब मैं ये सर्विसेज आपको ट्रांसफर कर दूंगा, तभी क्लियर होगा कि वो कितना है। तो इसके बाद में क्या हुआ, तो मिस्टर ए ने बोला कि तुम ऐसा करो, ये ले जाओ इंस्ट्रूमेंट, है ना, और पांच हजार या पांच हजार से नीचे जितना भी अमाउंट बनता है वो तुम अपने आप फिल कर लेना। क्या कर लेना, खुद से फिल कर लेना और इसको कैश करा लेना, है ना, इसका आपको पेमेंट मिल जाएगा। अब उसके बाद में, अब उसके बाद में क्या हुआ यहां पर, अब यहां पर इसके ऊपर स्टैंप ड्यूटी पे की गई, है ना, क्या पे की गई, स्टैंप ड्यूटी। और जो स्टैंप ड्यूटी है, है ना, इसके ऊपर कौन सी स्टैंप ड्यूटी पे होती है, इसके ऊपर लगती है रेवेन्यू स्टैंप, है ना। तो मिस्टर ए ने इसके ऊपर रुपीज वन की स्टैंप ड्यूटी पे कर दी, है ना, इस इंस्ट्रूमेंट के एक रुपए की जो स्टैंप ड्यूटी है वो पे कर दी गई। अब यहां पर, अब यहां पर जो मिस्टर बी है, मिस्टर बी है, मिस्टर बी के पास ये इंस्ट्रूमेंट आ गया, है ना, इसने सर्विस दे दी इसको, और उसके बाद में, अब उसके बाद में मिस्टर बी ने सोचा कि यहां तो कुछ नहीं फिल है, यहां तो अब मेरी मर्जी है, मैं कितने भी अमाउंट फिल कर सकता हूं, है ना। क्या मिस्टर बी ऐसा कर सकता है? बिल्कुल नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि आप सभी को पता होगा कि जो एक रुपए की रेवेन्यू स्टैंप होती है वो कितनी अमाउंट को कवर करती है, वो अमाउंट को कवर करती है रुपीज फाइव थाउजेंड, है ना। तो इस इंस्ट्रूमेंट के ऊपर जितनी रेवेन्यू स्टैंप पे की गई है, है ना, जितनी रेवेन्यू स्टैंप इसके ऊपर स्टैंप ड्यूटी पे की गई है, ये उतनी ही अमाउंट को कवर करेगा। अगर इसके ऊपर दो रुपए की रेवेन्यू स्टैंप होती तो टेन थाउजेंड रुपीज हो जाता, है ना, फोर रुपीज की रेवेन्यू स्टैंप होती तो यहां पर ये कितना हो जाता, ट्वेंटी थाउजेंड हो जाता है। लेकिन इसके ऊपर तो एक रुपए की रेवेन्यू स्टैंप है, तो ये कवर करेगा कितने को, फाइव थाउजेंड रुपीज को ही कवर करेगा। इससे ऊपर की अमाउंट इसमें फिल नहीं कर सकते, क्योंकि जब इसकी पेमेंट की जाएगी, जो इसका पे करेगा, पेमेंट करेगा, तो वो सबसे पहले क्या देखेगा कि इसके ऊपर रेवेन्यू स्टैंप कितनी पे की गई है। तो ऐसे इंस्ट्रूमेंट जिसमें अमाउंट फिल नहीं की गई होती है, ऐसे इंस्ट्रूमेंट को बोलते हैं इनोकेट इंस्ट्रूमेंट, या अगर मैं इसको सिंपल भाषा में बोलूं तो इसको कह सकते हैं इनकम्प्लीट इंस्ट्रूमेंट। क्या होते हैं ये? इनकम्प्लीट इंस्ट्रूमेंट या आधे अधूरे इंस्ट्रूमेंट के नाम से भी इनको जाना जाता है। क्लियर है सभी को? अगर यहां पर कोई डाउट हो तो मुझसे पूछेगा।
सूरज हमारे साथ में जुड़ गए हैं, वीरू भी हमारे साथ में जुड़ गए हैं, ओके, उमेश भी और सौरभ भी हमारे साथ में जुड़ गए हैं। इन सभी चीजों को ध्यान से पढ़ते चलिएगा। Umesh, what is promissory note? Promissory note के बारे में जो Negotiable Instrument Act 1881 है, इसका पार्ट वन हमने कवर किया था। पार्ट वन में हमने बताया था कि प्रोमिसरी नोट क्या होता है। इसको अगर वो वीडियो आपको चाहिए तो आप क्या कीजिए, यूट्यूब में सर्च कीजिए JAIIB, है ना, अड्डा 247, है ना, यूट्यूब में आप ये सर्च कीजिए तो आपको वो वीडियो मिल जाएगी, वो पूरी प्लेलिस्ट है, उसमें से जाकर आप वो वीडियो देख लीजिएगा। ये लेक्चर खत्म होने के बाद में तो आपके क्वेश्चन का आपको आराम से आंसर मिल जाएगा। चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट आता है सेक्शन 45A। सेक्शन 45A क्या कहता है? Holders right to duplicate of lost bill, है ना। आइए इसको भी समझ लेते हैं कि ये क्या होता है, है ना, और क्या कहना चाह रहा है सेक्शन 45A। तो चलो आइए समझ लेते हैं। जैसे बात करते हैं, ये मिस्टर एक्स हैं और ये हैं यहां पर मिस्टर वाई, है ना। ये कौन है? ये मिस्टर एक्स हैं और ये कौन है? Mister Y. तो मिस्टर एक्स ने यहां पर एक चेक इश्यू कर दिया, है ना, एक चेक दे दिया, इसके ऊपर अपने सिग्नेचर कर दिए, दस हजार रुपए का चेक है, किसको दे दिया? मिस्टर वाई को। और इसके ऊपर डेट मेंशन कर दी zero one zero one twenty twenty, ये डेट इसके ऊपर मेंशन कर दी, और ये चेक किसको ट्रांसफर कर दिया? वाई को। अब वाई जब इस चेक को अपने घर पर ले, ले जा रहा था तो रास्ते में मिस्टर वाई से ये चेक खो गया, है ना, मिस्टर वाई से ये चेक खो गया। अब उसके बाद में अब क्या मिस्टर वाई, क्या मिस्टर जो वाई है वो मिस्टर एक्स से ये जो चेक खो गया है इसकी डुप्लीकेट कॉपी ले सकता है, है ना, क्या इसकी डुप्लीकेट कॉपी मांग सकता है? तो आंसर होगा यस। ठीक है, तो मिस्टर वाई मिस्टर एक्स से बोल सकता है जाकर कि जो चेक आपने मुझे दिया था, जो Negotiable Instrument आपने मुझे दिया था वो तो खो गया है, मुझे उसकी एक डुप्लीकेट कॉपी चाहिए, है ना। तो जब यहां पर आपने मिस्टर वाई ने मिस्टर एक्स से डुप्लीकेट कॉपी मांगी तो मिस्टर एक्स मना नहीं कर सकते मिस्टर वाई को। क्यों? क्योंकि ये बात कहां बोली गई है? सेक्शन 45A में बोली गई है कि जो होल्डर्स है उसके पास जो खोया गया बिल है उसकी डुप्लीकेट कॉपी लेने का अधिकार होता है, है ना। तो यहां पर जो मिस्टर एक्स है अब इस खोए गए जो खोया हुआ इंस्ट्रूमेंट है इसकी डुप्लीकेट जो कॉपी है वो इश्यू कर देगा, है ना। लेकिन यहां पर जो मिस्टर एक्स है उसके लिए भी तो रिस्क जनरेट हो गया। किस तरह का रिस्क? भाई उसने तो यहां पर उसे तो एक अमाउंट के चेक का इंस्ट्रूमेंट इशू करना था, लेकिन इसने तो अपनी तरफ से दो दो इशू कर दिए। भाई एक तो खोया हुआ पहले से इशू है और एक डुप्लीकेट कॉपी बना के दे रहा है। अगर दोनों ही प्रेजेंट हो गए एक बार में तो दोनों का पेमेंट हो जाएगा, तो इससे तो नुकसान हो सकता है मिस्टर एक्स को, है ना। तो यहां पर मिस्टर एक्स बोला मिस्टर वाई को कि मैं डुप्लीकेट कॉपी तो आपको बना दूं, बना कर दूंगा, अगर जो ओरिजिनल कॉपी प्रेजेंट कर दी गई और उसका भी पेमेंट हो गया और उसमें तुम्हारी गलती निकली, है ना, तो उसका भुगतान तुम करोगे। तो मिस्टर वाई बोला कि ठीक है मैं करूंगा। उसने बोला कि ठीक है, कहने से काम नहीं चलेगा, आप क्या कीजिए, मेरे साथ में एक बॉन्ड साइन कीजिए, है ना, मेरे साथ में क्या कीजिए, एक बॉन्ड साइन कीजिए। और इस बॉन्ड का नाम क्या होगा, इस बॉन्ड का नाम है इंडेमनिटी बॉन्ड, है ना। क्या होगा, इंडेमनीफाई करेगा, इस बॉन्ड का नाम है इंडेमनिटी बॉन्ड, है ना। जिसमें क्या लिखा होगा, जो मिस्टर वाई है वो क्या लिखता है, है ना, मिस्टर एक्स मिस्टर वाई को बोलता है कि तुम्हारी वजह से या किसी और की वजह से अगर मुझे नुकसान होता है, मुझे लॉस होता है, तो उसकी भरपाई तुम करोगे, है ना। ये बात कहां लिखी जाएगी, है ना, इंडेमनिटी बॉन्ड में लिखी जाएगी और इसके ऊपर मिस्टर वाई साइन करेगा यहां पर, है ना। तो इस केस में, इस केस में जो मिस्टर वाई है वो यहां पर मिस्टर एक्स को इंडेमनिटी बॉन्ड साइन करके देगा और ये क्या देगा, इसको डुप्लीकेट कॉपी इश्यू करेगा, है ना। ये बात कहां बोली गई है, सेक्शन 45A, है ना। एज ए बैंकर के तौर पर मैं आपको बताता हूं कि इन चीजों का हम यूज कहां करते हैं, है ना। जब जब आप ब्रांच में होते हैं और एक कस्टमर आपके पास में आता है, बोलता है मुझे डिमांड ड्राफ्ट बना के दे दीजिए, है ना, तो आप उसको डिमांड ड्राफ्ट बनाकर दे देते हैं और वो आपको उसके बदले में जो फंड है, पैसा है और कमीशन देकर चला जाता है। अब उसके बाद में अब ये कस्टमर जो है, जो डिमांड ड्राफ्ट है, है ना, परचेजर डिमांड ड्राफ्ट का, ये डिमांड ड्राफ्ट को लेकर घर जा रहा था और रास्ते में उससे वो डिमांड ड्राफ्ट खो गया। तो उसके बाद वो वापस आपके पास में आता है कि जो डिमांड ड्राफ्ट आपने मुझे दिया था वो तो खो गया है, उसकी डुप्लीकेट कॉपी मुझे दे दो, है ना। तो आप उसको मना नहीं कर सकते, आप उसको डुप्लीकेट कॉपी दे देंगे बनाकर, लेकिन साथ में क्या साइन कराएंगे, इंडेमनिटी बॉन्ड साइन कराएंगे, है ना, इंडेमनिटी बॉन्ड साइन कराएंगे। क्यों? क्योंकि आप एक डुप्लीकेट कॉपी इश्यू कर रहे हैं और एक ओरिजिनल कॉपी पहले से इश्यू कर चुके हैं। अगर दोनों कॉपी, है ना, दोनों डिमांड ड्राफ्ट एक साथ प्रेजेंट हो गए तो इसका नुकसान किसको होगा, बैंक को नुकसान हो सकता है। तो इसके लिए हम कस्टमर से इंडेमनिटी बॉन्ड साइन कराते हैं। कस्टमर को बोलते हैं कि तुम्हारी वजह से या किसी और की वजह से अगर बैंक को नुकसान होता है तो इसकी भरपाई तुम करोगे। ये डिफाइन रहता है इंडेमनिटी बॉन्ड में। और कहां यूज करते हैं, और यूज करते हैं एफडीआर में, है ना। जो फिक्स फिक्स डिपॉजिट रिसिप्ट होती है, जब हम फिक्स डिपॉजिट रिसिप्ट की डुप्लीकेट कॉपी कस्टमर को इशू करते हैं तो वहां भी इंडेमनिटी बॉन्ड साइन कराते हैं, है ना। तो इसके बारे में कहां डिफाइन किया गया है, सेक्शन 45 ए में। I hope सभी को क्लियर होगी होगी इतनी बात। चलो आगे बढ़ते हैं। आईबीपीएस लॉ ऑफिसर के लिए भी इंपॉर्टेंट है सेशन। चलो आगे बढ़ते हैं। श्री ने यहाँ पर हम बहुत सारे सेशन इसके कवर कर चुके हैं, आरबीआई एक्ट कवर कर चुके हैं, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट कवर कर, कर चुके हैं। अभी ये हमारा नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट चल रहा है, ठीक है। तो इसके सेशन देखने हैं तो मैंने आप सभी को बताया है कि यूट्यूब में जाकर सर्च कीजिए JAIIB Adda247, तो आपको ये सारी वीडियोस मिल जाएंगी। चलो बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट। अब यहां पर जो आज हम कवर कर रहे हैं वो सेक्शन 45 ए तक कवर कर रहे हैं। अब इसके क्वेश्चन देखेंगे और ध्यान दीजिएगा, कल का मैं बता देता हूं आपको, Negotiable Instrument Act 1881 का कल पार्ट थर्ड आ रहा है, शाम को सात बजे इवनिंग में हमारे साथ जुड़ना बिल्कुल मत भूलें, है ना। हमारे साथ में शाम को सात बजे जुड़िए और उसमें हम एंडोर्समेंट के बारे में पूरा डिटेल में समझेंगे। एंडोर्समेंट क्या होता है, एंडोर्समेंट का जो क्वेश्चन है वो एग्जाम में पूछा ही जाता है, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आता है एंडोर्समेंट का एक, ठीक है। तो कल हम पूरा का पूरा जो सेशन है वो हमारा एंडोर्समेंट को लेकर होगा और एंडोर्समेंट में हम बेसिक से लेकर एडवांस तक सारी चीजें सीखने वाले हैं। तो कल इसी टाइम पर हमारे साथ में जुड़ना बिल्कुल मत भूलें। चलो बढ़ते हैं अब यहां पर इस सेशन के, है ना, इससे रिलेटेड हम क्वेश्चन देख लेते हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो चलिए ये फर्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए और बताइए कि what is the right answer of this question. ये क्वेश्चन है, an instrument in writing containing an unconditional order address to a banker to pay on demand a certain sum of money only to और to the order of certain person और to the bearer of the instrument is known as. तो क्या कहलाएगा? Cheque, bill of exchange, bill of lading, bill of exchange, Clinton order या हुंडी, है ना। इनमें से क्या राइट आंसर होगा? हुंडी कई बार पूछा जा चुका है एग्जाम में, इंटरव्यू में कई, कई बार पूछा जा चुका है। देखो जो हुंडी है, हुंडी को हम नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट कह भी सकते हैं और नहीं भी कह सकते, क्योंकि जो हुंडी को समझिएगा, हुंडी क्या होता है, हुंडी एक तरह का नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट ही होता है, लेकिन इसको वर्नाकुलर, जो वर्नाकुलर जो लैंग्वेज होती है उसमें डिजाइन किया जाता है, उसमें बनाया जाता है, और ये गवर्न होता है किसमें, जो लोकल कस्टम अथॉरिटीज होती हैं वो गवर्न करती हैं, है ना। ऐसा, ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो वर्नाकुलर, वर्नाकुलर लैंग्वेज में बना हुआ है और जो लोकल कस्टम जो अथॉरिटीज हैं वो इसको गवर्न करती हैं, ऐसे इंस्ट्रूमेंट को हुंडी कहा जाता है, है ना। हुंडी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट कब हो सकता है? जब यहां पर लोकल जो, लोकल जो कस्टम अथॉरिटी है वो साइलेंट हो, उसके बारे में कोई चीजें डिफाइन ना हो, उसके बारे में कोई नहीं बताया गया, तब ये एनआई एक्ट में आ जाता है, है ना। ये बात थोड़ी सी आपको ध्यान रखने, थोड़ी सी टेक्निकल चीजें हैं, धीरे धीरे आपको समझ में आ जाएंगी। तो जल्दी से बताइए what is the right answer. यहां पर मुझे शिवम का आंसर मिल गया है। आप सभी को हैप्पी मकर संक्रांति। यहां पर आ, उसके बाद में आगे बढ़ते हैं, अंकित भी हमारे साथ में जुड़ गए हैं, जल्दी से बताइए इसका आंसर। तो इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहां पर बात की गई है किसको एड्रेस किया जा रहा है, एक बैंकर को एड्रेस किया जा रहा है। किसको एड्रेस कर रहे हैं? बैंकर को एड्रेस कर रहे हैं। तो जब भी बैंकर की बात आ जाएगी किसी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में तो वो कहलाएगा कौन? चेक। चलो आगे बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन की ओर। द करेक्ट ऑप्शन इज, इनमें से कौन सा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है? Drawer is a person who make और draft the cheque. B drawee is a bank in the case of all cheques. C payee is a person to whom cheque is given and is a person who take cash. D sometimes the drawer and payee in cheques may be same. D E all of the above. What is the right answer of this question? जल्दी से बताइए कि इस क्वेश्चन का क्या आंसर है।
श्री ने जैसे हम बात करते हैं Indian stamp act, Indian contract act, है ना, ये आपके कवर होने चाहिए। सरफेसी एक्ट ये इंपॉर्टेंट है, ये आपका कवर होना चाहिए। और लोक अदालत डीआरटी ये आपकी कवर होनी चाहिए, ठीक है, ये वेरी इंपॉर्टेंट रहते हैं। विवेक, रेशो एनालिसिस की जो क्लासेस हैं वो जल्दी स्टार्ट हो रही हैं और रेशो एनालिसिस की कुछ क्लासेस हो चुकी हैं, तो इसके लिए आप JAIIBAdda247 सर्च कीजिए यूट्यूब में, तो उसकी वीडियोस आपको मिल जाएंगी। चलो बढ़ते हैं। तो अगर इस क्वेश्चन की बात करते हैं तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये चारों की चारों जो स्टेटमेंट है ये बिल्कुल करेक्ट है, इनमें से कोई भी स्टेटमेंट गलत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है whether drawer can be payee, क्या ड्रोवर पेई हो सकता है? ऑप्शन ए कहता है नो, बी कहता है yes but the permission of the RBI necessary nowadays, C कहता है yes by writing self cheque, D कहता है yes but the permission of bank necessary, E कहता है none of the above. Yes, जो लाइव क्लासेस हैं वो ट्वेंटी सिक्स ऑफ जैन से स्टार्ट हो रही हैं। चलो इस क्वेश्चन का जल्दी से आंसर बताइए, what is the right answer of this question. तो यहां पर कहना क्या चाह रहा है इस क्वेश्चन में, क्या बोल रहा है, क्या कहना चाह रहा है? ये बोल रहा है इस क्वेश्चन में कि जैसे आपने देखा होगा पे पे में नाम लिखा जाता है, और मैंने आप सभी को बताया था कि किसी भी चेक में तीन पार्टी होती हैं, ड्रॉवर, ड्रॉई और पेई, ये तीन पार्टी हैं। ये कह रहा है कि क्या ड्रोवर और पेई, यानी ये जो ड्रोवर है और ये जो पेई हैं, क्या ये दोनों पार्टी एक हो सकती हैं? क्या ऐसा ऐसा कुछ हो सकता है कि किसी चेक में दोनों पार्टी एक हो जाएं? हाँ, बिल्कुल पॉसिबल है, बिल्कुल संभव है। अगर यहां पर, अगर यहां पर जो ड्रोवर है, ड्रोवर यहां पर पे में लिख देता है सेल्फ, जब कोई भी कस्टमर, कोई भी बैंक का कस्टमर जब चेक इशू करता है और पे में सेल्फ लिखता है, तो उस केस में ड्रोवर और पेई दोनों एक हो जाते हैं। तो मतलब चेक में कहने का मतलब है कि जो मैं चेक इशू कर रहा हूं, किसको पास भेज रहा हूं, ड्रॉई के पास में, उसमें पेमेंट मुझे ही मिलना चाहिए, पे भी मैं ही हूं और चेक इशू करने वाला भी मैं ही हूं, है ना। क्या ऐसा कोई केस हो सकता है, ऐसा कोई केस हो सकता है जिसमें ड्रॉई और पेई दोनों सेम हो जाएं? हाँ, ऐसा केस भी हो सकता है। ऐसा केस कब हो सकता है? जब पे में कस्टमर लिखता है योर सेल्फ, है ना। जब आप कस्टमर से, जब आपके पास में कोई कस्टमर आता है, बोलता है मेरा एनईएफटी कर दीजिए या मेरा आरटीजीएस कर दीजिए या मेरे आ, मेरा जो सेविंग अकाउंट है या करंट अकाउंट है उसमें से मेरी लोन की जो इंस्टॉलमेंट है वो डिपॉजिट कर दीजिए, ठीक है। तो उस केस में आप कस्टमर से जो चेक लेते हैं उसमें कस्टमर क्या लिखता है, उसमें लिखता है पे your your self, पे में लिखता है your self. तो उस केस में क्या हुआ कि जो ड्रॉई है वो कस्टमर के अकाउंट से पैसा निकालकर अपने अकाउंट में, है ना, डिपॉजिट कर लेगा, जमा कर लेगा। तो उस केस में ड्रॉई और पेई दोनों एक हो जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा C, yes, writing self cheque.
चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not an important feature of cheque. इनमें से चेक का कोई इंपॉर्टेंट फीचर कौन सा नहीं है, जल्दी से बताइए। इट मस्ट बी राइटिंग, सही है। It must be drawn on specified banker, ये भी बिल्कुल सही है क्योंकि चेक हमेशा स्पेसिफाइड बैंकर को ही ड्रॉन होते हैं। C must be issued by drawer with the permission of the bank to drawee, ये बिल्कुल गलत है। जब हम कोई चेक इशू करते हैं, कोई चेक देते हैं किसी व्यक्ति को, क्या हम बैंक से पूछ कर देते हैं, बैंक को कॉल करते हैं कि मुझे इस चेक को, इस व्यक्ति को चेक देना चाहिए नहीं देना, देना चाहिए, तो ऐसा नहीं होता है, है ना। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत हो जाती है, तो यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलो बढ़ते हैं आगे। Next, when the drawee can refuse the payment of cash to the payee. यहां पर जो ड्रॉई है यानी बैंक है, वो इनमें से कौन सा केस है जिसमें यहां पर कैश में पेमेंट के लिए पेई को रिफ्यूज कर सकता है, मना कर सकता है कि आपको इस चेक के अगेंस्ट में पैसा नहीं मिलेगा। A on the receipt of notice of drawer death, जिसमें ड्रॉवर की डेथ हो गई है, ऐसा कोई नोटिस बैंक के पास में आया है, सही है, इस केस में हम स्टॉप पेमेंट लगा देते हैं उस कस्टमर के अकाउंट में। B on receipt of notice of the drawer insanity, अगर कस्ट, जो कस्टमर है, जो ड्रॉवर है, उसकी इंसैनिटी हो गई है तो उस केस में भी उसके अकाउंट में हम स्टॉप ऑर्डर लगा देते हैं, तो ये भी बिल्कुल सही हो जाता है। D drawer requested the drawee to stop payment, और यहां पर अगर कस्टमर ने खुद बैंक में कॉल करके बोला है कि ये चेक नंबर है, इस पर स्टॉप पेमेंट लगा दीजिए, तो इस केस में बैंक यहां पर कस्टमर के कहने पर, ड्रॉवर के कहने पर उस चेक का पेमेंट नहीं करेगा, तो ये भी बिल्कुल सही हो जाएगा। D on the receipt of garnishee order, और जब अकाउंट में गार्निशी ऑर्डर आता है, गार्निशी ऑर्डर क्या होता है इसके ऊपर हमने एक वीडियो बनाया था, वो भी आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, ठीक है। तो गार्निशी ऑर्डर क्या होता है, और यहाँ पर जो गार्निशी ऑर्डर आने पर जब बैंक में गार्निशी ऑर्डर आता है तो इस केस में भी स्टॉप पेमेंट लग जाती है। तो सभी जो स्टेटमेंट है चारों बिल्कुल सही है, तो राइट आंसर हो जाएगा ई। कोई क्लीग हैं या आपके ग्रुप में जो लोग तैयारी कर रहे हैं JAIIB, DBF या बैंक प्रमोशनल एग्जाम्स की, उनके साथ भी ये लिंक शेयर कीजिए ताकि उनको भी इसका बेनिफिट साथ-साथ मिलते चले। चलो बढ़ते हैं आगे। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं सेक्शन 14, सेक्शन 14 में क्या बताया गया है, सेक्शन 14 में डिफाइन किया गया है नेगोशिएशन। अब ये नेगोशिएशन क्या होता है और इस वर्ड का मतलब क्या है, जो नेगोशिएशन है इसका मतलब क्या होता है, आइए उसको समझ लेते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि सेक्शन 14 में लिखा क्या गया है, फिर उसके बाद एग्जाम्पल के साथ में इसको समझेंगे। व्हेन ए प्रोमिसरी नोट और बिल ऑफ एक्सचेंज, चाहे कोई प्रोमिसरी नोट की बात करें या बिल ऑफ एक्सचेंज की बात करें या चेक की बात करते हैं, is transferred to any person so as to constitute that person the holder thereof, the instrument is said to be negotiated. चलो एग्जाम्पल से समझते हैं ये कहना क्या चाह रहा है। तो यहां पर अगर हम बात करते हैं, जैसे मान लेते हैं हमारे फेवरेट कैरेक्टर मिस्टर ए, है ना, एक व्यक्ति है मिस्टर ए और इधर है यहाँ पर मिस्टर बी, ठीक है। मिस्टर बी को मिस्टर ए से एक पेमेंट रिसीव करनी है, एक पेमेंट लेनी है, है ना। तो मिस्टर ए को, मिस्टर बी को मिस्टर ए से एक पेमेंट लेनी है। तो जब मिस्टर बी ने मिस्टर ए से यहाँ पर पेमेंट मांगी, है ना, पेमेंट कितने की थी, टेन थाउजेंड रुपीज की, दस हजार रुपये लेने से इसको। जब मिस्टर बी ने मिस्टर ए से दस हजार रुपये मांगे तो इसने बोला कि कैश में तो मेरे पास में नहीं है, तुम ऐसा करो मैं आपको एक टेन थाउजेंड रुपीज का चेक दे रहा हूँ, है ना, टेन थाउजेंड रुपीज का एक चेक दे रहा हूँ। और पे में इसने लिखा यहाँ पर मिस्टर बी, क्या लिखा यहाँ पर, मिस्टर बी, और इसके ऊपर सिग्नेचर कर दिया किसने, मिस्टर ए ने। ए ने इसके ऊपर सिग्नेचर लिख दिया और यहाँ पर वर्ड्स में भी इसने डिफाइन कर दिया टेन थाउजेंड और यहाँ पर इसका अकाउंट नंबर आ गया, है ना, यहाँ पर अकाउंट नंबर मेंशन होगा। अब ये बताओ कि मिस्टर ए ने, मिस्टर ए ने ये जो इंस्ट्रूमेंट है, ये जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है जिसको हम चेक बोल रहे हैं, ये किसको ट्रांसफर कर दिया, मिस्टर बी को। तो अब ये बताइए इस इंस्ट्रूमेंट का, है ना, ये जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है इसका होल्डर कौन है, तो इसका होल्डर होगा मिस्टर बी, है ना। अब उसके बाद में यहां पर मिस्टर बी ने क्या किया, मिस्टर बी ने इस इंस्ट्रूमेंट को, इस चेक को ट्रांसफर कर दिया किसको, मिस्टर सी को। किसको ट्रांसफर कर दिया, ये जो दस हजार रुपये का चेक था टेन थाउजेंड रुपीज का, ये चेक कर, ट्रांसफर कर दिया किसको, सी को। एक इसके ऊपर सिग्नेचर थे, ये अकाउंट नंबर और यहाँ पर ये पे में मिस्टर बी ही लिखा हुआ है, है ना। तो मिस्टर बी ने क्या किया, मिस्टर बी ने इस चेक को, है ना, पीछे की साइड में पलटा, पलटने के बाद में इसके ऊपर अपने ओनली सिग्नेचर किए, अपना नाम लिखा और इसको ट्रांसफर कर दिया किसके बाद में, मिस्टर सी के बाद पास में। तो यहां पर यह इंस्ट्रूमेंट मिस्टर ए से मिस्टर बी के पास गया, मिस्टर बी से मिस्टर सी के पास गया। अब आप पूछोगे कि मिस्टर सी को मिस्टर बी ने क्यों ट्रांसफर किया, क्योंकि मिस्टर सी को मिस्टर बी से टेन थाउजेंड रुपीज लेने थे, है ना। तो मिस्टर बी ने इसको बोला कि मेरे पास तो एक चेक है, ये चेक तुम लेते जाओ और दस हजार रुपये जाकर बैंक से ले लेना, तुम्हारा जो पैसा है वो मेरी तरफ से पे हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर ये जो इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफर हो रहा है एक पार्टी से दूसरे पार्टी के पास, ये जो ट्रांसफर की प्रक्रिया है ना, ये जो ये जो ट्रांसफर का प्रोसेस है, this is known as negotiation. इसी को किस नाम से जाना जाएगा, इसी को नेगोशिएशन के नाम से जाना जाता है, है ना। ये, जो ये ट्रांसफर हो रहा है ना एक पार्टी से दूसरे पार्टी के पास, इसको बोलते हैं नेगोशिएशन। और यहां पर ये जो इंस्ट्रूमेंट है ये कहलाएगा नेगोशिएटेड इंस्ट्रूमेंट। क्या कहलाएगा ये? ये कहलाएगा नेगोशिएटेड इंस्ट्रूमेंट। बहुत इजी है, बहुत आसान है। I hope आप सभी को समझ में आ गई होगी ये बात, है ना। नेगोशिएशन वर्ड का मतलब आप सभी को पता होना चाहिए कि क्या मतलब है। यहां पर नेगोशिएशन का मतलब बार्गेनिंग से बिल्कुल नहीं है, मोल भाव बिल्कुल नहीं है इसका मतलब। नेगोशिएशन का, नेगोशिएशन का मतलब है यहां पर ट्रांसफर करना। कोई भी जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है, जब एक पार्टी से दूसरे पार्टी के पास ट्रांसफर किया जाता है तो उसको बोलते हैं नेगोशिएट करना, है ना। I hope आप सभी को क्लियर हो गया होगा।
चलिए तो यहां पर आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कि और कौन-कौन से एक्ट हैं जहां पर जो एंडोर्समेंट है उसके बारे में हमें जानने को मिलेगा। एंडोर्समेंट के ऊपर हम दो सेशन लेकर आएंगे। यहां तो हम जो एंडोर्समेंट है वो क्या होता है, कितने टाइप के एंडोर्समेंट होते हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे, और एंडोर्समेंट का एक और सेशन लेकर आएंगे जिसमें हम यहां पर एंडोर्समेंट के ऊपर क्या-क्या कंडीशन लग सकती हैं, किस-किस की लाइबिलिटीज, क्या-क्या लाइबिलिटीज क्रिएट होती हैं, उनके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। क्योंकि उनके ऊपर है ना, वो जो कंडीशंस है ना, उसके ऊपर बहुत सारी केस स्टडीज एग्जाम में पूछी जाती हैं। जब आप JAIIB या डीबीएफ का एग्जाम देने जाते हैं तो वहां पर जो टू मार्क्स की केस स्टडीज आती हैं तो उसमें क्वेश्चन वहीं से बनता है। तो उसके बारे में हम एक जो सेशन है और करने वाले हैं एंडोर्समेंट के ऊपर, उसमें वो सारी कंडीशंस आपको डिफाइन कर देंगे। चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट आता है सेक्शन 15। सेक्शन 15 में क्या डिफाइन किया गया है? सेक्शन 15 में बताया गया है एंडोर्समेंट के बारे में। क्या डिफाइन किया, किया गया है? एंडोर्समेंट के बारे में डिफाइन किया गया है। क्या बोला गया है? व्हेन द मेकर और होल्डर, है ना, जैसे हम लास्ट एग्जांपल में है ना जो सेक्शन 14 था उसमें समझ रहे थे हम यहाँ पर कि जो मिस्टर बी है, है ना, एक जो चेक है, एक जो negotiable instrument है, वो मिस्टर ए ने किसके पास ट्रांसफर किया? मिस्टर बी के पास में, है ना, किसके पास ट्रांसफर किया? मिस्टर बी के पास। अब ये बताओ इस negotiable instrument का मेकर कौन है? तो मेकर तो हो जाएगा यहां पर कौन? मिस्टर ए, है ना, और बेनिफिशियरी कौन होगा? मिस्टर बी। तो ये जो इंस्ट्रूमेंट है मिस्टर ए से मिस्टर बी के पास चला गया और मिस्टर बी ने इसको ट्रांसफर कर दिया किसको? मिस्टर सी को, है ना। और कैसे ट्रांसफर किया? इस इंस्ट्रूमेंट के पीछे अपने सिग्नेचर किए, अपना नाम लिखा किसने? मिस्टर बी ने। तो ये क्या, क्या कहलाएगा? ये कहलाएगा एंडोर्समेंट, कि यहां पर मिस्टर बी ने मिस्टर सी को इस negotiable instrument का एंडोर्समेंट कर दिया। तो यहां पर when a maker or holder of a negotiable instrument sign the same otherwise than as such maker for the purpose of negotiation on the back or face thereof on a slip of paper annexed there thereto or so sign for the same purpose as a stamp paper intended to be completed as a negotiable instrument, he is said to be endorsee same and is called the endorser. चलो और डिटेल में समझते हैं इसको, क्या कहना चाह रहा है, क्या बताना चाह रहा है, एक एग्जांपल से इसको समझते हैं। ठीक है, कोई क्वेश्चन हो, कोई बात आ, समझ में ना आए, ठीक है, कोई डाउट हो तो मुझसे पूछते चलिएगा। स्वप्ना रानी का क्वेश्चन है, बिल्कुल, देखो स्वप्ना रानी, इसको समझते हैं हम क्या यहाँ पर इसका मतलब क्या है। देखो जब हम ब्रांच में काम कर रहे हैं, प्रैक्टिकली जो एंडोर्समेंट के जो केसेस हैं, ठीक है, वो पॉसिबल नहीं हो पाते, क्योंकि यहाँ पर हमें आइडेंटिफाई करना बहुत मुश्किल हो जाता है कि किसके किसको एंडोर्समेंट किया है। और इस तरह के बहुत सारे मामले देखने को मिले हैं कि जहां पर फ्रॉड के केस भी हमारे सामने आए हैं। तो प्रैक्टिकल केस में देखें तो प्रैक्टिकल केस में ये जो चीजें हैं कहें, कहें बहुत बहुत कम है, या हम जो एंडोर्समेंट की जो प्रक्रिया है उसको एक्सेप्ट करते ही नहीं। लेकिन अगर Negotiable Instrument Act 1881 में लॉ के अकॉर्डिंग हम देखते हैं, पढ़ते हैं, तो उसके हिसाब से सिस्टम में समझते चलेंगे कि ये क्या कहता है। क्योंकि चेक में तो यहाँ पर बहुत सारे फ्रॉड हुए थे जिसकी वजह से इन चीजों को स्टॉप किया गया है बैंक में, लेकिन बिल ऑफ एक्सचेंज की बात करें, प्रोमिसरी नोट की बात करें, तो वहां पर इन चीजों को हम समझते हैं। विकास भी हमारे साथ में जुड़ गए हैं, जनार्दन भी, आप सभी का वेलकम है। चलो आगे बढ़ते हैं, तो यहां पर समझते हैं कि क्या है। देखो मिस्टर ए ने, मिस्टर ए ने ये चेक ट्रांसफर किया किसको, मिस्टर बी को, और इस चेक के ऊपर सिग्नेचर किसके हैं, मिस्टर ए के। ये बात तो सभी को क्लियर है, ठीक है। पे में किसका नाम लिखा हुआ है, पे में नाम लिखा हुआ है मिस्टर बी का। तो इस इंस्ट्रूमेंट का अब होल्डर कौन हुआ, होल्डर है यहां पर मिस्टर बी, है ना। मिस्टर बी इस इंस्ट्रूमेंट का होल्डर है यहां पर। अब मिस्टर बी के पास में ये पावर है, है ना, उसके पास में ये राइट है कि वो चाहे तो किसी अदर पार्टी को इस इंस्ट्रूमेंट को ट्रांसफर कर सकता है, किसी और को दे सकता है, है ना। ये पावर है किसके पास में, मिस्टर बी के पास में। तो मिस्टर बी ने इस पावर का फायदा उठाया, इस राइट का फायदा उठाया, और यहां पर जो मिस्टर बी है, मिस्टर बी ने ये इंस्ट्रूमेंट पे में तो मिस्टर बी का नाम ही लिखा हुआ है, पे में किसका नाम लिखा हुआ है, मिस्टर बी का, लेकिन इस चेक के पीछे इसने क्या किया, यहां पर अपने सिग्नेचर कर दिए एज ए मिस्टर बी, और इसको ट्रांसफर कर दिया किसको, मिस्टर सी को, ठीक है। तो यहां पर अब यहां पर ये जो इंस्ट्रूमेंट है, मिस्टर सी जब बैंक में लेकर पहुंचेगा या उस पार्टी के पास लेकर पहुंचेगा, कौन सी पार्टी, जिसको हम बोलते हैं ड्रॉई, है ना। तो ड्रॉई यहां पर देख, देखता है कि इस इंस्ट्रूमेंट का तो क्या किया गया है, एंडोर्समेंट किया गया है। अब वो यहां पर देखेगा कि एंडोर्समेंट फुल है या ब्लैंक एंडोर्समेंट है। फुल एंडोर्समेंट क्या होता है, ब्लैंक एंडोर्समेंट क्या होता है, अभी समझेंगे, ठीक है। कि एंडोर्समेंट तो ब्लैंक है, ब्लैंक एंडोर्समेंट होने का मतलब क्या हुआ कि जो बी है, बी नाम की पार्टी ने ओनली अपने सिग्नेचर किए हैं इसके ऊपर, इसका पेमेंट किसको करना है इसके बारे में डिफाइन नहीं किया। बस मिस्टर बी ने बोला कि मैंने इस इंस्ट्रूमेंट को यहां पर, इस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को अपने पास से किसी अदर पार्टी के पास ट्रांसफर कर दिया, और ये अब हाथ में किसके हैं, मिस्टर सी के पास। तो जैसे ही मिस्टर सी यहां पर इसको बैंक में लेकर पहुंचेगा या उस पार्टी के ड्रॉई के पास लेकर पहुंचेगा, तो जिसके हाथ में भी ये इंस्ट्रूमेंट होगा, है ना, वही इसका मालिक बन जाएगा, वही इसका ऑनर होगा, वही इसका होल्डर होगा और उसी को पेमेंट कर दिया जाएगा, उसी को पेमेंट मिल जाएगा। This is known as endorsement. I hope इतनी बातें सभी को क्लियर हो गई होंगी। चलो अब एंडोर्समेंट कैसे किया जा सकता है? एंडोर्समेंट इस चेक के पीछे सिग्नेचर करके, सिग्नेचर किए जाएं इस चेक के ऊपर, है ना, इस चेक के ऊपर सिग्नेचर कर दिए जाएं इसके पीछे, या इस चेक के ऊपर सिग्नेचर कर, कर दिए जाएं और यहां पर जिस पार्टी को हम ट्रांसफर कर रहे हैं उसका नाम भी लिख दिया जाए, या इस इंस्ट्रूमेंट के साथ में अलग से एक स्टैम्प पेपर अटैच कर दिया जाए, है ना, अलग से एक पूरा स्टैम्प पेपर अटैच किया गया और उस पर पूरा डिटेल में कौन कौन सी पार्टी को इसको एंडोर्स किया जा रहा है पूरा डिफाइन कर दिया गया, है ना। या इस इंस्ट्रूमेंट के साथ में कोई अलग से पेपर, जिन्हें हम बोलते हैं एनेक्सचर, कोई एनेक्सचर भी अटैच किया जा सकता है, है ना, उसके थ्रू भी एंडोर्समेंट हो सकता है। अरविंद हमारे साथ में जुड़ गए हैं, विकास भी हमारे साथ में है। श्री ने negotiation and endorsement is same. देखो एक तरीके से अगर मैं कहूं, इनडायरेक्टली अगर मैं बोलूं, नेगोशिएशन और एंडोर्समेंट एक ही बात होती है, है ना, नेगोशिएशन और एंडोर्समेंट एक ही बात होती है, लेकिन अगर हम डायरेक्टली या टेक्निकल बेसिस पर देखते हैं तो इसमें एक छोटा सा डिफरेंस होता है। छोटा सा डिफरेंस क्या होता है कि जब हम एंडोर्समेंट की बात करते हैं तो एंडोर्समेंट में पार्टीज की अपनी अपनी लायबिलिटी, जो लायबिलिटीज हैं वो डिफाइन हो जाती हैं। लेकिन जब हम नेगोशिएशन की बात करते हैं तो हम पूरे एक्ट की बात कर रहे हैं, पूरे Negotiable Instrument Act की बात कर रहे हैं। जैसे ऐसे, ऐसे समझो कि endorsement is the part of negotiable instrument, है ना, जो एंडोर्समेंट है वो एक पार्ट है किसका, Negotiable Instrument Act 1881 का। लेकिन जो नेगोशिएशन है वो पूरे होल है, मतलब यहां पर पूरे नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को डिफाइन कर रहा है। जैसे समझो इसको यहां पर, जैसे मैं यहां पर लिखता हूं, ये मैंने बनाया, ये पूरा का पूरा जो एरिया है वो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है, जिसमें मैंने आपको बताया था बिल ऑफ एक्सचेंज आते हैं, है ना, चेक आते हैं और प्रोमिसरी नोट आते हैं। तो ये सारे के सारे क्या हैं, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट। तो यहां पर इस पूरे एरिया में नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है, पूरे होल को कवर कर रहा है। लेकिन जब मैं एंडोर्समेंट की बात करता हूं तो एंडोर्समेंट इसी के अंदर आता है, जो एंडोर्समेंट है वो इसी का पार्ट है। लेकिन अगर आप इनडायरेक्टली देखेंगे तो दोनों का मतलब सेम सा ही होता है, एक जैसा ही होता है। I hope आप सभी को क्लियर हो गया होगा। चलो, ब्लैंक एंडोर्समेंट, फुल एंडोर्समेंट क्या होता है बस अभी समझेंगे कि ये क्या है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगर हम सेक्शन 16 की बात करते हैं, सेक्शन 16 में डिफाइन किया गया है endorsement in blank and in full, है ना, कि ब्लैंक एंडोर्समेंट क्या होते हैं, फुल एंडोर्समेंट क्या होते हैं। चलो समझ लेते हैं इसको भी, क्या है ये। एक व्यक्ति है मिस्टर एक्स और एक व्यक्ति है मिस्टर वाई, है ना। मिस्टर एक्स को एक पेमेंट देनी है किसको? मिस्टर वाई को एक लाख रुपए की, है ना। कितने की पेमेंट देनी है, कितने का पेमेंट करना है? एक लाख रुपए का। तो यहां पर मिस्टर एक्स ने एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट बनाया, किसके नाम पर? मिस्टर वाई के नाम पर। किसके नाम पर? मिस्टर वाई के नाम पर, है ना। अब उसके बाद में यहां पर पे में लिखा मिस्टर वाई और इसके ऊपर सिग्नेचर हुआ किसके? मिस्टर एक्स के। अमाउंट कितना है? एक लाख रुपया, है ना। अब ये इंस्ट्रूमेंट किसके पास चला गया? मिस्टर वाई के पास। किसके पास गया? मिस्टर वाई के पास। अब इस इंस्ट्रूमेंट का पेमेंट कौन करेगा? ड्रॉई करेगा। कौन करेगा? ड्रॉई करेगा। या तो बैंक हो सकता है या कोई अदर पार्टी हो सकती है, है ना। अगर चेक के केस में देखेंगे तो ड्रॉई हमेशा कौन होगा? बैंक होगा। अब यहां पर मिस्टर वाई ने मिस्टर वाई को एक पेमेंट करनी है एक लाख रुपए की, किसको? मिस्टर जेड को। किसको करनी है? मिस्टर जेड को। तो मिस्टर वाई ने क्या किया, अब यहां पर मिस्टर वाई के पास में दो ऑप्शन अवेलेबल हैं कि ये यहां पर मिस्टर वाई जो है मिस्टर एक्स को इसका एंडोर्समेंट कर सकता है, यानी इसको ट्रांसफर कर सकता है, है ना। तो ये जो इंस्ट्रूमेंट है मिस्टर वाई के नाम से मिस्टर जेड के नाम पर आ सकता है। ये दो तरीके से हो सकता है, ब्लैंक एंडोर्समेंट भी हो सकता है और फुल एंडोर्समेंट भी हो सकता है। अगर मैं यहां बात करूं ब्लैंक एंडोर्समेंट की, ब्लैंक एंडोर्समेंट क्या होगा? अब ये बताओ, इस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट का जो फ्रंट साइड है, जो फ्रंट पेज है, वो कौन सा है? ये फ्रंट है। अब इस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट की बैक साइड बताऊं मुझे, क्या लिखा होगा बैक साइड पर? आप बोलोगे कि जो बैक साइड है इस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट की वो तो बिल्कुल ब्लैंक है, है ना, उसके ऊपर तो कुछ भी नहीं लिखा हुआ है, है ना, पीछे की साइड में। तो यहां पर जो मिस्टर वाई है, है ना, जिसके पास में नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट आया था मिस्टर एक्स से, तो इसने मिस्टर वाई ने क्या किया, मिस्टर वाई ने यहां पर, है ना, अपने सिग्नेचर किए और अपना नाम लिख दिया, है ना। मिस्टर वाई यहां पर इसने अपने एज ए सिग्नेचर कर दिए और इसको उठाकर दे दिया किसको? मिस्टर जेड को, है ना। किसको दे दिया? मिस्टर जेड को। तो यहां पर ये जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है अब मिस्टर वाई से मिस्टर जेड के पास आ गया, यानी इसका एंडोर्समेंट हो गया। तो ये किस तरह का एंडोर्समेंट है? This is known as blank endorsement. क्या कहलाएगा इसे? बोलेंगे ब्लैंक एंडोर्समेंट। लेकिन अगर हम बात करते हैं यहां पर मिस्टर वाई के पास में ये इंस्ट्रूमेंट था और ये ट्रांसफर कर रहा है किसको? मिस्टर जेड को, है ना। किसको ट्रांसफर कर रहा है? मिस्टर जेड को। ये इसकी फ्रंट साइड है जहां पर लिखा हुआ है पे में मिस्टर वाई, है ना, और यहाँ पर अमाउंट वन लाख रुपीस और सिग्नेचर है इसके ऊपर किसके? मिस्टर एक्स के, है ना। तो यहाँ पर ये इसकी बैक साइड है और बैक साइड के ऊपर यहाँ मिस्टर जेड, मिस्टर वाई ने क्या किया, मिस्टर वाई ने इसके ऊपर सिग्नेचर किए और इसके ऊपर लिखा पे टू मिस्टर जेड, है ना, किसको पेमेंट किसको करना है, मिस्टर जेड को करना है। यानी यहां पर मिस्टर वाई ने अगर डिफाइन कर दिया कि पेमेंट किसको करना है और इसके ऊपर अपने सिग्नेचर भी कर दिए, तो this endorsement is known as full endorsement. इसको किस नाम से जाना जाएगा, फुल एंडोर्समेंट के नाम से जाना जाएगा। I hope इतनी बातें सभी को क्लियर हो गई होंगी। चलो बढ़ते हैं आगे। कोई क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट करके जल्दी से बताते चलिएगा कि सर ये बात हमें समझ में नहीं आ रही, ये हमें दोबारा से समझा दो या इसको और इजी करके आसान करके समझा दीजिए, ठीक है। तो मैं वो भी करते चलूंगा। अगर आपको क्लियर हो गया है तो यहाँ पर मुझे कमेंट में बताते चलिए कि हमें जो बातें हैं वो समझ में आ गई है, तो, तो आप यहाँ पर यस भी लिख सकते हैं। चलो बढ़ते हैं आगे। उसके बाद में नेक्स्ट आता है स्पेशल और फुल एंडोर्समेंट, है ना, जिसके बारे में हम बात कर रहे थे। अगर चेक की बैक साइड पर, है ना, जो पार्टी है उसने साइन कर दिए और यहां पर डिफाइन कर दिया किसको, पे टू मिस्टर जेड, है ना, जहां पर किसको पे करना है, ठीक है, और सिग्नेचर भी किए गए हैं, तो ये कहलाता है फुल एंडोर्समेंट। चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है कंडीशनल एंडोर्समेंट। अब आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट चीजें स्टार्ट हो गई हैं जहां से अंदर से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, है ना, तो ये आपको समझना है। अगर मैं बात करूं यहां पर कंडीशनल एंडोर्समेंट की, अगर मैं यहां पर कंडीशनल एंडोर्समेंट की बात करता हूं तो कंडीशनल एंडोर्समेंट में क्या होगा, क्या कहा गया है, the endorser puts some condition along with endorsement, है ना। यहां पर जब एंडोर्सर इसको ट्रांसफर कर रहा है किसको, एंडोर्सी को, है ना, तो वो क्या करता है, इसके साथ में कुछ कंडीशंस लगा देता है। क्या, किस तरह की कंडीशंस लगा दे, लगा सकता है, तो आइए उसको समझ लेते हैं। जैसे यहां पर बात करते हैं कि एक व्यक्ति है मिस्टर ए, और यहां पर इन्होंने एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट बनाया मिस्टर ए ने, और इन्होंने बोला, इन्होंने यहां पर क्या लिखा, इन्होंने इसके साथ में, इस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट के साथ में कंडीशन लगा दी। क्या कंडीशन लगाई मिस्टर ए ने, है ना, ये जो है किसके नाम पर बन रहा है, आ, मिस जीरा के नाम पर, है ना, यही एग्जांपल उठा लेते हैं हम। तो यहां पर मिस्टर ए ने इस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में क्या कंडीशन लगाई, इसने बोला कि जो जिसके नाम पर जा रहा है ये क्या, किसके नाम पर, मिस जीरा के नाम पर, जायरा के नाम पर जा रहा है। मिस जायरा को ये जो पेमेंट है, इस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट का जो बेनिफिट है, इसका फायदा है, वो कब मिलना चाहिए, है ना, इसका पैसा इसको कब मिलना चाहिए, जब इसकी एज 21 इयर्स हो जाए। यानी इस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में जो मिस्टर ए है उसने कंडीशन लगा दी। क्या कंडीशन लगाई कि जब मिस्टर जायरा की जो एज है उसकी उम्र 21 साल हो जाएगी, 21 इयर्स हो जाएगी, तभी इसको इसका पेमेंट मिलना चाहिए, इससे पहले इसको इसका पेमेंट नहीं मिलना चाहिए।
क्या जब मिस्टर जायरा की एज 21 इयर्स से पहले क्या वो इसका पेमेंट ले सकती है? बिल्कुल नहीं ले सकती। क्यों? क्योंकि इसके साथ में क्या लगी हुई है, कंडीशंस लगी हुई है। जब इस तरह की कंडीशंस किसी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में पुट कर दी जाती हैं तब वो कहलाता है, है ना, जब इस तरह के ट्रांसफर किए जाते हैं तो इस तरह के जो एंडोर्समेंट है that is known as conditional endorsement. क्या कहलाते हैं इनको? कंडीशनल एंडोर्समेंट के नाम से जाना जाता है। चलिए बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट आता है रिस्ट्रिक्टिव एंडोर्समेंट, है ना। नेक्स्ट कौन, नेक्स्ट कौन सा है? Restrictive endorsement. Restrictive endorsement क्या होता है, आइए इसके समझ, इसको भी समझ लेते हैं। When the endorser restricts further negotiation of instrument। जैसे समझ लेते हैं, यहां पर एक व्यक्ति है जो मिस्टर ए है। मिस्टर ए ने एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट दिया किसको? मिस्टर बी को, है ना। ये जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है किसके, किसके पास आ गया? बी के पास में। तो इसका मेकर कौन हुआ? मेकर है इसका ए, ठीक है। अब जब ये नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट आ गया किसके पास में? मिस्टर बी के पास, तो पे में किसका नाम लिखा हुआ है? पे में नाम लिखा हुआ है बी का। साइन किसके हैं? मिस्टर ए के, ठीक है। अमाउंट मान लेते हैं टेन थाउजेंड रुपीज है यहाँ पर, और, और जो कंडीशन है वो लिखी रहेगी, ठीक है। तो इस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में, इस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में यहाँ पर, यहाँ पर मिस्टर ए ने तो मिस्टर बी को नॉर्मल तरीके से ये ट्रांसफर किया था, लेकिन मिस्टर बी ने जब इसको मिस्टर डी के नाम पर ट्रांसफर कर रहा है, जब क्या कर रहा है, यहां पर जो बी है मिस्टर डी के नाम पर ट्रांसफर कर रहा है, तो इसने बड़ी चालाकी कर दी। इसमें क्या चालाकी की, ये जो इसने अपने पहले तो सिग्नेचर कर दिया, साइन करने के बाद इसने लिखा pay to mister D only, है ना। मिस्टर बी ने क्या किया कि यहां पर सिग्नेचर किए और सिग्नेचर करने के बाद में इसके ऊपर लिख, लिख दिया pay to mister D only. अब इसका पेमेंट किसको मिलेगा? ओनली मिस्टर डी को ही मिलेगा। अब इस कंडीशन में क्या होता है, जो मिस्टर डी है उसके पास ये अब राइट नहीं है, अधिकार नहीं है कि वो फर्दर किसी और पार्टी को इसको ट्रांसफर कर दे, है ना। यहां पर मिस्टर डी के पास में वो राइट खत्म हो जाते हैं कि वो फर्दर और किसी के पास इसको ट्रांसफर नहीं कर सकता। अगर मिस्टर जी डी चाहे कि मैं इसको मिस्टर ई के नाम पर ट्रांसफर कर दूं, तो अब यहां पर मिस्टर डी ऐसा नहीं कर सकता, क्योंकि मिस्टर बी ने उसमें क्या किया, उसको रिस्ट्रिक्ट कर दिया फर्दर नेगोशिएशन के लिए या फर्दर एंडोर्समेंट के लिए। अब ये इसको आगे किसी और के नाम पर ट्रांसफर नहीं कर पाएगा। तो ऐसे एंडोर्समेंट को रिस्ट्रिक्टिव एंडोर्समेंट के नाम से जाना जाता है, है ना। एग्जाम्पल भी मैंने लिखा है, ठीक है। इसके आप अपने, अपने नोटबुक में नोट्स बना लीजिएगा, बहुत काम आएंगे आपको, है ना। किसी बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को ज्वाइन करने से पहले भी और ज्वाइन करने के बाद भी ये सभी चीजें आपको बहुत काम आने वाली हैं। तो इनको आप हमेशा के लिए नोट्स बना के रख लीजिए, रख लीजिए, ये आपको बहुत काम आएंगे। चलो बढ़ते हैं आगे, है ना। एग्जाम्पल मैंने लिख दिया है यहाँ पर, pay to mister Kuber only, इस तरह के एग्जाम्पल आप भी कोई सेट कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे।
उसके बाद में नेक्स्ट आता है पार्शियल एंडोर्समेंट। किसकी बात कर रहे हैं हम यहाँ पर? पार्शियल एंडोर्समेंट की बात कर रहे हैं। पार्शियल एंडोर्समेंट में क्या होगा, आइए इसके बारे में समझ लेते हैं। पार्शियल एंडोर्समेंट में क्या होता है। In case part payment of bill has been made and a note to that effect has been given in the instrument, it can be endorsed only for the balance unpaid amount. Otherwise, a negotiable instrument can be endorsed for full amount and not for partial amount. Shri ने जो कंडीशनल एंडोर्समेंट है उसका सेक्शन भी हम डिफाइन करेंगे, ठीक है। तो चलिए पहले इसको जान लेते हैं पार्शियल एंडोर्समेंट क्या होता है। इन केस ऑफ इन अगर हम बात करते हैं यहाँ पर पार्शियल एंडोर्समेंट क्या होते हैं, आइए इसको समझ लेते हैं। देखो यहां पर जैसे मान लेते हैं ये है यहां पर मिस्टर एक्स और ये है यहां पर मिस्टर वाई, है ना, ये मिस्टर वाई। अब मिस्टर वाई ने मिस्टर एक्स को माल बेच दिया दो लाख रुपए का। कितने का माल बेचा? दो लाख रुपए का, ठीक है। और ये जो माल है वो उधारी पर बेचा है, है ना, ये माल जो है उधारी पर बेचा है मिस्टर वाई ने, किसको? मिस्टर एक्स को। अब उसके बाद में यहां पर फाइव डेज बीते, टेन डेज बीते, फिफ्टीन डेज बीते, पंद्रह दिन के बाद मिस्टर वाई पहुंचा किसके पास में? मिस्टर एक्स के पास में, कि मैंने तुम्हें कुछ माल दिया था, गुड्स दिए थे, कितने के? दो लाख रुपए के। कितने के दिए थे? दो लाख रुपए का मैंने आपको माल दिया था, लेकिन मुझे अभी तक वो दो लाख रुपए नहीं मिला। तो मिस्टर एक्स बोला हाँ मुझे दो लाख रुपए का तो पेमेंट आपको करना था। तो मिस्टर एक्स बोला कि मेरे पास में अभी दो लाख रुपए तो नहीं है, है ना, तुम ऐसा करो अभी एक लाख रुपए ले जाओ। अभी आप क्या क्या अभी क्या कीजिए, एक लाख रुपए ले जाइए, है ना, और उसके बाद में जो बचा हुआ एक लाख रुपए है मैं आपको एक महीने के बाद ट्रांसफर कर दूंगा। ये बात किसने बोली? मिस्टर एक्स ने मिस्टर वाई को। तो अब मिस्टर वाई ने बोला कि चलो एक लाख रुपए मिल रहा है ये तो अच्छी बात है, लेकिन जो बचा हुआ एक लाख रुपए है फिर इसके पीछे पीछे चक्कर लगाने होंगे, है ना, फिर मुझे इसके पीछे पीछे आना पड़ेगा और यहाँ पर अपने पैसे मांगने पड़ेंगे, और तीस दिन बाद पैसे मिले, थर्टी डेज के बाद पैसे मिले, ऐसा जरूरी भी नहीं है कि ये दे पाएगा, है ना। तो यहाँ पर मिस्टर वाई ने क्या किया, बड़ी चालाकी से इसने इसने क्या किया, इसने बोला कि ठीक है तुम मुझे ये एक लाख रुपए तो कैश में अभी दे दो, लेकिन जो बचा हुआ एक लाख रुपए ना, है ना, जो एक लाख रुपए है तुम उसका क्या कीजिए, एक मुझे ये बात राइटिंग में दे दीजिए, है ना, ये बात आप मुझे रिटर्न में लिख कर दे दीजिए, ठीक है। और यहाँ पर मिस्टर एक्स ने क्या किया, रिटर्न में उसको लिख कर दिया कि I will pay rupees one lakh to mister Y on the maturity of thirty days, है ना, और इसके ऊपर सिग्नेचर कर दिए। सिग्नेचर करने के बाद में, सिग्नेचर करने के बाद में इसको ट्रांसफर कर दिया किसको, मिस्टर वाई को।
है ना। अब ये बताओ टोटल पेमेंट कितना था? दो लाख रुपए का। टोटल पेमेंट कितना था? दो लाख रुपए का, जिसमें से उसने तुरंत पेमेंट कर दिया कितने का? एक लाख रुपए का। एक लाख रुपए का पेमेंट कर दिया, ठीक है। बचा हुआ पेमेंट कितना है? एक लाख रुपए। क्या इस एक लाख रुपए के लिए कोई नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट बन सकता है? तो आंसर होगा यस, इस एक लाख रुपए के लिए नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट बन सकता है। ये कंडीशन पार्शियल एंडोर्समेंट में डिफाइन की गई। क्या बोला गया है? In case part payment of bill has been made, अगर पार्ट पेमेंट हो गई है बिल की, एक लाख रुपए का पेमेंट हो गया है ना, and a note to be, uh, that effect has been given in the instrument, it can be endorsed only for the balance unpaid amount. जो बचा हुआ अनपेड अमाउंट है एक लाख रुपए का, उसके लिए नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट बन सकता है, है ना। लेकिन इसके साथ में कंडीशन भी है क्या? Otherwise a negotiable instrument can be endorse for full amount and not for a partial amount. Otherwise जो यहां पर एंडोर्समेंट होता है, एंडोर्समेंट होता है वो फुल अमाउंट के लिए होता है, ना कि पार्शियल अमाउंट के लिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि ये दो लाख रुपए हैं, दो लाख रुपए में से मिस्टर एक्स ने बोला कि मेरे पास तो अभी तो कुछ नहीं है, मैं ऐसा करता हूं एक लाख रुपए का आपको एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट देता हूं और एक लाख रुपए के बारे में हम बाद में सोचेंगे, बाद में देखेंगे, ऐसा नहीं कर सकता, है ना। यहां पर एक लाख रुपए किसने पार्ट पेमेंट कर दी तुरंत, और इसके बारे में इस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में भी डिफाइन करना होगा, यहां बताना होगा कि एक लाख रुपए का पार्ट पेमेंट हो गया है और बचे हुए एक लाख रुपए का ये नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है। तो इस तरह की जो चीजें जब डिफाइन होती हैं that is known as partial endorsement. कहां कवर होती है? ये पार्शियल एंडोर्समेंट में कवर होती है। चलो कोई क्वेश्चन है तो पूछते चलिएगा, ठीक है। अगर आपको बातें समझ में आ रही हैं, ठीक है, तो सेशन को लाइक करते चलिएगा, जिससे मुझे पता चल, चलता रहे कि आपको जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है इजी वे में मिल रही है, आपको डिलीवर की जा रही है। चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है सेंस रिकर्स एंडोर्समेंट, है ना। नेक्स्ट जो एंडोर्समेंट है वो कौन सा है? Sense recourse endorsement. Sense recourse endorsement क्या होता है? The endorser excludes his liability and in case of dishonor endorser will not liable for the payment, है ना। वेरी इंपॉर्टेंट है सेंस रिकर्स एंडोर्समेंट। कई बार क्वेश्चन इसमें से पूछा जा चुका है और एग्जामिनर का पेट क्वेश्चन होता है इसमें सेंस रिकर्स एंडोर्समेंट में। आइए इसको भी एक एग्जांपल से समझते हैं कि सेंस रिकर्स एंडोर्समेंट क्या होता है। देखो, एक जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है वो बनाया किसने? मिस्टर ए ने, और मिस्टर ए ने ट्रांसफर कर दिया किसको? मिस्टर बी को। मिस्टर बी ने इसको ट्रांसफर कर दिया किसको? मिस्टर सी को। मिस्टर सी ने ट्रांसफर कर दिया इसको किसको? मिस्टर डी को, है ना। किसको मिला? मिस्टर डी के पास आ गया।
जब मिस्टर सी ने मिस्टर सी ने मिस्टर डी को ट्रांसफर किया इस एंडोर्समेंट को, तो यहां पर मिस्टर सी ने चालाकी की इसमें, और इसने इस इंस्ट्रूमेंट के पीछे, इस इंस्ट्रूमेंट के पीछे यहां पर एक स्टेटमेंट मेंशन कर दिया कि अगर ये इंस्ट्रूमेंट जो मैं आपको ट्रांसफर कर रहा हूं, ये जो इंस्ट्रूमेंट में है मैं आपको ट्रांसफर कर रहा हूं, यहां से यहां पर ट्रांसफर हो रहा है, अगर ये डिसऑनर होता है, क्या होता है, डिसऑनर होता है। डिसऑनर होने का मतलब क्या हुआ कि जब इसने मिस्टर डी इसको ड्रॉई के पास लेकर जाएगा और ड्रॉई यहां पर पेमेंट देने से मना कर देता है, है ना, मिस्टर डी को पैसा नहीं मिलता और ड्रॉई पेमेंट करने से मना कर देता है, तो उस केस में, उस केस में या ड्रॉई के, ड्रॉई के पास जब ये गया, ठीक है, तो यहां पर मिस्टर ए के अकाउंट में उतना पैसा था ही नहीं, इनसफिशिएंट बैलेंस था उसमें, है ना, तो इस केस में क्या हो गया, डिसऑनर हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर वो मिस्टर एक्स के अगेंस्ट तो, मिस्टर सी के अगेंस्ट तो केस नहीं कर पाएगा, लेकिन मिस्टर बी और मिस्टर ए के अगेंस्ट में कोर्ट में केस दायर कर सकता है, क्योंकि मिस्टर सी ने तो जब इसको ट्रांसफर कर रहा था, जब इसका एंडोर्समेंट कर रहा था, उसने पहले ही कंडीशन लगा दी थी कि अगर इसका डिसऑनर होता है, ड्रॉई से पैसा नहीं मिलता, तो उस केस में इसमें मेरी कोई लायबिलिटी नहीं होगी। क्लियर है? चलो बढ़ते हैं आगे। अगर हम रिस्ट्रिक्टिव एंडोर्समेंट की बात करते हैं तो जो रिस्ट्रिक्टिव एंडोर्समेंट है वो फुल एंडोर्समेंट का पार्ट हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, ठीक है, ब्लैंक एंडोर्समेंट भी हो सकता है। जो देखो फुल एंडोर्समेंट और ब्लैंक एंडोर्समेंट में समझना यहां पर, जब एंडोर्सर एंडोर्सी को ट्रांसफर कर रहा है नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट, अगर एंडोर्सर ने सिर्फ अपने सिग्नेचर किए और सिग्नेचर करके इसको ट्रांसफर कर दिया, तो ये हो जाएगा नेगोशिएशन बाय डिलीवरी, है ना। ये एक तरीके से बियरर इंस्ट्रूमेंट की तरह काम करेगा, जैसे बियरर चेक होता है कि जिसके हाथ में चला जाएगा वही उसका मालिक होगा। लेकिन अगर मैं फुल एंडोर्समेंट की बात करूं तो फुल एंडोर्समेंट को आप सेट कर सकते हैं जैसे ऑर्डर चेक होते हैं, मतलब जिसके नाम पर है उसी को पेमेंट मिलेगा। तो फुल एंडोर्समेंट में क्या करता है, एंडोर्सर यहां पर उसके ऊपर सिग्नेचर तो करता ही है, साथ में यह भी बताता है कि इसका पैसा किसको मिलना चाहिए, है ना। अगर उसने लिखा पे टू मिस्टर बी या पे टू मिस्टर सी या पे टू मिस्टर डी, जिसका नाम मेंशन करेगा उसी को उसका पैसा मिलेगा, उसी को पेमेंट दिया जाएगा। This is known as full endorsement. देखो यहां पर श्री ने जब किसी पार्टी से हमें पैसा लेना होता है ना, तो कई बार ऐसी कंडीशंस आती हैं जो मिल जाए वही अच्छा है, है ना। कई बार ऐसा होता है जो मिल जाए वही अच्छा है, लेकिन ऐसा नहीं है मिस्टर डी के पास में राइट खत्म हो जाते हैं, ऐसा नहीं है। वो सी के अगेंस्ट में तो केस नहीं कर सकता, लेकिन एक्चुअल में पेमेंट कहां से होनी है? पेमेंट तो मिस्टर ए के अकाउंट से होनी है ना, ये तो बीच में एज ए इंटरमीडिएरी के तौर पर काम कर रहे हैं, है ना। तो यहां पर मिस्टर डी मिस्टर बी के अगेंस्ट में केस दायर कर सकता है और मिस्टर ए के अगेंस्ट में केस दायर कर सकता है, लेकिन सी के अगेंस्ट में नहीं कर पाता। आ, विकास, आपको क्या पूछना है, क्या चीज मैं दोबारा से बताऊं, मुझे जल्दी से कमेंट करके बताइए। देखो यहां पर वीरू, अगर हम आ, बात करते हैं, सी सी ने चीट नहीं किया है ना, सी के अकाउंट से थोड़े पैसा जा रहा है भाई, सी तो एज ए इंटरमीडिएरी है। मेरे पास में कोई आ, कोई भी चेक आया और मैंने ये चेक किसी और पार्टी को दे दिया और उस पार्टी ने चेक किसी और पार्टी को दे दिया, उसने किसी और को दे दिया, तो फाइनली तो जो पेमेंट है किसके अकाउंट से जाना है? पेमेंट तो यहां पर जिस पार्टी ने वो चेक अपने पासबुक से काट के दिया था, उससे चेकबुक से दिया था, है ना, इशू किया था, उसी पार्टी को तो पेमेंट करना है। लेकिन बीच वाली जो पार्टीज हैं वो भी इक्वली लाइबल हो जाती हैं, है ना। असल में तो वो लाइबल होना चाहिए जिसके अकाउंट से पैसा कटना था, पैसा तो उसके अकाउंट में नहीं मिला, लेकिन बीच वाली पार्टीज भी सेम वहां पर इंगेज हो जाती है उस केस में। लेकिन एक ऐसी कंडीशन सेंस रिकर्स एंडोर्समेंट में ही होती है जिसमें से कोई बीच वाली पार्टी अगर इस तरह की जो चीजें मेंशन कर देती है तो वो अपने आप को उस लाइबिलिटी से हटा लेती है, है ना। इसको चीटिंग नहीं बोलेंगे, ये तो किसका है, किसका पार्ट है, लॉ का पार्ट है, ठीक है। तो ऐसा कर सकते हैं, ये तो लॉ है ना, जो हमारे नियम कानून है, लॉ है, वो ये बात अलाउ कर रहा है, तो इसमें चीटिंग वाली तो कोई बात आ, आ, नहीं होगी। चलो बढ़ते हैं आगे। अच्छा, सी की रिस्पॉन्सिबिलिटी पूछ रहे हैं ना विकास। देखो आ, मैं आ, आज जब आप एज ए बैंकर के तौर पर काम कर रहे हैं, किसी ब्रांच में काम कर रहे हैं, तो उसी के हिसाब से इसको समझते हैं। चलो, जैसे ये व्यक्ति है एक मिस्टर ए, कौन है? Mister A. मिस्टर ए का एक बैंक अकाउंट है, बैंक अकाउंट है, मान लेते हैं एक्स वाई जेड बैंक में। कहां पर है? एक्स वाई जेड बैंक में बैंक अकाउंट है। और जो यहां पर मिस्टर ए है उसके पास क्या है? एक चेकबुक है। क्या है उसके पास? चेकबुक है, ठीक है। तो मिस्टर ए ने एक चेक दिया किसको? एक चेक दिया काटकर किसको? मिस्टर बी को। तो पे में किसका नाम लिखा है जल्दी से बताओ? मिस्टर बी का। मान लेते हैं दस हजार रुपए का। तो यहां पर यहां पर इस चेक का जो पेमेंट है, इस चेक का जो पेमेंट है वो किसके अकाउंट से डेबिट होगा, किसके अकाउंट से पैसा जाएगा? तो आप बोलोगे मिस्टर ए के अकाउंट से, है ना। तो ये इंस्ट्रूमेंट आया किसके पास? बी के पास।
अब बी को एक पेमेंट करनी थी किसको, मिस्टर सी को, वो भी दस हजार रुपए की पेमेंट थी। तो इसने इसने बी ने क्या किया, बी ने ये जो चेक है ये ट्रांसफर कर दिया किसके पास, सी के पास। इसने बोला कि मुझे आपके वो जो दस हजार रुपए देने थे ना, टेन थाउजेंड रुपीज, आप ऐसा करो ये चेक रख लो, मैं इसको तुम्हारे नाम पे ट्रांसफर कर रहा हूं, है ना, और इसका पेमेंट ले लेना। तो ये मिस्टर सी से पैसा नहीं वसूल पाएगा। अब मिस्टर डी है वो पैसा वसूल सकता है किससे, किससे रिकवरी कर सकता है, मिस्टर बी से और मिस्टर ए से। एक्चुअल में तो जो पूरी की पूरी जो लायबिलिटी है वो किसकी है, ए की है ना, लेकिन जो बी है, बी भी यहां पर इंगेज हो जाता है अकॉर्डिंग टू लॉ, लॉ के हिसाब से ये भी इसमें लाइबल हो जाएगा। तो यहां पर जो मिस्टर डी है उसके पास में ये अधिकार है, ये राइट है कि अगर चेक डिसऑनर होता है तो उस केस में ये मिस्टर बी और मिस्टर ए दोनों पार्टी के अगेंस्ट में सू कर सकता है, यानी केस दायर कर सकता है कोर्ट में, है ना। मिस्टर सी भी इसमें इंगेज हो जाता अगर वो यहां पर सेंस रिकर्स वाली कंडीशन इसमें पुट ना करता, तब इसके अगेंस्ट में केस हो सकता था। लेकिन इसने सेंस रिकर्स एंडोर्समेंट की कंडीशन इसमें पुट कर दी, तो इसलिए ये पार्टी रिलीज हो जाएगी। क्लियर है? चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है फैकल्टेटिव एंडोर्समेंट। जो नेक्स्ट एंडोर्समेंट है वो कौन सा है? Next is facultative endorsement. Facultative endorsement क्या होता है, आइए इसको समझ लेते हैं। When the when the endorser gives up of some his rights under the negotiable instrument, है ना। जब यहां पर एंडोर्सर, एंडोर्सर कौन होता है? जब वो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को अपने पास से किसी दूसरे पार्टी के पास ट्रांसफर कर रहा है, है ना, जिस पार्टी के पास ट्रांसफर कर रहा है वो कहलाएगा एंडोर्सी, और जिस पार्टी के पास से ये ट्रांसफर होकर जा रहा है ये पार्टी कहलाएगी एंडोर्सर, है ना। तो क्या बोला गया है कि जब एंडोर्सर, जब एंडोर्सर यहां पर अपने कुछ अधिकार, है ना, गिव अप कर देता है, है ना, अपने कुछ अधिकार हटा लेता है, है ना, जब यहां पर किसी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में इस तरह की कंडीशन पुट करता है तो इसे बोलते हैं फैकल्टेटिव एंडोर्समेंट। क्या बोलते हैं इसको? फैकल्टेटिव एंडोर्समेंट के नाम से जाना जाता है। आइए इसको सिंपल भाषा में, आसान भाषा में समझते हैं कि फैकल्टेटिव एंडोर्समेंट क्या होता है। देखो यहां पर जैसे मान लेते हैं ये है मिस्टर एक्स, ये है यहां पर मिस्टर वाई और ये है यहां पर मिस्टर जेड, है ना, तीन पार्टी है। इस पार्टी ने एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट बनाकर दिया किसके नाम पर? मिस्टर वाई के नाम पर। किसके नाम पर? मिस्टर वाई के नाम पर, ठीक है। अब मिस्टर वाई ने इसको, है ना, इसको एंडोर्समेंट कर दिया किसके नाम पर? मिस्टर जेड के नाम पर, है ना। इसके बैक साइड में इसने अपने साइन की है और लिखा पे टू मिस्टर जेड, ये लिख दिया। तो किसके नाम पर आ गया? मिस्टर जेड के नाम पर।
ठीक है, तो यहां पर, यहां पर जब मिस्टर वाई ने, मिस्टर वाई ने मिस्टर जेड को ये नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफर किया था, है ना, इसके पास से यहां गया, यहां से यहां गया, तो यहां पर मिस्टर वाई ने, है ना, मिस्टर जेड को ये नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफर करते हुए बोला, ये बोला कि अगर ये जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है, अगर ये नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट डिसऑनर होता है, है ना, डिसऑनर होने का मतलब क्या है, बाउंस हो, जैसे चेक बाउंस हो जाते हैं, चेक बाउंस होने का मतलब क्या हुआ, अकाउंट में इनसफिशिएंट बैलेंस है, सफिशिएंट बैलेंस नहीं है, है ना। तो उस केस में अगर ये, ये जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है डिसऑनर होता है, है ना, डिसऑनर होने पर में केस दायर करने से पहले क्या करती है वो पार्टी, क्या भेजती है, नोटिस भेजती है। क्या सेंड करती है, नोटिस सेंड करती है। तो पहले ये जो मिस्टर जेड है वो मिस्टर वाई को नोटिस, नोटिस देगा, ठीक है। तब जब नोटिस का ये मिस्टर वाई रिप्लाई नहीं करेगा या मिस्टर वाई का जो पैसा उसको देना था वो पे, पेमेंट नहीं कर, कर पाता उस टाइम पर, ठीक है, तो उस केस में, उस केस में फिर यहां पर मिस्टर जेड के पास राइट आता है कि वो यहां पर केस, यहां पर जो मिस्टर वाई के केस में कोर्ट में केस दायर कर सकता है, है ना। इतना तो क्लियर है सभी को, ठीक है। तो यहां पर इस फैकल्टेटिव एंडोर्समेंट में क्या होता है, फैकल्टेटिव एंडोर्समेंट ये बोलता है कि जो मिस्टर वाई है उसने अपने कुछ जो राइट है वो गिव अप कर दिए। कौन से राइट, इसने मिस्टर जेड को बोला है कि अगर जो चेक डिसऑनर होता है तो आपको मुझे नोटिस सेंड करने की जरूरत नहीं है। अगर ये, अगर ये जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है डिसऑनर होता है, आप डायरेक्टली मेरे अगेंस्ट में सू कर सकते हैं, कोर्ट में केस फाइल कर सकते हैं, है ना। जब किसी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में इस तरह की कंडीशन अप्लाई होती है तो उसे बोलते हैं फैकल्टेटिव एंडोर्समेंट। आई होप सभी को क्लियर हो गया होगा। हाँ, भार्गव, अगर आप JAIIB और CAIIB दोनों एग्जाम पास करते हैं एज ए प्रोबेशनरी ऑफिसर की पोस्ट पर, तो आपको JAIIB पास करने पर एक इंक्रीमेंट मिलेगा और CAIIB पास करने पर भी एक इंक्रीमेंट मिलेगा। अगर मैं टोटल बेनिफिट की बात करता हूं, है ना, अगर आप इनिशियल बेसिस पर ही इसको पास कर लेते हैं JAIIB और CAIIB के एग्जाम को, तो आपके रिटायरमेंट तक, अब से स्टार्ट होकर आपके रिटायरमेंट तक लगभग आपको 18 टू 20 लाख रुपीस का एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेगा JAIIB और CAIIB का एग्जाम पास करने पर। चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है सेक्शन 17। सेक्शन 17 किसके बारे में बताता है? एम्बिगुअस इंस्ट्रूमेंट के बारे में। किसके बारे में बताता है? Ambiguous instrument. एम्बिगुअस इंस्ट्रूमेंट क्या होते हैं? एम्बिगुअस इंस्ट्रूमेंट का मतलब होता है कि कोई प्रोमिसरी नोट या बिल ऑफ एक्सचेंज, बिल ऑफ एक्सचेंज, ठीक है। अगर उसको as a promissory note consider किया गया है तो उसको प्रोमिसरी नोट ही माना जाएगा, अगर उसको as a bill of exchange consider किया है तो बिल ऑफ एक्सचेंज ही माना जाएगा, ठीक है। बाद में आप इसको चेंज नहीं कर सकते। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर समझते हैं, आप किसी कॉलेज में पढ़ते हैं, है ना, मान लेते हैं आप एक्स वाई जेड नाम के एक कॉलेज में पढ़ते हैं और इस कॉलेज में आपको फी पे करनी है, है ना, क्या करनी है, फी पे करनी है। और आपका कॉलेज बोल रहा है आपको कि आपको इसका पेमेंट किस में करना है, डीडी में ही पेमेंट करना है, डिमांड ड्राफ्ट में ही हम पेमेंट देंगे, ठीक है। मान लेते हैं ये जो एक्स वाई जेड कॉलेज है ये दिल्ली में है, ठीक है, और आप रहने वाले हैं कहाँ का, मुंबई के रहने वाले हैं, है ना, आप रेसिडेंट कहाँ के हैं, मुंबई के हैं। तो आप मुंबई में ही एक एबीसी बैंक है, एबीसी बैंक की ब्रांच से आपने एक डिमांड ड्राफ्ट बनवाया, किसके नाम पर, एक्स वाई जेड कॉलेज के नाम पर, जो पेबल होगा कहां पर, दिल्ली में, है ना। इसका पेमेंट कौन करेगा, एबीसी बैंक ही पेमेंट करेगा दिल्ली में, दोनों पार्टी सेम है, ठीक है। तो यहां पर, यहां पर ये मुझे ये बताइए कि जो डिमांड ड्राफ्ट बनाने वाले जो पार्टी है और उसका पेमेंट करने वाली जो पार्टी है वो दोनों अलग अलग हैं, सेम है? तो आप बोलेंगे दोनों पार्टी सेम है, ठीक है। और उसके बाद में बेनिफिशियरी कौन है, एक्स वाई जेड कॉलेज है। तो जब इसमें दो पार्टी है तो क्या इसको हम प्रोमिसरी नोट मान सकते हैं? तो बिल्कुल हाँ, इसको as a promissory note consider कर सकते हैं, है ना। तो अगर इसको as a promissory note consider किया गया है तो प्रोमिसरी नोट ही कंसीडर करेंगे। लेकिन आप ये भी बोले, कह रहे हैं यहां पर कि जब हम इस डीडी की बात कर रहे हैं, डिमांड ड्राफ्ट की बात कर रहे हैं, तो इसमें हमें यहां पर एक जो पार्टी है वो दिखाई दे रही है एक्स वाई जेड कॉलेज जो बेनिफिशियरी है, लेकिन जो एबीसी बैंक है वो तो मुंबई में है, और जो यहां पर जो दूसरी जो ब्रांच है एबीसी बैंक की वो दिल्ली में है। तो इसमें तो तीन पार्टी हुई, आपने बोला इसमें तीन पार्टी है, हम तो इसको बिल ऑफ एक्सचेंज मानेंगे, ठीक है। तो आपने इसको बिल ऑफ एक्सचेंज मान लिया। अगर आपने इसको as a bill of exchange consider किया है तो ये बिल ऑफ एक्सचेंज ही माना जाएगा, है ना। ये बात कहां डिफाइन की गई है, सेक्शन 17। इन्हें बोलते हैं एम्बिगियस इंस्ट्रूमेंट के नाम से जाना जाता है। ये इसके बारे में डिफाइन करता है। चलिए कुछ क्वेश्चन अब देख लेते हैं जल्दी से, जल्दी से इन सभी क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए, फिर आज का सेशन हम यहाँ वाइंड अप करते हैं क्योंकि हमारा जो टाइम है वो खत्म हो रहा है। तो जल्दी जल्दी इन सभी क्वेश्चन को देखते हैं। An endorsement can be on the face or back of the negotiable instrument, piece of paper annexed to the instrument, C, a stamp paper intended to be completed as a negotiable instrument, D, any of the above, E, none of the above. तो एंडोर्समेंट किससे किया जा सकता है? तो तीनों फॉर्म में एंडोर्समेंट किया जा सकता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? D, any of the above.
चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, a cheque was payable to A or order, he endorse it in favour of B but died before it could be delivered to B, the legal hirer of A can. तो इस केस में ए का लीगल हायरर क्या कर सकता है? तो ध्यान दीजिएगा, जब भी किसी इंडिविजुअल की जो डेथ हो जाती है, है ना, इंडिविजुअल की डेथ हो जाती है और उस पार्टी का आपकी ब्रांच में अकाउंट है, आपके आपके बैंक में अकाउंट है, जिस बैंक में आप वर्किंग है वहां पर उसका अकाउंट है, तो उस केस में उसके अकाउंट में हम स्टॉप पेमेंट लगा देते हैं। क्या करते हैं? स्टॉप पेमेंट लगा देते हैं। तो स्टॉप पेमेंट लगने पर, स्टॉप पेमेंट लगने पर जो भी उसके अकाउंट से चेक इशू किए गए हैं उनका पेमेंट अब नहीं होगा। तो यहां पर अब जो यहां पर ए का जो लीगल हायरर है वो क्या करेगा, अब ये जो पैसा है उसके नाम पर उसके अकाउंट में ट्रांसफर होगा, क्लेम करेगा बैंक में, उसके नाम पर ट्रांसफर होगा और फिर अपने अकाउंट से एक फ्रेश चेक इशू करेगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा सी। चलो बढ़ते हैं आगे, जल्दी से अटेम्प्ट करते जाइए सभी question. The effect of an endorsement in a blank is that it makes, ये क्या करता है? अगर हम ब्लैंक एंडोर्समेंट की बात करते हैं तो ये क्या होगा? A an order instrument payable to bearer. अगर कोई भी एंडोर्समेंट या कोई भी जो negotiable instrument है उसका ब्लैंक एंडोर्समेंट किया गया है, है ना, उसके ऊपर ब्लैंक एंडोर्समेंट किया गया है, तो उसको एज ए बियरर ही कंसीडर किया जाएगा। नेक्स्ट आता है endorsement in full. Endorsement in full का मतलब क्या हुआ कि यहां पर एंडोर्सर ने अपने साइन भी किए हैं, साथ में किस पार्टी को पे करना है उसका नाम भी मेंशन किया है, तो ये यहां पर हो जाएगा फुल एंडोर्समेंट। तो राइट आंसर क्या होगा? सी हो जाएगा। चलो बढ़ते हैं आगे। Where a negotiable instrument is dishonoured the endorsee is required to give a notice to the endorser. When the endorser waives such a notice in his endorsement it is called as. मैंने आप सभी को बताया है कि जब एंडोर्सर यहां पर नोटिस का वेव ऑफ कर देता है, हटा देता है, अपने राइट गिव अप कर देता है, तो उस केस में इस तरह के एंडोर्समेंट को किस नाम से जाना जाता है? अभी मैंने इसके इसके बारे में आप सभी को बताया था, that is known as facultative endorsement. किस नाम से जाना जाता है? फैकल्टेटिव एंडोर्समेंट के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, which among the following will be treated as a sans recourse endorsement. इनमें से सेंस रिकर्स एंडोर्समेंट किसको कहा जाएगा? तो जल्दी से सभी स्टेटमेंट को पढ़िए और बताइए कि इनमें से किसको सेंस रिकर्स एंडोर्समेंट कहेंगे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? The endorser writes on the back side of cheque pay without my liability. क्या कौन सी स्टेटमेंट लिखेगा? पे विदाउट माई लायबिलिटी, मतलब इसमें मेरी कोई लायबिलिटी नहीं है अगर ये डिसऑनर हो जाता है। तो ऐसे जो एंडोर्समेंट है उसको क्या बोलते हैं? सेंस रिकर्स एंडोर्समेंट के नाम से जाना जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता रहता है, तो उसको याद रखना है आपको।
चलो उसके बाद नेक्स्ट है, you receive a cheque for payment from the account of your customer Arun but it is endorse with pencil, the endorsement is otherwise regular, will your consider it. ठीक, देखो चेक तो जो पूरा का पूरा जो चेक था वो पेन से लिखा गया था, लेकिन जब उसका एंडोर्समेंट किया गया उसके बैक में लिखा गया, तो इसका जो एंडोर्समेंट है वो पेंसिल से किया गया है। तो क्या ऐसे चेक का आप पेमेंट करेंगे, एंडोर्समेंट करेंगे, तो इसको कंसिडर किया जाएगा, कंसिडरेबल होगा, बट पे इसका पे कर दिया जाता है। लेकिन कभी अगर कोई चेक आपके पास पेंसिल से लिखा हुआ आता है, पेंसिल से लिखा गया अगर पूरा चेक है, तो ऐसे चेक का हम पेमेंट नहीं करते, डिनाई कर देते हैं, है ना। तो ये था यहाँ पर आज का सेशन, है ना। इसी तरह की अगर आपको फुल फ्लेज क्लासेस चाहिए
इन फुल, इसका मतलब क्या हुआ, आइए इसको समझ लेते हैं। टेक्निकल टीम एक बार मुझे स्क्रीन से हटा दीजिए। चलिए, तो यहां पर कन्वर्जन ऑफ एंडोर्समेंट इनटू अगर हम ब्लैंक की बात करते हैं तो इसका मतलब क्या हुआ, आइए इसको भी समझ लेते हैं, है ना। इसका मतलब क्या है, ब्लैंक एंडोर्समेंट में, जो ब्लैंक एंडोर्समेंट होता है उसके बारे में मैंने आप सभी को कल बताया था कि ब्लैंक एंडोर्समेंट क्या होता है। ब्लैंक एंडोर्समेंट में जो एंडोर्सर होता है, कौन है, एंडोर्सर है। अगर वो, अगर एंडोर्सर इसमें, इसमें क्या करता है, अगर ओनली जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है उसके पीछे ओनली सिग्नेचर करता है, तो उस केस में, तो उस केस में यहां पर ओनली सिग्नेचर करता है, किसी को ऑर्डर नहीं देता, नाम नहीं लिखता, तो वो कहलाता है ब्लैंक एंडोर्समेंट। तो समझ लेते हैं क्या है इसमें। तो हमारे साथ में नयन पटेल जुड़ गए हैं, देवांशु और स्वप्ना रानी भी हमारे साथ में जुड़ गई है। अच्छा, इस सेशन को अपने फ्रेंड्स के साथ में, अपने कलीग के साथ में शेयर करते जाइए, जिससे उनको भी इंफॉर्मेशन मिले और ग्रुप में पढ़ने में और ज्यादा मजा आए, है ना। ग्रुप में जितने मेंबर्स होंगे, ठीक है, लाइव जितने ज्यादा मेंबर्स होंगे उतना ही पढ़ने में और ज्यादा मजा आता है, ठीक है, उतना ही फन क्रिएट होता है। तो यहाँ पर इस सेशन को अपने सोशल नेटवर्किंग पर, फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, टेलीग्राम पर, व्हाट्सएप में शेयर कर दीजिए, जिससे वो लोग भी इस सेशन के साथ में जुड़ सकें। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। तो यहां पर अगर हम बात करते हैं, जैसे कोई व्यक्ति है मिस्टर ए, है ना, मिस्टर ए ने एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट, किसकी बात कर रहे हैं, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट, उसको एंडोर्स कर दिया है किसको, बी को। किसको कर दिया है? ये जो मिस्टर ए है ये इस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट का होल्डर था। क्या था? होल्डर था। और इसने इसके पीछे क्या किया, इसके पीछे ये बैक साइड है इस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट की, इसके पीछे ओनली अपने सिग्नेचर किए। सिग्नेचर करने के बाद ट्रांसफर कर दिया किसको, मिस्टर बी को। ठीक है, ओनली पीछे सिग्नेचर किए हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ, कैसा एंडोर्समेंट है, ब्लैंक एंडोर्समेंट है, है ना। और डिलीवर हो गया किसके पास में, बी के पास में। जब ये, ये जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है जब डिलीवर हो जाता है बी के पास में, तो ये जो सेक्शन 49 है ये, ये बोलता है, ये, ये कहता है कि ये जो ब्लैंक एंडोर्समेंट है जो मिस्टर ए ने किया, ये इसको फुल एंडोर्समेंट नहीं कर सकता।
लेकिन अगर हम बात करें किसकी, मिस्टर बी की, मिस्टर बी इसको ट्रांसफर करता है किसके पास में, मिस्टर सी के पास। किसके पास ट्रांसफर करता है, मिस्टर सी के पास। तो मिस्टर सी ने इस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट के बैक साइड पर, है ना, अपने सिग्नेचर किए और लिखा यहां पर पे टू मिस्टर एक्स, है ना, किसको पे करना है, मिस्टर एक्स को, इसने नाम डिफाइन कर दिया। तो ये कैसा हुआ, फुल एंडोर्समेंट। इसने बोला कि जो एंडोर्सर है, जो पीछे वाली पार्टी है, वो ब्लैंक एंडोर्समेंट को फुल नहीं कर सकती, लेकिन जिस पार्टी के पास वो ब्लैंक एंडोर्समेंट का नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट गया है वो फर्दर चाहे तो उसको फुल एंडोर्समेंट में कन्वर्ट कर सकती है, उसके पास ये अधिकार होता है, उसके पास ये राइट होता है। I hope आप सभी को ये बात एकदम क्लियर हो गई होगी। अगर कोई डाउट है तो मुझे कमेंट करके बताइए कि को, कौन सी बात आपको समझ में नहीं आई। सालू हमारे साथ में जुड़ गई हैं, अशोक भी और चिन्मया भी हमारे साथ में जुड़ गए हैं। सभी को गुड इवनिंग। चलिए बढ़ते हैं आगे। उसके बाद में नेक्स्ट आता है फोर्ज एंडोर्समेंट, वेरी इंपॉर्टेंट है, है ना। जब आप एज ए बैंकर के तौर पर काम कर रहे हैं, है ना, किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में आप अभी वर्किंग में हैं, तो उस केस में जो फोर्ज वाली कंडीशन है ये वेरी इंपॉर्टेंट होती है, है ना। क्योंकि अगर आपने किसी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में, किसी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में फोर्ज सिग्नेचर है उसके ऊपर, किसके, ड्रोवर के, तो उस केस में वो इंस्टीट्यूशन लाइबल होता है। फोर्ज सिग्नेचर के केस में नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में कोई प्रोटेक्शन नहीं मिलती है, ये बात ध्यान दीजिएगा। लेकिन अगर हम एंडोर्समेंट की बात करते हैं तो एंडोर्समेंट में प्रोटेक्शन है, ये यहां पर आप सभी के लिए एक तरीके से कहें फेवरेबल चीज है। अगर हम कहें किसकी, फोर्ज एंडोर्समेंट किया गया है। फोर्ज एंडोर्समेंट का मतलब क्या है कि यहां पर ये एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है, या मान लेते एक चेक है, ठीक है, तो इसको मिस्टर ए ने ट्रांसफर किया किसके पास में, मिस्टर बी के पास, है ना, किसके पास, मिस्टर बी के पास में, ठीक है। और मिस्टर बी से ये नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट खो गया। उसके बाद में ये जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है ये एक व्यक्ति को मिला जिसका नाम है मिस्टर जेड। तो मिस्टर जेड ने क्या किया, इस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को, है ना, इस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में, है ना, उसने क्या किया, इस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट की अगर हम बात करते हैं, बी है, है ना, जो मिस्टर बी है उसके फोर्ज सिग्नेचर कर दिए और इसको फेवर में कर दिया किसके, मिस्टर जेड, लिखा पे टू मिस्टर जेड, है ना, यानी फोर्ज सिग्नेचर करके किसके फेवर में ले आया, अपने फेवर में ले आया। फोर्ज सिग्नेचर किसके किए, बी के। अब इस केस में अगर यहां पर इस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट का या इस चेक का बैंक पेमेंट कर देता है,
तो इस केस में बैंक को प्रोटेक्शन मिलती है। किस, कौन से बैंक को? जो पेइंग बैंक है, है ना। दो, दो तरह के बैंक होते हैं इस केस में, एक होता है पेइंग बैंक, एक होता है कलेक्टिंग बैंक। कलेक्टिंग बैंक कौन सा होता है? जो अपने कस्टमर के लिए एज ए कलेक्शन के तौर पर काम कर रहा है, वो कहलाता है कलेक्टिंग बैंक। और अगर हम बात करें किसकी, जो यहां पर पेमेंट कर रहा है, भुगतान कर रहा है, वो कहलाएगा पेइंग बैंक। तो जब इसकी पेमेंट करेगा, कौन करेगा? पेइंग बैंक करेगा। तो पेइंग बैंक को प्रोटेक्शन दी गई है किसमें? Section 85 sub section 1 of negotiable instrument act 1881 की। क्लियर है सभी को इतनी बात? दर्शन हमारे साथ में जुड़ गए हैं, विजय भी, विकास भी जुड़ गए हैं, सभी को गुड इवनिंग। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद में अगर ये बातें आपको समझ में आ रही हैं, क्लियर हो रही हैं, आसानी से आपको ये सभी सेक्शन लर्न हो रहे हैं, तो सेशन को लाइक करना ना भूलें। चलिए बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट बढ़ते हैं। नेक्स्ट सेक्शन 50। सेक्शन 50 क्या बोलता है? इफेक्ट ऑफ एंडोर्समेंट, है ना। किसके बारे में बताता है? इफेक्ट ऑफ एंडोर्समेंट के बारे में बताता है। क्या बोलता है? Endorsement followed by delivery has effect of transfer of property there into transferee with the right of further negotiation. क्या, क्या कह रहा है, क्या कहना चाह रहा है, आइए इसको समझ लेते हैं। देखो जैसे यहां पर जो मिस्टर ए है, मिस्टर ए ने एक जो चेक है, ठीक है, वो मिस्टर बी को नेगोशिएट कर दिया। किसको कर दिया? मिस्टर बी को नेगोशिएट कर दिया, है ना। अब यहां पर अगर हम मिस्टर बी की बात करते हैं, है ना, ए से तो ए ने क्या किया, इसके पीछे इस चेक किया जो बैक साइड है, बैक साइड पर अपने सिग्नेचर किए और क्या लिखा, पे टू मिस्टर बी, है ना। तो ये तो हो गया यहां पर एंडोर्सर, जिस जो ट्रांसफर कर रहा है वो कहलाएगा एंडोर्सर, और जिसके फेवर में जा रहा है, किसको ट्रांसफर किया जा रहा है, बी को, वो कहलाएगा एंडोर्सी। तो इस केस में, इस केस में ये इंस्ट्रूमेंट अब किसके पास आ गया, बी के पास में आ गया। तो बी के पास में क्या ऐसा कोई अधिकार है, क्या ऐसा कोई राइट है कि ये इसको मिस्टर सी के फेवर में या किसी अदर पार्टी के फेवर में नेगोशिएट कर पाए, ट्रांसफर कर, कर पाए? तो ये जो सेक्शन 50 है ये यही बताता है। क्या बोला है? इफेक्ट ऑफ एंडोर्समेंट, कि यहां पर जो मिस्टर बी है, मिस्टर बी के पास में राइट ऑफ फर्दर नेगोशिएशन, यानी अगर मिस्टर बी चाहे मिस्टर सी के नाम पर या किसी और पार्टी के नाम पर फर्दर इसको आगे ट्रांसफर कर सकता है, उसके पास ये अधिकार है, उसके पास ये राइट है। और यहां पर इस पार्टी को ये अधिकार, ये राइट कौन से सेक्शन में दिया गया है? ये दिया गया है सेक्शन 50 में। क्लियर है? आसान है या मुश्किल है? है ना, मुझे लगता है बहुत इजी है, है ना, आसी, आसानी से बहुत इजीली हमें समझ में आ जाएगा। चलो बढ़ते हैं आगे। उसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आता है सेक्शन 52।
सेक्शन 52 क्या बताता है, सेक्शन 52 क्या बोलता है, अनंत भी हमारे साथ में जुड़ गए हैं, चलो आगे बढ़ते हैं। तो अगर हम सेक्शन 52 की बात करते हैं, सेक्शन 52 क्या बताता है, सेक्शन 52 बोलता है endorser who excludes his own liability और मेक्स इट कंडीशनल, है ना। हम बात कर रहे थे ना कल कंडीशनल एंडोर्समेंट की, जो हम बात कर रहे थे कल कंडीशनल एंडोर्समेंट की, वो सेक्शन 52 में डिफाइन किया गया है। क्या बोलता है कंडीशनल एंडोर्समेंट? यहां पर जैसे मान लेते हैं एक पार्टी है मिस्टर एक्स और दूसरी पार्टी है मिस्टर वाई, है ना, और एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है और ये जो एक्स है इसका होल्डर है। तो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफर किया किसको, पर लिखा, यहां पर लिखा पे टू मिस्टर वाई, और साथ में एक कंडीशन और लगाई कि यहां पर मिस्टर वाई को ये पैसा तब मिलना चाहिए या मिस्टर वाई, वाई, वाई को इसका, इसका पेमेंट तब मिले जब वो पोस्ट ग्रेजुएट हो जाए, जब वो है ना पीजी हो जाए। जैसे कल हमने एक एग्जांपल लिया था कि उसकी जो एज है, है ना, उसकी जो एज है वो 21 इयर्स हो जाए। यहां पर हम एक कंडीशन और ले रहे हैं कि जब मिस्टर वाई पोस्ट ग्रेजुएट हो जाएगा तब इसको इसका पेमेंट मिलेगा या इसके पास राइट आएंगे, ठीक है। तो इस तरह के जो एंडोर्समेंट है उन्हें कंडीशनल एंडोर्समेंट के नाम से जाना जाता है। आई होप सभी को क्लियर होगा। जितेंद्र भी हमारे साथ में जुड़ गए हैं, विकास भी हमारे साथ में जुड़ गए हैं, बहुत बढ़िया, गुड इवनिंग सभी को। चलिए बढ़ते हैं आगे। नाम में क्या रखा है विकास, ठीक है, नाम बड़ी चीज नहीं होती, बड़ा बड़ी चीज होती है हम काम क्या करते हैं, है ना, हमारे काम बड़े होने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप लर्न करने के लिए जुड़े हैं तो लर्न करते जाइए और अच्छे से चीजों को समझिए और अपना नाम बड़ा कीजिए, चाहे किसी बैंक के अंदर, चाहे किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के अंदर, या आप किसी बैंक या किसी अदर पोस्ट की अगर प्रिपरेशन कर रहे हैं किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की, तो अपना टारगेट अचीव कीजिए। चलो बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। शिवम भी हमारे साथ में जुड़ गए हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है सेक्शन 54। अगर हम सेक्शन 54 की बात करते हैं, सेक्शन 54 में क्या बताया गया है, इंस्ट्रूमेंट एंडोर्स इन ब्लैंक। अगर कोई endorsement as a blank endorsement के रूप में यहां पर एंडोर्स किया गया है, है ना, उस केस में क्या होगा, a negotiable instrument endorse in a blank is payable to bearer thereof even although originally payable to order. चलो समझते हैं इसको और अच्छे समझते हैं। ये सेक्शन 54 क्या कहना चाह रहा है, क्या बता रहा है, इसको एक प्रैक्टिकल एग्जांपल के साथ में समझते हैं।
चलो आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। तो जो सेक्शन 54 है, सेक्शन 54 क्या कहना चाह रहा है, आइए इसको समझ लेते हैं। जैसे अगर हम बात करते हैं, एक चेक है, है ना, और ये जो चेक है मान लेते हैं जो मिस्टर एक्स है, मिस्टर एक्स ने इश्यू किया है ना, मिस्टर एक्स जो है इसका होल्डर है, है ना, ड्रॉवर नहीं है, क्या है इसका होल्डर है। तो मिस्टर एक्स ने इस चेक को नेगोशिएट कर दिया किसके नाम पर, मिस्टर वाई के नाम पर। किसके नाम पर, मिस्टर वाई के नाम पर। विनीत हमारे साथ में जुड़ गए हैं। विनीत आपको गुड इवनिंग। चलिए बहुत बढ़िया। विकास हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए। जो टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो हमने डिस्क्रिप्शन में भी दिया है, है ना। इस वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन है उसमें टेलीग्राम लिंक है, हमारे बारे में आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन वहां पर मिल जाएगी। चलो आगे बढ़ते हैं। तो सेक्शन 54 की बात करते हैं। तो सेक्शन 54 में जो है वो ब्लैंक एंडोर्समेंट की बात कर रहे हैं। ये कहना क्या चाह रहा है, ये बोल रहा है यहां पर कि ये जो चेक है, ये जो चेक है यहां पर पे में लिखा है क्या, मिस्टर एक्स। क्या लिखा हुआ है, मिस्टर एक्स लिखा हुआ है, और यहां पर लिखा हुआ है ऑर्डर। क्या लिखा हुआ है, ऑर्डर शब्द लिखा हुआ है। दो दो वर्ड लिखे रहते हैं ना, एक होता है बियरर और एक होता है ऑर्डर। बियरर का मतलब क्या हुआ, बियरर में टाइटल क्या है, है ना, किसके नाम पर वो चेक है उससे हमें कोई मतलब नहीं होता, क्योंकि उसका क्या होता है, नेगोशिएशन बाय डिलीवरी होती है। जिसके हाथ में वो चेक चला जाएगा उसी का मालिक होगा। और जब ये चेक हमारे पास काउंटर पर पेमेंट के लिए आएगा तो हम यहां पर पे में किसका नाम लिखा हुआ है उसके ऊपर ध्यान नहीं देंगे। अगर बियरर चेक है और जो भी व्यक्ति हमारे पास में आएगा पैसा लेने के लिए, हम उसको पेमेंट कर देंगे, ठीक है। लेकिन अगर चेक में मेंशन किया गया है क्या, ऑर्डर, तो ऑर्डर के केस में ये इस चेक का पेमेंट उसे ही किया जाएगा जिसका पे में नाम लिखा होगा। तो इस केस में हम क्या करते हैं, टाइटल मैच करते हैं। जो अकाउंट है, जिसके नाम पर अकाउंट है और जिसके नाम पर चेक है, टाइटल क्या होना चाहिए, मैच होना चाहिए, है ना। तो इस केस में, इस केस में अगर हम यहां पर बात करते हैं तो यहां पर जो pay to mister X, pay to mister X का मतलब क्या हुआ कि मिस्टर एक्स को ही वे पैसा मिलेगा, लेकिन ऑर्डर चेक है। अब ये जो सेक्शन 54 है ये क्या बताना चाह रहा है, ये बोल रहा है कि अगर इस चेक के बैक साइड में, बैक साइड में इसको नेगोशिएट कर दिया जाता है, क्या करते हैं इसको, अगर इसका एंडोर्समेंट कर दिया जाता है, क्या कर दिया जाता है, अगर इसका एंडोर्समेंट करते हैं और यहां पर, यहां पर और एंडोर्समेंट कैसा किया जाता है, ब्लैंक एंडोर्समेंट है, कैसा है, ब्लैंक एंडोर्समेंट है, ओनली साइन किए गए हैं, तो ऐसे चेक का payment as a bearer instrument के तौर पर पे कर दिया जाएगा। इस केस में बैंक की अपनी कोई लायबिलिटी नहीं होगी। बैंक की जो लायबिलिटी थी ना, टाइटल मैच होना चाहिए। अगर इस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को फर्दर एंडोर्स किया गया है, फर्दर इसका एंडोर्समेंट किया गया है, तो ये एज ए बियरर चेक के या बियरर इंस्ट्रूमेंट के तौर पर ही इसको ट्रीट किया जाएगा। क्लियर है? ये बताता है कौन, सेक्शन 54।
जितेंद्र आप सक्सेस हो जाएंगे, बस जो आपके बैंकिंग कॉन्सेप्ट हैं, है ना, और जो करंट अफेयर्स हैं और जितने भी सिचुएशनल बेस्ड जो केस स्टडीज आती हैं उनको ध्यान से पढ़ते चलिएगा, उनको अच्छे समझिएगा, और एज ए बैंकर के तौर पर अगर आप, आप आपको मान के चलेंगे तो उसी के हिसाब से आपके आंसर भी निकल कर आएंगे, तो आप जो आपका इंटरव्यू है उसमें जरूर सक्सेस होंगे। चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट सेक्शन 55 की बात करते हैं तो सेक्शन 55 किसके बारे में बताता है? सेक्शन 55 यहां बोलता है conversion of endorsement in blank into endorsement in full, है ना। जो यहां पर जो एंडोर्समेंट है अगर ब्लैंक में किया गया है तो इसको फुल में कन्वर्ट कर सकते हैं। किस केस में, है ना, मैंने बताया एक पार्टी है जो एंडोर्सर है, है ना, कौन सी पार्टी है, एंडोर्सर है, और एक पार्टी है जिसका नाम है एंडोर्सी, है ना, एक पार्टी है जिसका नाम है एंडोर्सी, ठीक है। एंडोर्सी के फेवर में जाता है कोई भी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट, और कौन ट्रांसफर करता है, एंडोर्सर ट्रांसफर करता है। तो अगर एंडोर्सर ने ब्लैंक में उसको नेगोशिएट, उस इंस्ट्रूमेंट को ट्रांसफर किया है, ब्लैंक एंडोर्समेंट है, तो इसको फुल एंडोर्समेंट करने का राइट एंडोर्सर के पास नहीं होता। इसको फुल करने का जो राइट है वो किसके पास होता है, एंडोर्सी के पास होता है। ये इस सेक्शन में डिफाइन कर दिया गया है। नेक्स्ट आता है सेक्शन 57। सेक्शन 57 क्या बताता है, किसके बारे में डिफाइन करता है? Legal representative can not buy delivery only negotiate instrument endorse by deceased, है ना। कई बार ऐसा होता है ना कि जैसे कोई व्यक्ति है, जैसे मान लेते हैं मिस्टर ए है, और मिस्टर ए के अगेंस्ट में कोई केस दायर हुआ, है ना, और जो मिस्टर ए है वो कस्टडी में है, इनको सजा मिली है, ठीक है। तो इस केस में इन्होंने अपना एक रिप्रेजेंटेटिव अपॉइंट किया, वो लॉयर भी हो सकता है, कोई और व्यक्ति भी हो सकता है, ठीक है, अपना एक जो लीगल रिप्रेजेंटेटिव है वो अपॉइंट किया। तो इस केस में जो मिस्टर एक्स है अगर वो एंडोर्समेंट करता है तो उसके क्या अधिकार हैं, क्या राइट है, ये सेक्शन 57 डिफाइन करता है। क्या बताता है? The legal representative of a deceased person can not negotiate by delivery only a promissory note, bill of exchange और चेक पेबल टू ऑर्डर। अगर कोई ऐसा नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है जो पेबल टू ऑर्डर है, है ना, क्या है, पेबल टू ऑर्डर है, जो लीगल रिप्रेजेंटेटिव है वो फर्दर उसको नेगोशिएट नहीं कर सकता, है ना। And endorsed by the deceased but not deliver. और यहां पर अगर, है ना, एंडोर्समेंट किसने किया है, डिजीज पर्सन, पर्सन ने उसका एंडोर्समेंट तो कर दिया लेकिन उसकी डिलीवरी अभी तक नहीं दी, तो इस केस में जो लीगल रिप्रेजेंटेटिव है वो ये काम नहीं कर सकता, किसी अदर पार्टी के फेवर में इसको ट्रांसफर नहीं कर सकता। ये डिफाइन करता है कौन, सेक्शन 57 ऑफ negotiable instrument act 1881। चलो बढ़ते हैं आगे।
स्वप्ना रानी, जो सेक्शन 54 है कुछ इंपॉर्टेंट सेक्शन है, इसलिए मैंने उसको दो तीन एग्जाम्पल के साथ में आपको समझा रहा हूं, ठीक है, उसको समझते चलिएगा। बहुत बढ़िया शिवम, आप भी जो बैंकिंग कॉन्सेप्ट है उनको अच्छे समझते चलिएगा, आपको सक्सेस जरूर मिलेगी। चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट है सेक्शन 60। सेक्शन 60 क्या बोलता है, इंस्ट्रूमेंट नेगोशिएबल टिल पेमेंट और सेटिस्फेक्शन, है ना। चलो इस सेक्शन को समझते हैं, ये क्या बोलता है। देखो यहां पर मिस्टर ए है, मिस्टर ए ने जो एक इंस्ट्रूमेंट है, नेगोशिएबल जो इंस्ट्रूमेंट है, वो ट्रांसफर कर दिया किसके फेवर में, मिस्टर बी के फेवर में। किसके ट्रांसफर कर दिया, मिस्टर बी के फेवर में। मिस्टर बी ने इसको ट्रांसफर कर दिया मिस्टर सी के फेवर में। मिस्टर सी ने इसको ट्रांसफर कर दिया मिस्टर डी के फेवर में। पेमेंट और satisfaction thereof by the maker, drawee, acceptor at और after maturity but not after such payment और सेटिस्फैक्शन। चलो वेरी इंपॉर्टेंट है ये कॉन्सेप्ट भी वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है, बैंक प्रमोशनल एग्जाम में तो ये आता ही रहता है, JAIIB में भी वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि केस स्टडीज में इस तरह की सिचुएशन आती है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो अगर हम बात करते हैं इसमें negotiation back in favour of endorser, है ना, जो नेगोशिएशन बैक है किसके फेवर में है, एंडोर्सर के फेवर है। When of the prior endorsers again become the holder of negotiable instrument before maturity, it is known as negotiation back. Example, एक एग्जांपल लेते हैं, उससे समझते हैं ये कहना क्या चाह रहा है। चलो जैसे मान लेते हैं ये है यहां पर मिस्टर ए। मिस्टर ए ने एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफर किया किसके फेवर में, मिस्टर बी के फेवर में, है ना। किसके फेवर में ट्रांसफर किया, मिस्टर बी के फेवर में, ठीक है। मिस्टर बी ने इसको ट्रांसफर किया मिस्टर सी के फेवर में, मिस्टर सी ने ट्रांसफर किया इसको मिस्टर डी के फेवर में। किसके फेवर में, मिस्टर डी के फेवर में। मिस्टर डी ने ट्रांसफर किया इसको मिस्टर ई के फेवर में, और मिस्टर ई ने अगेन, है ना, घूमते फिरते, है ना, ये ट्रांसफर हो गया किसके नाम पर, मिस्टर ए के नाम पर। किसके नाम पर, मिस्टर ए के नाम पर। और ये था इसका होल्डर, है ना, ये इंस्ट्रूमेंट का क्या था, होल्डर। इसने ही उसको नेगोशिएट करना, है ना, उसका एंडोर्समेंट करना स्टार्ट किया था इस होल्डर ने, ठीक है। मिस्टर ए से मिस्टर बी के नाम पर गया, मिस्टर बी से मिस्टर सी के नाम पर गया, मिस्टर सी से मिस्टर डी के नाम पर गया, मिस्टर डी से मिस्टर ई के नाम पर गया, और मिस्टर ई ने फर्दर इसको मिस्टर ए के नाम पर नेगोशिएट कर दिया, इसका एंडोर्समेंट कर दिया। तो इस केस में क्या क्या ऐसा हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। ऐसे केस में आंसर होगा यस। और जब हम लायबिलिटी की बात करते हैं, लायबिलिटी की बात करते हैं, तो इस केस में जब ये मिस्टर ए के नाम पर ट्रांसफर हो जाएगा तो यहां पर बी, सी, डी और ई ये अपनी लायबिलिटी से रिलीज हो जाएंगे, इनकी अपनी कोई लायबिलिटी नहीं होगी, है ना। ये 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 जो लाइन है वो यही बताना चाह रही है। कोई कंफ्यूजन हो तो पूछो मुझसे। अशोक तनवर भी हमारे साथ में जुड़ गए हैं।
अशोक तनवर की वाइफ का बर्थडे है, बर्थडे। चलो उसके बाद में आगे बढ़ तौर पर काम कर रही हैं तो उनको भी दिखाइए। ये जो अच्छी इंफॉर्मेशन है जो आपको आ, कह सकते हैं इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन यहाँ पर मिल रही है, ये अपने फ्रेंड्स के साथ में, अपने कलीग के साथ में शेयर कीजिए, बहुत काम आने वाली है, बहुत फायदा होगा। देखो जो चीजें मैं आज यहाँ पर ये जो पूरा हम डिस्कस कर रहे हैं ना, कह सकते हैं जैसे आपने नाम सुना होगा एलआईसी की एक पॉलिसी आती है, जीवन के साथ भी और जीवन के बाद भी। जो चीजें हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं ना, ये आप सभी को है ना बैंक में लगने से पहले भी और बैंक में लगने के बाद भी काम आने वाली है, है ना। तो मतलब इनको कह सकते हैं कि ये आपको लाइफ टाइम चीजें काम आएंगी, है ना, जब आप बैंक भी ज्वाइन कर लेंगे। क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि एज ए क्लर्क आपने ज्वाइन किया या एज ए प्रोबेशनरी आपने ज्वाइन किया, आप उसी पोस्ट पर रह जाएंगे, है ना। ज्वाइन करने के बाद आपको क्या चाहिए, प्रमोशन चाहिए, सैलरी इंक्रीमेंट चाहिए, है ना, पोस्ट आपकी बढ़नी चाहिए। तो उस केस में ये सभी चीजें आपको काम आएंगी। तो इसीलिए इन, इन सभी सेशन को देखिए और अपने फ्रेंड्स के कलीग के साथ में भी शेयर करते जाइए। चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट दो कॉन्सेप्ट है, ये लास्ट कॉन्सेप्ट है, इसके बाद हम इसके क्वेश्चन देखेंगे और क्वेश्चन भी बहुत बढ़िया क्वेश्चन आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। उन क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा और यहां पर मुझे आंसर आपको बताना है। पहला, पह, पहला जो वर्ड है वो है negotiation back in favour of drawer, है ना, ये offer negotiation back in favour of drawer. चलो इसको समझते हैं। देखो जैसे हम मान लेते हैं ये है यहां पर मिस्टर एक्स, है ना, और मिस्टर एक्स यहां पर एक ड्रॉवर है। ड्रॉवर कौन होता है? ड्रॉवर वह व्यक्ति है, है ना, ड्रॉवर वो व्यक्ति है जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को फॉर्मुलेट करता है, जो उसका मेकर होता है। कौन है? जो उसका मेकर है। मान लेते हैं इस चेक को, है ना, इस चेक को इशू किया है किसने? मिस्टर एक्स ने, है ना, ड्रॉवर है। और यहां पर ये किसके फेवर में आया? मिस्टर वाई के फेवर में। किसके फेवर में है? मिस्टर वाई के फेवर में है, यानी पे में नाम लिखा हुआ है क्या? मिस्टर वाई। क्या लिखा हुआ है? मिस्टर वाई लिखा हुआ है। अब, अब यहां पर क्या होता है, मिस्टर वाई इसको ट्रांसफर करता है किसके पास में? ट्रांसफर कर देता है मिस्टर जेड के पास में, है ना। और यहां पर मिस्टर जेड को मान लेते हैं दस हजार रुपए का है। इस केस में जान लेना, समझ लेना कि यहां पर मिस्टर वाई, मिस्टर जेड, है ना, इन सभी की जो लायबिलिटी है वो खत्म हो जाती है। ये अगर ये जो चेक है वो डिसऑनर होता है तो इनमें से कोई भी लायबल नहीं होगा। उसके बाद में एंडोर्समेंट ऑन बियरर चेक, है ना, अगर हम बात करते हैं किसकी, एंडोर्समेंट हुआ है किसका, बियरर चेक का। बियरर चेक कौन सा चेक होता है? जिसमें यहां पर पे में तो लिखा हुआ है किसी का नाम, जैसे मिस्टर ए है, और यहां पर लिखा होता है बियरर, है ना, चेक में मेंशन होता है ना बियरर। बियरर का मतलब होता है नेगोशिएशन बाय डिलीवरी, मतलब जिसके हाथ में चला जाएगा वही उसका मालिक होगा। नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में तो यहां तक मेंशन किया गया है कि अगर बियरर चेक को एक कुत्ता भी बैंक में लेकर आता है तो बैंक उसको भी भुगतान कर सकता है, उसको भी पेमेंट दे सकता है, है ना। ये पावर है किसके अंदर, बियरर इंस्ट्रूमेंट के अंदर या बियरर चेक के अंदर, ठीक है। तो इस केस में बोलता है कि अगर बियरर चेक का एंडोर्समेंट किया गया है, बियरर चेक का एंडोर्समेंट हुआ है, तो जिसके हाथ में जाएगा वही उसका मालिक होगा, और यहां पर, यहां पर जो भी उसका मालिक होगा उसी को पेमेंट कर दी जाएगी, और इस केस में पेइंग बैंकर की अपनी कोई लायबिलिटी नहीं होगी। चलो अब इस टॉपिक के क्वेश्चन देख, देख, देख लेते हैं। कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है तो मुझे कमेंट करके बताइएगा अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो। चलिए इस क्वेश्चन को जल्दी से पढ़िए और बताइए what is the right answer of this question. ये जो कॉन्सेप्ट है हमने कल की वीडियो में डिस्कस किया था, तो वहां से आपको बताना है कि what is the right answer of this question. जल्दी से पढ़िए। शुभांशु एसबीआई क्लर्क सेलेक्ट हो गए हैं। शुभांशु आप JAIIB का एग्जाम दीजिए, ठीक है। JAIIB आपको क्लियर करना है, है ना, और फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करना है। इसके लिए आपको बहुत मेहनत करनी है, ठीक है। और यहां पर अगर आप फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करते हैं तो आपको क्लरिकल पोस्ट पर ही जो सैलरी इंक्रीमेंट के बेनिफिट है वो मिलने स्टार्ट हो जाएंगे। जल्दी से जल्दी से कमेंट करके बताइए what is the right answer. चलो तो यहां पर राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर है इनोकेट इंस्ट्रूमेंट की बात करते हैं तो मैंने आपको बताया था इनोकेट इंस्ट्रूमेंट का मतलब होता है आधे अधूरे इंस्ट्रूमेंट। क्या होता है? आधे अधूरे यानी इनकम्प्लीट इंस्ट्रूमेंट। जैसे कोई चेक है, है ना, कोई चेक है उसमें अमाउंट नहीं लिखा हुआ है, उसके ऊपर डेट नहीं है, पे में नाम नहीं है, तो ऐसे इंस्ट्रूमेंट, ऐसे चेक, ऐसे नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट क्या कहलाते हैं? आधे अधूरे यानी इनकम्प्लीट इंस्ट्रूमेंट, तो उसे बोलते हैं इनोकेट इंस्ट्रूमेंट। तो क्या बोलेंगे इसको? इनकम्प्लीट इंस्ट्रूमेंट के नाम से जाना जाएगा। राइट आंसर हो जाएगा डी। चलो इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए और बताइए what is the right answer of this question.
जल्दी से पढ़िए। An inchoate instrument is one in which following is not mention. इनमें से वो कौन कौन सी चीज है अगर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में मेंशन नहीं है तो वो एक इनोकेट इंस्ट्रूमेंट बन जाएगा। A name of the payee, B amount, C the date, D any of the above, E none of the above. Shivam, अगर आप कल क्लास नहीं ले पाए हैं तो उसका रिकॉर्डेड वीडियो प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। मैंने स्टार्टिंग में बताया था प्लेलिस्ट आपको कैसे ढूंढनी है, है ना। आपको यूट्यूब में सर्च करना है JAIIB, है ना, अड्डा 247, तो आपको उसकी प्लेलिस्ट मिल जाएगी और उसके जो रिकॉर्डेड वीडियो है वो आपको मिल जाएगी, उसको देख लीजिएगा। जल्दी से बताइए मुझे राइट आंसर, राइट आंसर क्या है। सपना ने आंसर किया है, रवि ने भी आंसर किया है, सालू ने, विकास ने, जितेंद्र ने, बहुत बढ़िया। तो अगर हम यहां पर इसके राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा डी। जिन्होंने डी, डी टिक किया है, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही आंसर है। तो राइट आंसर हो जाएगा एनी ऑफ the above. अगर इनमें से कोई भी नहीं है, कोई भी चीज मेंशन नहीं है, तो वो इनोकेट इंस्ट्रूमेंट होगा। इसको पढ़िए, जल्दी से पढ़िए इस क्वेश्चन को और बताइए what is the right answer. Mister Rohan in a bill of exchange write above his signature that in case of dishonor he may not be given notice of dishonor and would continue to be liable. It
बाद में आज मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है ना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप सभी के लिए लेकर आया हूं, ठीक है। उन क्वेश्चंस को आप पढ़ेंगे तो एकदम मजा आ जाएगा, ठीक है। तो लास्ट तक इस वीडियो को देखिए और इसका बेनिफिट उठाइए। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। हमारे साथ में स्वप्ना रानी जुड़ गई हैं, अशोक भी हमारे साथ में जुड़ गए हैं, दक्ष भी हमारे साथ में जुड़ गए हैं। दक्ष देखो, JAIIB का जो एग्जाम है वो एक साल में दो बार होता है, ठीक है, मई में होता है और नवंबर में होता है। अभी जो हम प्रिपरेशन करा रहे हैं ये मई 2020 में जो एग्जाम होने वाला है उसकी प्रिपरेशन करा रहे हैं, ठीक है। जो मई 2020 में एग्जाम देंगे उनको इसका बेनिफिट मिलने वाला है। चलिए टॉपिक पे आते हैं। सेक्शन 31 की बात करते हैं तो सेक्शन 31 में क्या आ जाएगा, liability of drawee of cheque, है ना। यहां पर अगर हम बात करते हैं जो सेक्शन 31 है वो डिफाइन करता है कि जो ड्रॉई है, है ना, ड्रॉई कौन है, जल्दी से मुझे कमेंट करके बताओ कि ड्रॉई किसको कहेंगे, कौन है ड्रॉई। अगर मैं चेक के केस में बात करूं, है ना, अगर मैं किस, किस में बात करता हूं, चेक के केस में बात करता हूं, तो यहां पर तीन पार्टी हैं, एक है ड्रॉवर, एक है ड्रॉई और एक पार्टी है पेई, है ना। जो लगातार देख रहे हैं, जिन्होंने part one, part two, part three, part four देख चुके हैं, वो मुझे जल्दी से कमेंट करके बताइए कि ड्रॉई कौन है, है ना, चेक के केस में ड्रॉई कौन होता है। तो यहां पर अगर हम चेक के केस में बात करें तो चेक के केस में ड्रॉई होता है बैंक। कौन है? बैंक इज ड्रॉई, है ना। तो यहां पर बोला गया है कि जो बैंक है या ड्रॉई है उसकी लायबिलिटी क्या होंगी। तो बोला गया है drawee of a cheque having sufficient fund of the drawer in his hands properly applicable to the payment of such cheque must pay the cheque. तो यहां पर क्या बोला गया है, अगर, अगर ड्रॉवर ने कोई चेक इशू किया है, मान लेते हैं ये टेन थाउजेंड रुपीज का चेक है और किसने इशू किया, ड्रॉवर ने इशू किया, और पेमेंट के लिए किसके पास पहुंचा, पेमेंट के लिए ये पहुंचा किसके पास, बैंक के पास में। अगर यहां पर ड्रॉवर का जो बैंक अकाउंट है, है ना, जो बैंक अकाउंट है किसके पास, बैंक में, अगर इसमें सफिशिएंट फंड है, अगर इस अकाउंट में टेन, टेन थाउजेंड रुपीज का बैलेंस, बैलेंस है, तो यहां पर बैंक को पेमेंट करना चाहिए। Must pay the cheque when duly required, जब जरूरी हो, रिक्वायर्ड हो, यहां पर बैंक को इसका पेमेंट करना है, ये ड्रॉई की लायबिलिटी है। उसके बाद में in default of such payment must compensate the drawer for any loss और डैमेज कॉज्ड बाय सच डिफॉल्ट। अगर कभी ऐसा होता है, अगर कभी ऐसा होता है जैसे सेविंग अकाउंट है आपका किसी बैंक में, है ना, आपका सेविंग अकाउंट है बैंक में, है ना, और यहां पर जो हमारा कस्टमर है, है ना, कस्टमर ने बैंक में सेविंग अकाउंट ओपन किया और इस सेविंग अकाउंट में टेन थाउजेंड रुपीज है, है ना, दस हजार रुपए का बैलेंस है, और इस कस्टमर ने अगर यहां पर दस, टेन थाउजेंड रुपीज का चेक इश्यू किया और उसमें सब कुछ सही है, सिग्नेचर भी मैच हो रहे हैं, पेई का नाम भी है और सब कुछ सही है, जो जो हमें रिक्वायरमेंट होती चेक में वो सारी चीजें मैच कर रही हैं, लेकिन अगर हम इसको जानबूझकर, है ना, जानबूझकर मतलब यहां पर हम, अ, इस, इसको किसी भी रीजन से डिनाई नहीं कर सकते इसके पेमेंट को, है ना, और अगर हम जानबूझकर इस पेमेंट को नहीं कर पाते हैं या जो पेई चेक हमारे पास में लेकर आता है उसको पेमेंट करने के लिए हम मना कर देते हैं, तो उस केस में पूरी की पूरी जो लायबिलिटी है, है ना, वो किसकी हो जाती है, बैंक की हो जाती है। अगर ये इस चेक का हमने पेमेंट नहीं किया और इसकी वजह से, इसके, इसके पेमेंट ना करने की वजह से अगर यहां पर कस्टमर को, है ना, अगर कस्टमर को कोई भी लॉस होता है, कोई भी डैमेज होता है, कोई भी नुकसान होता है, तो उसकी भरपाई कौन करेगा, बैंक करेगा, उसकी भरपाई बैंक को करनी होगी, है ना। ये बात सेक्शन 31 में डिफाइन कर दी गई है। I hope सभी को समझ में आ गई होगी ये बात। चलो बढ़ते हैं आगे, चलिए आगे बढ़ते हैं। सोनम गुप्ता भी हमारे साथ में जुड़ गई है, सभी का welcome है। अपने फ्रेंड्स को, अपने सोशल नेटवर्किंग पर, अपने कलीग्स को इस वीडियो का लिंक शेयर कर दीजिए। बस, अ, 5 या 10 सेकंड का टाइम लगेगा, इन फा-, फाइव टेन सेकंड्स में इसको शेयर कर दीजिए, जिससे वो भी हमारे साथ में जुड़े। और ये जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हम शेयर कर रहे हैं, जो ये हम एनआई एक्ट के बारे में बहुत अच्छी अच्छी बातें डिस्कस कर रहे हैं, उनको भी इसके बारे में पता चले। चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट, अगर हम सेक्शन 47 की बात करते हैं तो सेक्शन 41 में नेगोशिएशन बाय डिलीवरी बोला गया है। किसके बारे में बताया गया है? Negotiation by delivery. Negotiation by delivery क्या होता है, आइए इसके बारे में जान लेते हैं। Negotiable instrument payable to bearer is negotiable by its delivery, है ना, ये बात बोली गई है। जैसे मैं एग्जांपल के तौर पे आपको बताता हूं, एक चेक है, है ना, ये एक चेक है, और चेक में लिखा हुआ है मिस्टर राम। क्या लिखा हुआ है? मिस्टर राम लिखा हुआ है। और ये यहां पर चेक में आग, आज यहां पर आगे देखेंगे आप, यहां पर लिखा हुआ है बियरर, है ना, यानी ये जो चेक है एज ए बियरर पेबल है, है ना, और किसके नाम पर है? मिस्टर राम के नाम पर है। अब उसके बाद में ये चेक आया किसके हाथ में, किसके हाथ में है अभी, है ना, किसके पोजीशन में है, किसके हाथ में है? ये चेक है मिस्टर श्याम के हाथ में। किसके हाथ में है? मिस्टर श्याम के हाथ में। और जो मिस्टर श्याम है इस चेक को लेकर आपकी ब्रांच में आता है, है ना, आपके बैंक में आपकी ब्रांच में आता है और बोलता है कि ये टेन थाउजेंड रुपीज का चेक है, दस हजार रुपए का चेक है, जो किसके हाथ में है? मिस्टर श्याम के हाथ में है, कि इसका पेमेंट मुझे कर दीजिए। क्या है? इसका पेमेंट मुझे कर दीजिए। अब मुझे ये बताओ, जब ये चेक आपके पास काउंटर पर पहुंचा, ठीक है, ये चेक आपके पास काउंटर पर पहुंचा तो इसमें नाम किसका लिखा हुआ है? मिस्टर राम का। लेकिन जो पेमेंट लेने आया है, जो पैसे लेने आया है, उसका नाम क्या है? मिस्टर श्याम। और चेक कैसा है? मैंने बोला चेक है बियरर चेक। तो मुझे जल्दी से बताइए, क्या आप इस चेक का पेमेंट मिस्टर श्याम को कर सकते हैं? क्या इस चेक का पेमेंट मिस्टर श्याम को किया जा सकता है? तो आंसर होगा यस, यहां पर मिस्टर श्याम को इसका पेमेंट हम कर सकते हैं, क्योंकि ये जो चेक है, ये जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है, कैसा है? ये बियरर इंस्ट्रूमेंट है। कैसा है? बियरर इंस्ट्रूमेंट है। और बियरर इंस्ट्रूमेंट में कहा गया है, है ना, जब हम बियरर चेक की, बियरर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट की बात करते हैं कि हम ये नहीं देखते पे में किसका नाम लिखा हुआ है, है ना, किसके नाम पर वो चेक है, जिसके हाथ में भी वो चेक होगा वही उसका मालिक है, चाहे वो श्याम है, चाहे मिस्टर ए है, या मिस्टर जेड है, या मिस्टर एक्स है, जिसके हाथ में वो चेक होगा और अगर वो बियरर इंस्ट्रूमेंट है तो वही उसका मालिक है, वही उसका ओनर है और वही पेमेंट लेने के लिए एलिजिबल हो जाएगा। तो इस केस में हम मिस्टर श्याम को पेमेंट कर देंगे। तो इसीलिए कहा जाता है जितने भी जितने भी बियरर इंस्ट्रूमेंट होते हैं, बियरर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट होते हैं, वो नेगोशिएशन बाय डिलीवरी होते हैं। मतलब जिसके हाथ में चला जाएगा, जिसको डिलीवर कर देंगे, वही उसका मालिक हो जाएगा। क्लियर है सभी को? I hope, मुझे लगता है समझ में आ गई होगी बात। और कई कई कैंडिडेट के दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि यहां पर अगर किसी कभी किसी गलत व्यक्ति को पेमेंट हो गया, मतलब आ, मिस्टर राम के नाम पर चेक था और ये चेक उससे खो गया और किसी एक्स वाई जेड नाम का जो व्यक्ति है उसको मिल गया यहां पर पेमेंट, वो बैंक में पेमेंट लेने पहुंच गया और बैंक ने उस एक्स वाई जेड व्यक्ति को पेमेंट कर दिया, तो इस केस में तो बैंक ने गलत किया। लेकिन बियरर चेक में यहां पर अगर बैंक एक्स वाई जेड व्यक्ति को पेमेंट कर देता है तो इसमें बैंक की अपनी कोई लायबिलिटी नहीं है। इसीलिए कहा जाता है कि जो बियरर इंस्ट्रूमेंट होते हैं, जो बियरर चेक होते हैं, वो रिस्की होते हैं। क्या होते हैं? रिस्की होते हैं, ज्यादा रिस्क होता है। क्लियर है सभी को? चलो बढ़ते हैं आगे।
यस, दक्ष ने बिल्कुल सही बताया है, बियरर इंस्ट्रूमेंट जिसको मिला, जिसके हाथ में गया उसका, वही उसका मालिक हो जाएगा। चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं सेक्शन 85 सब सेक्शन 1, है ना। इसमें क्या बोला गया है, protection in case of order cheque. जो ऑर्डर चेक है उसमें प्रोटेक्शन दी गई है, है ना, बचाव किया गया है। किसका बचाव किया गया है, आइए आइए जान लेते हैं। Paying banker is protected by payment in due course of order cheque which is properly endorsed by payee और इट्स एजेंट। चलो जान लेते हैं इसका मतलब क्या हुआ। मैं इसको दो चीजें आपको बताऊंगा इसमें, है ना, दो एग्जांपल यहां पर मैं लूंगा, है ना, दोनों को ध्यान से पढ़िएगा, दोनों को ध्यान से समझिएगा। जैसे अगर हम बात करते हैं यहां पर एक जो चेक है, है ना, चेक का ही एग्जांपल लेता हूं मैं इसमें। एक चेक है, है ना, और ये जो चेक है यहां पर किस बैंक का लोगो है, यहां पर लोगो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का, एसबीआई का लोगो है, और पे में लिखा हुआ है यहां पर मिस्टर ए, है ना, और ये एक लाख रुपए का चेक है, वन लाख रुपए का चेक है, और इसके ऊपर ड्रॉवर के सिग्नेचर है, ठीक है। और यहां पर मिस्टर जेड नाम का व्यक्ति था जिसने ये चेक मिस्टर ए को दिया था, तो ये जो मिस्टर जेड है इसमें ये क्या हुआ, इस केस में ड्रॉवर है। कौन है, ड्रॉवर है। उसके बाद में अगर हम यहां पर आगे बढ़ते हैं, अब यहां पर क्या हुआ, ये जो चेक है किसके हाथ में है, मिस्टर ए के हाथ में है, तो ये इसका होल्डर कहलाया, ये क्या है, इसका होल्डर है। लेकिन मिस्टर ए से ये चेक खो गया, मिस्टर ए से ये चेक खो गया और ये चेक मिल गया मिस्टर ए नाम के व्यक्ति को ही, है ना, मिस्टर ए नाम के व्यक्ति को ही ये चेक मिल गया। खोया खोया चेक किससे, मिस्टर ए से, और किस व्यक्ति को मिला, मिस्टर ए नाम का ही दूसरा व्यक्ति है जिसको ये चेक मिल गया। और ये जो मिस्टर ए नाम का व्यक्ति है ये इस चेक को डिपॉजिट करने पहुंचा बैंक ऑफ बड़ौदा में, क्योंकि इस मिस्टर ए का जो अकाउंट है, एक सेविंग अकाउंट है, किसमें है, बैंक ऑफ बड़ौदा में। तो यहां पर जब ये जो मिस्टर ए है ये चेक जमा करने पहुंचा, डिपॉजिट किया किसने, बैंक ऑफ बड़ौदा के पास में, तो इस केस में bank of Baroda as a collecting banker के तौर पर काम कर रहा है। किसके तौर पर काम कर रहा है, कलेक्टिंग बैंकर के तौर पर काम कर रहा है, है ना। और यहां पर जो बैंक ऑफ बड़ौदा है वो क्लियरिंग के थ्रू ये चेक किसके पास भेजेगा, एसबीआई के पास में, क्योंकि ये चेक किसका है, एसबीआई का है। तो यहां पर जो ड्रोवर का अकाउंट है वो कहां पर है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में। तो यहां पर जो बैंक भुगतान करेगा, जो पेमेंट करेगा, वो कहलाएगा पेइंग बैंक। क्या कहलाएगा, पेइंग बैंक, ठीक है। तो बैंक ऑफ बड़ौदा ने ये जो चेक है क्लियरिंग के थ्रू किसके पास भेज दिया, एसबीआई के पास। अब बैंक ऑफ बड़ौदा को क्या पता कि मिस्टर ए के पास ये चेक चोरी का है, खोया पाया चेक है, है ना, वो तो पहचान नहीं पाएगा, क्योंकि बैंक ऑफ बड़ौदा में भी इसका जो सेविंग अकाउंट है वो मिस्टर ए के नाम पर है। किसके नाम पर है? मिस्टर ए के नाम पर है। जब यहां पर टाइटल मैच हो रहा है, टाइटल क्या हो रहा है अकाउंट से मैच हो रहा है, तो इस केस में, इस केस में बैंक ऑफ बड़ौदा इसको क्लियरिंग के थ्रू एसबीआई के पास भेज देगा, लेकिन और एसबीआई यहां पर जो कलेक्टिंग बैंक है उसके बिहाफ पर पेमेंट कर देगा। किसके बिहाफ पर? कलेक्टिंग बैंक के बिहाफ पर पेमेंट करेगा। तो पैसा कहां जाएगा? बैंक ऑफ बड़ौदा में, और बैंक ऑफ बड़ौदा उस बैलेंस को, उस अमाउंट को क्रेडिट कर देगा किसके अकाउंट में? मिस्टर ए के अकाउंट में। अब जिसके अकाउंट से पैसा कटा, ड्रॉवर के अकाउंट से, मिस्टर ए ने बोला उसको कि मेरे से तो वो चेक खो गया था, मुझे तो पैसा मिला ही नहीं। तो ड्रॉवर ने बोला मेरे अकाउंट से तो पैसा चला गया, अब क्या होगा कि अब देखते हैं पैसा कहां से गया है ना, किसको ये पेमेंट मिला है, ठीक है। अब उसके बाद में, अब उसके बाद में बैंक ऑफ बड़ौदा की ड्यूटी क्या है कि जब ये मिस्टर ए के लिए एज ए कलेक्टिंग बैंकर के तौर पर काम कर रहा है, एज ए एजेंट के तौर पर काम कर रहा है, तो उस टाइम पर इस अकाउंट में प्रॉपर केवाईसी होना चाहिए, फुल केवाईसी होना चाहिए। अगर इस अकाउंट में फुल केवाईसी नहीं है तो इस केस में बैंक ऑफ बड़ौदा बैंकर के तौर पर काम किया है तो उस केस में बैंक ऑफ बड़ौदा की कोई लायबिलिटी नहीं होगी। तो आप भी ध्यान रखिएगा, जब आपकी ब्रांच में कोई चेक कलेक्शन के लिए आता है और, और टाइटल मैच हो रहा है, है ना, आप क्या करते हैं, अकाउंट में जो नाम है और चेक में जो नाम है उसको मैच करते हैं ना, तो दोनों नाम मैच होने चाहिए तभी वो उसका हम कलेक्शन कर पाएंगे, है ना। तो इस केस में सबसे पहले हमें ये ये भी ध्यान देना है कि जिस कस्टमर के लिए हम एज ए कलेक्टिंग बैंकर के तौर पर काम कर रहे हैं उसके अकाउंट में प्रॉपर केवाईसी या फुल केवाईसी है या नहीं। अगर उसके अकाउंट में फुल केवाईसी नहीं है तो उस केस में हम कस्टमर से फुल केवाईसी लेते हैं, फिर उसके लिए हम एज ए कलेक्टिंग बैंकर के तौर पर काम करते हैं। और इसका एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है, गुजरात में एक कोऑपरेटिव बैंक था, है ना, कोऑपरेटिव बैंक है अभी भी वो, ठीक है, उसके उस कोऑपरेटिव बैंक की एक ब्रांच में एक चेक कलेक्शन के लिए आया, है ना, और वो जो चेक है किसी कंपनी के नाम पर था, तो किसी व्यक्ति ने एक फ्रॉड कंपनी के नाम पर, है ना, बैंक में अकाउंट ओपन किया और उस अकाउंट में उस चेक को कलेक्शन के लिए लगाया और कलेक्टिंग बैंकर ने पेमेंट बैंकर के पास में उसको कलेक्शन के लिए भेज दिया और पैसा आ गया उस अकाउंट में। और जैसे ही पैसा आया, ठीक है, उस व्यक्ति ने तुरंत पैसा सारा विड्रॉल कर लिया। उसके बाद में जब इंक्वायरी आई, है ना, और उसके बाद में जब छानबीन हुई तो पता चला कि उस अकाउंट में प्रॉपर केवाईसी नहीं था, है ना। और उस केस में उस केस में जिस जिस व्यक्ति ने उस चेक को कैश कराया था उसको उसको फाइंड नहीं कर पाई पुलिस, उसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाई, क्योंकि जो एड्रेस उसने उसमें मेंशन किया था वो एड्रेस एग्जिस्टेंस में था ही नहीं। तो पूरा का पूरा जो पैसा है वो उस कोऑपरेटिव बैंक को भरना पड़ा, पूरी की पूरी जो लायबिलिटी है उस कोऑपरेटिव बैंक की हो गई थी। तो ये आपको भी ध्यान रखना है, जब भी आप एज ए कलेक्टिंग बैंकर के तौर पर काम कर रहे हैं तो अकाउंट में हमें चेक करना है प्रॉपर केवाईसी है या नहीं। क्लियर है सभी को? विकास हमारे साथ में जुड़ गए हैं, मोनिका श्री भी हमारे साथ में कनेक्ट हो गई हैं। चलिए बढ़ते हैं।
है ना। आई होप, मुझे लगता है ये बात आप सभी को समझ में आ गई होगी, क्लियर हो गया होगा जो बात मैंने अभी डिफाइन की है, है ना। अगर आप एज ए बैंकर के तौर पर काम कर रहे हैं तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा मैं क्या बता रहा हूं ये। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। अगर कोई चेक एंडोर्समेंट हुआ है, मैंने पिछली दो वीडियो में आपको एंडोर्समेंट के बारे में अच्छे से डिफाइन किया है। अगर किसी चेक को पेई ने एंडोर्स किया है या उसके एजेंट ने एंडोर्स किया है और उस केस में कलेक्टिंग बैंकर कलेक्शन का काम करता है और गलत व्यक्ति को पेमेंट हो जाता है, तो उस केस में कलेक्टिंग बैंकर की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। तो कलेक्टिंग बैंकर को यहां प्रोटेक्ट किया गया किसमें, सेक्शन 85 सबसेक्शन 1 में। चलो बढ़ते हैं आगे, उसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं सेक्शन 85 सबसेक्शन 2। तो इसमें protection to paying banker in case of bearer cheque, है ना। जो यहां पर बियरर चेक, जिसकी अभी मैंने बताया ना आपको, ये चेक है, है ना, और चेक में यहां तो पे में नाम लिखा हुआ मिस्टर ए का, मिस्टर ए का, और यहां पर बियरर है, और ये चेक इससे खो गया मिस्टर ए से, है ना, किसी व्यक्ति को मिल गया मिस्टर जेड नाम के व्यक्ति को, और मिस्टर जेड नाम का व्यक्ति इस चेक का पेमेंट लेने पहुंच गया बैंक में, और बैंक ने गलत व्यक्ति को पेमेंट कर दिया। तो उस केस में बियरर चेक के केस में बैंक को प्रोटेक्शन दी गई है किसमें, सेक्शन 85 सबसेक्शन 2 में। नेक्स्ट आता है सेक्शन 89। सेक्शन 89 क्या बताता है? Section 89 of negotiable instrument act define करता है cheque with material alteration with which is not visible even after careful checking of the cheque, है ना। अगर जो चेक है, चेक में कोई मटेरियल अल्टरेशन किया गया है, जो चेक है अगर उसमें मटेरियल अल्टरेशन किया गया है और वो मटेरियल अल्टरेशन इतने अच्छे तरीके से किया गया है कि आप यहां पर, आप यहां पर फाइंड नहीं कर पा रहे हैं, आप देख नहीं पा रहे हैं कि इसमें मटेरियल अल्टरेशन किया गया है। चलो, जिनको मटेरियल अल्टरेशन नहीं पता है वो जान लीजिए मटेरियल अल्टरेशन क्या होता है। देखो जैसे ये चेक है, है ना, जो ड्रोवर होता है, ड्रोवर ने ये चेक इश्यू किया और ये cheque pay to mister Ram, mister Ram को है, और यहां पर वर्ड्स में अमाउंट लिखा होगा और यहां पर नंबर में अमाउंट लिखा होगा, नीचे सिग्नेचर आ जाएंगे, ठीक है। यहां वर्ड्स में अमाउंट फिल करना है और यहां पर लिख दिया, यहां पर लिखा है जैसे 100, है ना, रुपीज ओनली, ऐसे लिखा हुआ है, और यहां लिखा हुआ है 100, ऐसे चेक, एक चेक ऐसे है, ठीक है। और इस तरीके से यहां भी स्पेस है और यहां भी स्पेस है। अब इसमें क्या किया, जिस पार्टी को ये चेक मिला था उस पार्टी ने क्या किया, इसमें, इसमें यहां पर कर दिया ट्वेंटी, इतना वर्ड लिख दिया इसमें ट्वेंटी, और यहां पर उसने टू एड ऑन कर दिया, है ना। और ये यहां पर इतने मतलब ऐसा मटेरियल अल्टरेशन किया है, ऐसा चेंजेस इस चेक में किया है कि जो एक बैंकर पहचान नहीं पा रहा है, देख नहीं पा रहा है कि इसमें मटेरियल अल्टरेशन हुआ है और वो चीज विजिबल नहीं है। अब मुझे यहां बताइए कि क्या आप पहचान पाओगे कि ये 2100 का चेक था या 100 का चेक था? पहचान नहीं पाओगे, ठीक है। तो यही बताया गया है सेक्शन 89 में, अगर ऐसा मटेरियल अल्टरेशन किया गया है जो विजिबल नहीं है और बैंक यहां पर 100 रुपीस की जगह 2100 रुपीस का पेमेंट कर देता है, मतलब 2000 रुपए पेमेंट ज्यादा हो गया ड्रॉवर के अकाउंट से, तो उस केस में बैंक की जो बैंक है उसकी कोई लायबिलिटी नहीं है, है ना। इस केस में बैंक की कोई लायबिलिटी नहीं होगी। क्लियर है? चलो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट आया सेक्शन 131। सेक्शन 131 क्या बताता है? Protection available for collecting banker. Collecting banker को यहां पर प्रोटेक्शन दी गई है। Banker who in good faith without negligence receive payment for customer of cross cheque shall not incur any liability true owner of the cheque in case title cheque proves defective. ये मैंने अभी आपको बताया था, पीछे जो कोऑपरेटिव बैंक का एग्जांपल लिया था वही उसी को डिफाइन कर रहा है, उसी को बता रहा है कि अगर बैंक गुड फेथ में और विदाउट नेग्लिजेंस पेमेंट रिसीव करता है एज ए कलेक्टिंग बैंकर के तौर पर और अपने कस्टमर के लिए कलेक्टिंग बैंकर के तौर पर काम करता है, कलेक्शन का काम करता है, और यहां पर जो ट्रू ओनर है उसको नुकसान होता है, तो उसके लिए यहां पर कलेक्टिंग बैंकर लायबल नहीं है अगर टाइटल मैच हो रहा है तो, है ना। जब हम एज ए कलेक्टिंग बैंकर के तौर पर काम करते हैं तो टाइटल क्या होना चाहिए? टाइटल मैच होना चाहिए। अगर टाइटल मैच नहीं है और हमने एज ए कलेक्टिंग बैंकर के तौर पर काम किया तब हमारी गलती है, ठीक है, तब हमारी लायबिलिटी हो जाएगी एज ए कलेक्टिंग बैंकर। चलिए बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट आता है when bank should not make payment of cheque. एक जो बैंक है उसको जो चेक है उसकी पेमेंट कब नहीं करनी चाहिए या कब उसकी पेमेंट नहीं कर सकता। पहला, डेथ ऑफ the drawer. एक चेक आपके पास पेमेंट के लिए आया है, है ना, चेक जो है वो पेमेंट के लिए आया है, मिस्टर ए के नाम पर वो चेक था, है ना, और अकाउंट था मिस्टर जेड का। तो मिस्टर ए इस चेक को लेकर आपके अकाउंट, आपके ब्रांच में पहुंचे और मिस्टर जेड के आने से पहले ही आपके पास सूचना आ चुकी थी, इंफॉर्मेशन आ चुकी थी, है ना, कि मिस्टर जो जेड है, मिस्टर जेड की डेथ हो गई है, उनकी मृत्यु हो गई है। तो उस केस में अगर मिस्टर ए इस चेक को आपकी ब्रांच में प्रेजेंट करता है तो क्या आप इस चेक का पेमेंट करेंगे? तो आंसर होगा नो। तो इस केस में आप चेक का पेमेंट नहीं करेंगे क्योंकि मिस्टर जेड की डेथ हो गई है। तो इस केस में इसके अकाउंट में
जितने भी चेक पेमेंट होने के लिए आएंगे उन सभी के लिए स्टॉप ऑर्डर हो जाएगा, यानी यहां पर इस अकाउंट में स्टॉप ऑपरेशन हो जाएगा, है ना। इस ये जो अकाउंट है अब क्लोज होगा। अगर इंडिविजुअल कैपेसिटी में, कैसी कैपेसिटी में है, कैपेसिटी कैसी होनी चाहिए, कैपेसिटी होनी चाहिए इंडिविजुअल, है ना। अगर इंडिविजुअल कैपेसिटी में अकाउंट है तो फर्दर इस अकाउंट में जो भी ऑपरेशन होगा, जो भी ट्रांजैक्शन होगा, उनको स्टॉप कर दिया जाएगा। उसके बाद में नेक्स्ट आता है कंपनी इन लिक्विडेशन। अगर कोई कंपनी लिक्विडेट होने जा रही है, मतलब कोई कंपनी वाइंड अप होने जा रही है, है ना, कोई कंपनी क्लोज होने जा रही, बंद होने जा रही है और ये डिक्लेरेशन हो चुका है, है ना, जब उस कंपनी का लिक्विडेशन होता है और उस कंपनी के नाम पर कोई चेक आपकी ब्रांच में आता है तो उस केस में भी ऐसे चेक का हम पेमेंट नहीं करते, उस पर भी स्टॉप पेमेंट होती है। उसके बाद में इसेन कस्टमर, है ना, अगर कोई इसेन कस्टमर है और उसके नाम पर कोई चेक आता है तो ऐसे चेक का भी हम पेमेंट नहीं करते। उसके बाद में नेक्स्ट आता है इंसॉल्वेंट ऑफ ड्रॉवर। अगर जो ड्रॉवर है वो दिवालिया घोषित हो गया है, इंसॉल्वेंट डिक्लेरेशन हो गया है और उसके नाम पर कोई चेक आता है पेमेंट के लिए, है ना, उसका अकाउंट आपकी ब्रांच में है और उसके नाम पर कोई चेक पेमेंट के लिए आता है तो उस केस में भी हम स्टॉप पेमेंट यहां पर इंप्लीमेंट कर देते हैं। उसके बाद में काउंटर मेंडिंग, है ना, काउंटर मेंडिंग का मतलब क्या हुआ, ड्रोवर ने, कस्टमर ने फोन करके, कॉल करके आपको इन्फॉर्म किया, आपकी ब्रांच में इंफॉर्मेशन दी कि इस इस नंबर का मैंने चेक इशू किया है, इस चेक का पेमेंट मत कीजिएगा, इस पर स्टॉप पेमेंट लगा दीजिए। ड्रोवर की तरफ से इंफॉर्मेशन आई है, ड्रोवर ने इंस्ट्रक्शन दी है, तो इस केस में भी जब वो चेक पेमेंट के लिए हमारे पास में आएगा तो हम उस चेक का पेमेंट नहीं करेंगे। इसे बोलते हैं counter manding, valid stop payment, है ना, किसकी तरफ से रिसीव होती है, ड्रोवर की तरफ से। और उसके बाद में कुछ अदर कंडीशंस होते हैं, हो जाती हैं, जैसे पोस्ट डेटेड चेक आपके पास में कोई आता है। पोस्ट डेटेड चेक का मतलब क्या हुआ, जैसे आज डेट है एटीन्थ ऑफ जैन 2020 और आपके पास में एक चेक आता है जिसके ऊपर अभी डेट है ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जैन 2020, है ना, तो ये चेक कैसा हुआ, पोस्ट डेटेड चेक है। और जो यहां पर पेई है वो चेक आपके पास लेकर आता है, बोलता है मुझे इसका पेमेंट अभी चाहिए, तो क्या आप इसका पेमेंट करेंगे? बिल्कुल नहीं करेंगे। 26 जैन से पहले आप इसका पेमेंट नहीं कर सकते। उसके बाद में नेक्स्ट, इनसफिशिएंट फंड्स। अगर कस्टमर के अकाउंट में, ड्रॉवर के अकाउंट में उतना बैलेंस नहीं है जितने का चेक प्रेजेंट किया गया, जैसे कस्टमर के अकाउंट में बैलेंस है टेन थाउजेंड रुपीज और एक चेक आपके पास में अलेवन थाउजेंड का आया है, क्या उस केस में उस अलेवन थाउजेंड के चेक का हम पेमेंट करेंगे? नहीं करेंगे, क्योंकि अकाउंट में उतना सफिशिएंट फंड नहीं है। उसके बाद में मटेरियल, जो मटेरियल अल्ट्रेशन है, किसी चेक में मटेरियल अल्ट्रेशन हुआ है, यानी पे में जो नाम लिखा हुआ है उसमें कुछ बदलाव कर दिया, उसमें कुछ चेंजेस कर दिया, वर्ड्स में जो अमाउंट लिखी हुई है उसमें कोई बदलाव कर दिया, चेंजेस कर दिया, या यहां पर नंबर्स में फिगर में जो अमाउंट लिखी हुई है उसमें कुछ चेंजेस कर दिया गया है। अगर चेक में कोई भी मटेरियल अल्ट्रेशन किया गया है तो उस केस में भी ऐसे चेक का पेमेंट हम लोग नहीं करते। चलिए बढ़ते हैं आगे।
दक्ष, तुम्हारा क्वेश्चन भी हम देखते हैं, अभी थोड़ा अपना जो सेशन है उसको आगे बढ़ाते हैं। जैसे ही हम क्वेश्चन पे आएंगे मैं तुम्हारे क्वेश्चन को आंसर दूंगा यहाँ पर। चलो आगे बढ़ते हैं, सेक्शन 123 की बात करते हैं। तो सेक्शन 123 में अगर हम जनरल क्रॉसिंग की बात करते हैं, जो सेक्शन 123 है वो किसके बारे में डिफाइन करता है? जनरल क्रॉसिंग के बारे में डिफाइन करता है। जनरल क्रॉसिंग क्या होती है, आइए इसके बारे में समझते हैं। Where a cheque bears across its face parallel transverse lines with a or without crossing the check is said to be crossed. देखो मैंने यहां पर कुछ एग्जांपल लिए हैं क्रॉसिंग, जो जनरल क्रॉसिंग है उसके। जैसे एक चेक है और इस चेक के ऊपर दो सिंपल क्रॉस लाइन खींच दी गई, ऐसी दो सिंपल क्रॉस लाइन खींच दी गई है, तो ये कहलाएगा जनरल क्रॉसिंग। क्या कहलाएगा? General crossing. अगर मैं इस चेक में दो यहां पर पैरेलल लाइन खींचता हूं, क्रॉस करता हूं इसको, और इनके बीच में लिख देता हूं एंड कंपनी, है ना, क्या लिखता हूं यहां पर? एंड कंपनी लिख देता हूं। तो इस केस में, तो इस केस में यहां पर इसका पेमेंट किसको होगा, और यहां पर अगर मैंने लिखा है एंड कंपनी, है ना, मैंने यहां पर क्या लिखा है? एंड कंपनी लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है तो समझो इसको। अगर कोई चेक आपके पास में आया है और दो क्रॉस लाइनों के बीच में एंड कंपनी लिखा हुआ है, तो इसका मतलब ये हुआ, ये इस चेक का जो पेमेंट है, है ना, इस चेक का जो पेमेंट है वो किसी कंपनी या फर्म के अकाउंट में ही जाएगा। किसी इंडिविजुअल कैपेसिटी में अगर कोई अकाउंट है तो उसमें ये चेक, है ना, क्रेडिट नहीं हो सकता। उस केस में उस अकाउंट में इस चेक को हम डिपॉजिट नहीं कर सकते, है ना, ये किसी फर्म या कंपनी के अकाउंट में ही ये चेक जाएगा। उसके बाद में अगर यहां पर दो क्रॉस लाइन खींची हुई है और उनके बीच में लिखा हुआ है अकाउंट पेई, है ना, तो यहां पर दोनों लाइनें लिखी हुई है और उसके बीच में लिखा हुआ है अकाउंट पेई, तो इसका मतलब भी ये हुआ कि ये चेक अगर मिस्टर राम के नाम पर है तो मिस्टर राम के अकाउंट में ही इसका पैसा मिलेगा, है ना, इसका जो पैसा है वो मिस्टर राम के ही अकाउंट में जाएगा, कैश में इसका पेमेंट हम लोग नहीं कर सकते। वो तो तब तब भी इंप्लीमेंट हो जाएगा अगर क्रॉस चेक हो जाता है, तो क्रॉस चेक के केस में कैश में पेमेंट नहीं करते। ये जो पेमेंट है, ये जो अमाउंट है किसी अकाउंट में जाएगा, और किसके अकाउंट में जाएगा? जो टाइटल मैच होगा, जहां से टाइटल मैच होगा उसी में। नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है, एक चेक है, है ना, एक चेक है और यहां पर दो क्रॉस लाइन खींची गई है, इसके बीच में लिखा हुआ है नॉट नेगोशिएबल, है ना, क्या लिखा हुआ है, नॉट नेगोशिएबल लिखा हुआ है। नॉट नेगोशिएबल का मतलब क्या हुआ, अब ये जो चेक है इसको नेगोशिएट तो किया जा सकता है, ऐसा नहीं है इसके नेगोशिएशन का मतलब क्या बताया था मैंने, नेगोशिएशन का मतलब बताया था ट्रांसफरेबल, है ना, जब एक चेक को या एक negotiable instrument को एक पार्टी से दूसरे पार्टी के नाम पर ट्रांसफर किया जाता है। लेकिन यहां पर, यहां पर इसका मतलब यह हुआ, अगर चेक के ऊपर नॉट नेगोशिएबल लिखा हुआ है और कोई पार्टी, कोई पार्टी दूसरी पार्टी को इसको ट्रांसफर करती है, नेगोशिएट करती है, तो उस केस में वो बेटर टाइटल ट्रांसफर नहीं कर पाएगी, है ना। ये मतलब हुआ यहां पर नॉट नेगोशिएबल का। उसके बाद में नेक्स्ट आता है सेक्शन 124। सेक्शन 124 क्या बताता है, सेक्शन 124 डिफाइन करता है स्पेशल क्रॉसिंग के बारे में, है ना। तो ध्यान दीजिएगा, कोई चेक है और इस चेक में अगर दो क्रॉस लाइनों के बीच में, है ना, जैसे लिख, किसी बैंक का नाम लिख दिया, जैसे लिख दिया बैंक ऑफ बड़ौदा, है ना, ऐसे लिख दिया है, है ना, बैंक ऑफ बड़ौदा, या एक चेक है और यहां दोनों के बीच में लिख दिया गया है बैंक ऑफ इंडिया, ऐसे लिख दिया दोनों लाइनों के बीच में। यानी यहां पर स्पेशल क्रॉसिंग का मतलब क्या है कि यहां पर जो एक तरीके से डायरेक्ट किया जा रहा है, स्पेसिफाइड किया गया है या एड्रेस किया गया है किसी बैंक को, है ना, किसी बैंक को। अगर दोनों लाइनों के बीच में किसी बैंक का नाम आ जाता है तो समझिएगा वो क्रॉसिंग कैसी है, स्पेशल क्रॉसिंग है। अब इस चेक का जो पेमेंट है, है ना, इस चेक को कहां जमा किया जा सकता है, उस बैंक में ही जमा कर सकते हैं जिसका नाम इसके ऊपर लिखा गया है, ठीक है। जैसे ये है, दोनों लाइनों के बीच में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया लिखा हुआ है, या ऐसा भी हो सकता है एसबीआई लिखा हुआ है और नीचे अकाउंट पे लिखा हो, तो ये भी स्पेशल क्रॉसिंग में काउंट होगा। और यहां पर अगर बैंक का नाम लिखा हुआ है और नीचे लिखा हुआ है नॉट नेगोशिएबल, तो ये भी स्पेशल क्रॉसिंग ही मानी जाएगी। तो समझिएगा स्पेशल क्रॉसिंग का, स्पेशल क्रॉसिंग का मतलब ये हुआ कि अगर दोनों लाइनों के बीच में किसी बैंक का नाम लिखा हुआ है तो जिस बैंक का नाम लिखा हुआ है वहीं पर इस चेक को जमा किया जा सकता है। 123 जनरल क्रॉसिंग, आ, नासिर आप इस, इसका रिकॉर्डेड वीडियो हम आपको दे देंगे, ठीक है, रिकॉर्डेड वीडियो इसका आपको मिल जाएगा, तो आप उसको एक बार रिपीट करके देख लेना, है ना। इससे क्या होगा कि हमारे पास लिमिटेड टाइम होता है तो हम अपना जो सेशन है वो कंप्लीट नहीं कर पाएंगे, ओके, तो उसका रिकॉर्डेड वीडियो आपको मिल जाएगा, तो उसको देख लेना। फिर भी कोई क्वेश्चन रह जाता है आपके दिमाग में, कोई क्वेरी हो तो कमेंट कर दीजिएगा नीचे, मैं उसका आंसर कर दूंगा। चलो बढ़ते हैं आगे। आ, तो ये था हमारा यहां पर सेक्शन 124 स्पेशल क्रॉसिंग तक। चलिए अब कुछ अच्छे क्वेश्चन मैं आपके लिए लेकर आया हूं, इन क्वेश्चन को पढ़िए और बताइए कि what is the right answer of this question. पढ़िए जल्दी से इस क्वेश्चन को पढ़िए।
विकास देखो, नॉट नेगोशिएबल का मतलब क्या हुआ, अगर दोनों लाइनें हैं, है ना, और यहां पर लिखा हुआ है नॉट नेगोशिएबल, ऐसा लिखा हुआ है, है ना, और ये किसके नाम पर है, पे टू मिस्टर जेड, और मिस्टर जेड इसको एंडोर्समेंट करना चाहता है किसके नाम पर, मिस्टर ए के नाम पर। किसके नाम पर ट्रांसफर करना चाहता है, मिस्टर ए के नाम पर ट्रांसफर करना चाहता है, ठीक है। तो जब यहां पर इस चेक की बैक साइड में क्या बात करते हैं, ये इस, इस चेक का बैक साइड है, है ना, तो बैक साइड है तो इसमें मिस्टर जेड क्या करेगा, अपने सिग्नेचर करेगा और साइन करने के बाद बोला है पे टू मिस्टर ए, ऐसा लिख रहा है, है ना, तो एंडोर्समेंट कर रहा है। तो यहां पर मिस्टर जेड से जो सारे के सारे राइट हैं इस चेक के ऊपर वो ट्रांसफर हो जाएंगे किसके पास, मिस्टर ए के पास, ठीक है। तो यहां पर जो नॉट नेगोशिएबल है उसमें यह कहा गया है कि जितने राइट मिस्टर जेड के पास में थे, है ना, जो राइट मिस्टर जेड के पास थे, जितना बेटर टाइटल मिस्टर जेड के पास था, इसके पास वो राइट, इसके पास क्या होता है, इसके पास उतने राइट नहीं होते हैं आगे ट्रांसफर करने के लिए मिस्टर जेड को। मतलब जो बेटर टाइटल इसके पास है, इससे बेटर टाइटल ये मिस्टर ए को ट्रांसफर नहीं कर सकता। ये बताता है कौन, ये डिफाइन करता है not negotiable. Amit Chandra, JAIIB के लिए हमने कोर्स डिजाइन किया है जिसमें पूरा का पूरा सिलेबस हम कवर कर रहे हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखिएगा, है ना, जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर ही जो JAIIB कोर्स है उसका लिंक दिया गया है, उसके ऊपर क्लिक करना। तो क्लिक करने के बाद में यहां पर आप स्टोर डॉट अड्डा टू फोर सेवन पर जाएंगे तो वहां पर JAIIB का पूरा कोर्स आपको मिल जाएगा, है ना। कोड यूज कीजिएगा, कोड यूज कीजिएगा वाई वन नाइन फाइव, है ना। और अगर आज आप ये कोड यूज करेंगे तो आपको बहुत अच्छा डिस्काउंट भी इसके ऊपर मिल जाएगा। तो स्टेल चेक का मेरे पास में आंसर आया है, विकास ने डी आंसर किया है, राजमोहन ने भी आंसर दिया है, स्वप्ना रानी ने भी आंसर किया है। ओके चलो, तो यहां पर चलिए जान लेते हैं। तो स्टेल चेक कौन सा चेक होता है? स्टेल चेक वो चेक होते हैं जिस डेट में वो चेक इशू किया गया है और उस चेक की जो डेट है वो एक्सपायर हो गई है, है ना। तो एक्सपायर जो डेट है हम काउंट करते हैं थ्री मंथ से, तीन महीने से काउंट करते हैं। अगर किसी चेक के ऊपर डेट मेंशन की गई है जैसे एक एक दो हजार बीस, ट्वेंटी ट्वेंटी मेंशन किया गया है और तीन महीने के अंदर, अगर थ्री मंथ्स के अंदर ये चेक बैंक में प्रेजेंट नहीं किया जाता है और तीन महीने के बाद पेमेंट के लिए बैंक में आता है तो बैंक ऐसे चेक का पेमेंट नहीं करेगा। ये चेक कहलाएंगे स्टेल चेक।
है ना। इनवैलिड नहीं होते हैं चेक, तो वैलिड ही होते हैं, लेकिन यहां पर रिस्क है इन चेक को पेमेंट करने में, इसलिए बैंक इसका पेमेंट नहीं करता, ठीक है। तो ऐसे चेक को हम कर देते हैं, क्या क्या लिखते हैं इसके ऊपर, रेफर टू ड्रॉवर, है ना। इनसफिशिएंट फंड या बाउंस नहीं इसको मेंशन करते, ये चेक हम क्या क्या, क्या रेफर करते हैं ड्रॉवर को, हम रेफर टू ड्रॉवर लिखते हैं इसके ऊपर। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा फोर। चलो इस चेक का बताइए what is the right answer of this question. Swapna Rani, मैं अभी दो सेशन अभी और लेकर आऊंगा Negotiable Instrument Act के, है ना, तो उसमें मैं और आपको और ज्यादा एग्जाम्पल बताऊंगा और ज्यादा एग्जाम्पल आपके लिए लेकर आऊंगा, तो उन वीडियो को देखते रहिएगा, है ना। हमारे जो सेशन हो रहे हैं उनको आप लगातार देखते रहिए, ज्वाइन करते रहिए हमें, तो ये आपको धीरे धीरे बातें समझ में आ जाएंगी, क्योंकि एक एक वर्ड जब क्लियर होता जाएगा ना तो पूरी कहानी आपको समझ में आ जाएगी। चलो जल्दी से पढ़ो इस क्वेश्चन को, बताओ what is the right answer of this question. Cross cheque का मतलब पूछा गया, what is the meaning of cross cheque. अगर सेशन आपको अच्छा लग रहा है, है ना, बढ़िया इंफॉर्मेशन आपको मिल रही है, आपके एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, तो इस सेशन को लाइक भी करते चलिएगा, ठीक है। अगर आप लोगों से हमें सिर्फ एक लाइक he तो चाहिए होता है, ठीक है। अगर आप लाइक करते हैं तो हमारा, हम मोटिवेट होते हैं, हमें अच्छा लगता है कि आप लोग जो कंटेंट हम आपको दे रहे हैं आप पसंद कर रहे हैं। चलो आगे बढ़े, तो यहां पर अगर हम बात करते हैं क्रॉस चेक की, क्रॉस चेक का मतलब क्या हो जाएगा, अभी मैंने बताया था, अगर किसी चेक के ऊपर दो पैरेलल लाइन खींच दी गई, ठीक है, तो वो चेक कैसा हो जाएगा, क्रॉस चेक हो जाएगा। और तो यहां पर राइट आंसर क्या है, राइट आंसर है सी, है ना, ये थोड़ा सा नीचे हो गया है, ये एरो यहां पर आएगा C. Putting two line across the top left of the cheque, asking bank to pay cash to pay through account only, है ना। थोड़ा सा इसमें क्या किया है, आपको घुमाया गया है। आप बोलोगे कि चेक का पेमेंट तो कैश में नहीं होता, है ना, लेकिन इसने थोड़ा सा इसको घुमा के लिखा हुआ है। क्या बोला है कि bank to pay cheque to pay through account only, मतलब पहले उस चेक का पेमेंट क्या होगा, पहले वो पैसा बैंक अकाउंट में आएगा, फिर उस बैंक अकाउंट से हम क्या करेंगे, उसका कैश में पेमेंट कस्टमर को देंगे, है ना। ऐसा भी तो होता है कई बार कोई कस्टमर आपके लिए आपके पास में चेक लेकर आता है, तो आप क्या करते हैं, पहले उस चेक को, अगर वो क्रॉस चेक है, कस्टमर के अकाउंट में डिपॉजिट करेंगे, फिर उससे बोलेंगे एक विड्रॉल जो स्लिप है वो फिल कर दो, फिर उस विड्रॉल स्लिप से हम उसको पैसा विड्रॉल करा देते हैं, है ना। तो यही बात इसमें लिखी गई है। चलो तो यह नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी के लिए, इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए और बताइए what is the right answer of this question. इस तरह के जो क्वेश्चन है वो वन मार्क्स के आते हैं, एक नंबर का क्वेश्चन आता है ऐसा, वन मार्क का क्वेश्चन आता है, है ना। JAIIB का जब एग्जाम होता है एक नंबर का क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है, तो इसको ध्यान से पढ़िए और बताइए what is the right answer of this question.
पढ़ा आपने क्वेश्चन? स्वप्ना रानी आंसर कर चुके हैं, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। तो यहां पर क्वेश्चन है, when bank pays a forge cheque it does not get a discharge since a forge instrument is not a mandate of the customer, where the bank debit such cheques it has to restore the amount even if the forgery is done cleverly. The burden of proof forgery lies with the drawer. Which of the following bank will get protection under section 131 for cross check? तो इसके बारे में तो मैं अभी आप, आप सभी को डिस्कस कर रहा था, है ना, इसके बारे में तो बताया था। जो सेक्शन 131 है वो प्रोटेक्शन देता है किसको? कलेक्टिंग बैंक को। किसको प्रोटेक्शन देता है? कलेक्टिंग बैंक को देता है। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलो इस क्वेश्चन को पढ़ो जल्दी से, बताओ क्या, क्या आंसर होगा। ये तो आसानी क्वेश्चन है। Bank get protection for payment of order cheques with forge endorsement. A bank should ensure that payment is made in due course. B, endorsement is not forge. C, drawer has attested signatures of the payee. D, both 1 and 2। तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा इसका payment is made in due course. तो उस केस में बैंक को प्रोटेक्शन मिल जाता है, है ना। सिग्नेचर को अटेस्ट करने से तो कोई मतलब है नहीं। चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, a cheque has been deposited by a customer with his bank for collection, allows overdraft against the security thereof, the bank becomes A holder of the cheque, B holder in due course, C holder for value, D drawer of the cheque. Question को समझो जल्दी से, है ना। अगर क्वेश्चन का, क्वेश्चन का मीनिंग आपको समझ में नहीं आया तो मुझसे पूछ लेना, है ना, मैं आपको बता दूंगा कि क्वेश्चन में क्या पूछना चाह रहा है, है ना। तो अगर हम यहां पर बात करते हैं, जैसे अगर हम यहां पर बात करते हैं कि एक चेक है और ये चेक 1 लाख रुपए का है, कितने का है? 1 लाख रुपए का है, और मिस्टर इसमें यहां पर लिखा हुआ है
चलो दोबारा से बनाता हूं। एक चेक है, है ना, पे में लिखा हुआ है मिस्टर जेड, और ये जो चेक है वन लाख रुपीस का है। कितने का है? एक लाख रुपए का है। ड्रॉवर के सिग्नेचर है यहाँ पर। ये चेक कलेक्शन के लिए आपकी ब्रांच में आता है, आपकी ब्रांच में कलेक्शन के लिए चेक आता है, और इस चेक को लेकर कौन आता है? मिस्टर जेड, है ना, क्योंकि मिस्टर जेड का ही आपके यहाँ पर बैंक अकाउंट है। तो अब ये जो चेक है आपने कलेक्शन के लिए आगे दूसरे बैंक के पास भेजा, ठीक है। अब तो कलेक्शन बहुत फास्ट हो जाता है, है ना, लेकिन पहले टाइम लगता था। तो यहां पर अब जो जिस बैंक के पास कलेक्शन के लिए भेजा है, जो पेइंग बैंक है, वहां से पेमेंट आने में टाइम लगेगा, ठीक है। लेकिन मिस्टर जेड बोल रहा है मुझे पैसा अभी चाहिए, मुझे अभी अर्जेंट रिक्वायरमेंट है, मुझे पैसा चाहिए, इस चेक के अगेंस्ट में आप अपने बिहाफ पर मुझे पैसा दे दो। तो इस केस में बैंक क्या करता है, क्योंकि ये जो मिस्टर जेड है बैंक का इंपॉर्टेंट कस्टमर है, तो बैंक ने क्या किया, मिस्टर जेड को इस एक लाख रुपए के चेक के अगेंस्ट में फिफ्टी थाउजेंड रुपीज अभी दे दिए, है ना। इसको बोला फिफ्टी थाउजेंड रुपीज तुम्हें तब मिल जाएंगे जब तुम्हारा पैसा वहां से, जो पेइंग बैंक है वहां से आ जाएगा, ठीक है। अभी तुम फिफ्टी थाउजेंड रुपए ले जाओ इस चेक के अगेंस्ट में, ठीक है। तो यहां पर बैंक ने उस चेक के अगेंस्ट में अभी तुरंत बेसिस पर यहां पर फिफ्टी थाउजेंड दे दिए, किसको? मिस्टर जेड को। तो यही पूछा गया है कि इस केस में बैंक क्या कहलाएगा, है ना, holder of the cheque, holder in due course, holder for value, drawer of the cheque, ये आपसे पूछा गया है ना। तो यहां पर ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था, ठीक है, ये रिकॉर्ड क्वेश्चन मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा होल्डर फॉर वैल्यू, है ना। क्या होगा राइट आंसर? राइट आंसर है holder for value. Two marks का क्वेश्चन है ये, जो क्वेश्चन है इस तरह के क्वेश्चन टू मार्क्स के आते हैं JAIIB के एग्जाम में। जब आप JAIIB या डीबीएफ का एग्जाम देने जाते हैं, है ना, तो इस तरह के जो क्वेश्चन है, ऐसे जो क्वेश्चन है वो केस स्टडी के रूप में आते हैं और टू मार्क्स के होते हैं। टू मार्क्स के दस ही क्वेश्चन होते हैं और तीन चार क्वेश्चन कर लो, हंड्रेड परसेंट फर्स्ट अटेम्प्ट में पास हो जाओगे या सिंगल अटेम्प्ट में पास कर लोगे। इस क्वेश्चन को पढ़िए ध्यान से और बताइए what is the right answer of this question. चलो पढ़ते हैं इस क्वेश्चन को और देखते हैं क्या कहना चाह रहा है इस क्वेश्चन में। X issued a cheque in favour of Life Insurance Corporation of India for rupees twelve thousand four hundred fifty six being annual premium payment. The balance in the account is rupees twelve thousand eight rupees. Bank made the made the payment by creating OD without any request from X.
Conserving that X has been maintaining the account for a long period in that was a important payment. When the notice has to send X to pay the balance in overdraft along with the interest, he thanks the bank for payment of check but refuses to pay as he has never given his consent to create an overdraft. है ना। चलो क्वेश्चन को समझ लो क्या कहना चाह रहा है, क्वेश्चन में क्या बताना चाह रहा है। एक्स ने जो एक्स है, है ना, X issued a cheque in favour of life insurance. जो यहाँ पर जो लाइफ इंश्योरेंस है, एलआईसी है, एलआईसी के फेवर में, ठीक है, मिस्टर एक्स ने एक चेक इशू कर दिया और चेक कितने का है, 12456 का, है ना, 12,456 रुपीस का ये चेक है, है ना। और यहां पर जो मिस्टर एक्स है उसको क्या करना है, मिस्टर एक्स को प्रीमियम का पेमेंट करना है, किसको, एलआईसी को। तो एलआईसी ने ये चेक भेजा किसके पास, बैंक के पास में। तो जब ये चेक क्लियरिंग के लिए बैंक के पास में गया तो अकाउंट में बैलेंस कितना था, 12008, है ना, ये अकाउंट में उस टाइम पर बैलेंस था। तो बैंक ने क्या किया, इसके अकाउंट में जो रिमेनिंग अमाउंट है, है ना, जो रिमेनिंग अमाउंट है, ठीक है, ये कंप्लीट तो नहीं हो रहा है, जो रिमेनिंग अमाउंट है उस रिमेनिंग अमाउंट का एक ओडी क्रिएट कर दिया, ओवरड्राफ्ट, मतलब इसके अकाउंट में माइनस में बैलेंस आ गया उतना, है ना। इसमें से माइनस कर लेते हैं 12456, है ना, तो कितने का, 448 रुपीज का ओडी क्रिएट कर दिया। तो माइनस में इसके अकाउंट में आ गया कितना, 448 रुपीज। अब ये जो 448 रुपीज है, 448 रुपीज है, ये बैंक को किससे वसूलने हैं, किससे लेने हैं, मिस्टर एक्स से, है ना। तो बैंक ने सोचा कि ये एलआईसी को एक इंपॉर्टेंट पेमेंट है कस्टमर की, किस, कितने की, 12,456 रुपीज की, लेकिन अकाउंट में उतना बैलेंस नहीं था, तो ओडी मारा इसके अकाउंट में 448 रुपीज का और एलआईसी को ये प्रीमियम का पेमेंट कर दिया। अब उसके बाद में जब कस्टमर ने एक नोटिस भेजा किसके पास, एक्स के पास में, कि आपको बैंक को 448 रुपीस देने हैं जो आपके अकाउंट में ओडी क्रिएट किया गया है, ठीक है, और एलआईसी का जो प्रीमियम की पेमेंट के लिए एक चेक आया था, हमने आपके बिहाफ पर उसका पेमेंट कर दिया, ठीक है। और जब बैंक इस चेक का पेमेंट कर रहा था तो उस टाइम उस टाइम पर बैंक ने कस्टमर को नहीं बताया, बिना बताए ही यहां पर उसके अकाउंट में ओडी कर दिया। जब यह नोटिस कस्टमर के पास में गया तो कस्टमर ने बैंक को एक thanks letter भेजा कि आपने ऐसा किया, बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपने ये जो अमाउंट है, ये जो अमाउंट है ये मुझसे पूछकर इसका पेमेंट नहीं किया, तो मैं 448 रुपए का पेमेंट आपको नहीं करूंगा। तो इस केस में बैंक के पास क्या ऑप्शन अवेलेबल है, इन चारों ऑप्शन में से आपको सिलेक्ट करना है।
है ना। इन चारों ऑप्शन में से आपको सेलेक्ट करके बताना है कि राइट आंसर क्या होगा। पहला है bank created OD on its own due to which it has no right to demand the money for customers. B कहता है bank acted negligently by making the payment without sufficient balance. C कहता है bank can recover the amount along with interest since the customer has accepted payment of the cheque by thanking the bank for payment. D कहता है bank can recover the amount of OD because the that money become payable to the bank on demand. तो यहां पर अगर हम बात करते हैं तो इसका जो राइट आंसर है, राइट आंसर है इसका सी। सी राइट आंसर क्या हो जाएगा, क्योंकि एक्स ने बैंक को थैंकिंग लेटर भेज दिया और थैंकिंग लेटर भेजने का मतलब है कस्टमर ने, मिस्टर एस एक्स ने एक्नॉलेजमेंट दे दिया, किसको, बैंक को, है ना। और जैसे ही बैंक के पास एक्नॉलेजमेंट आया वैसे ही कस्टमर लाइबल हो गया, और जैसे ही कस्टमर लाइबल होगा अब यहां पर हम प्रिंसिपल और इंटरेस्ट अमाउंट दोनों उससे रिकवर कर लेंगे। अगर कस्टमर यहां पर थैंकिंग लेटर ना भेजता, है ना, तो उस केस में ये जो 448 रुपीज है इसकी लायबिलिटी बैंक के ऊपर क्रिएट हो जाती, ये बैंक को ही बियर करना पड़ता, है ना। अगर हम कस्टमर के अकाउंट में कस्टमर की मर्जी के बिना, कस्टमर को पूछे बिना डेबिट कर देते हैं तो उस केस में बैंक के ऊपर लायबिलिटी क्रिएट हो जाती है, है ना। तो चलिए यहाँ ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में आते रहते हैं, तो ध्यान दीजिएगा।
क्वेश्चन रहता है तो आप यहाँ पर मुझे डिस्कस बता सकते हैं, है ना। चैट, चैट में आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपके जो कमेंट है उनको पढ़ लेता हूँ, तो उससे क्या होता है आपके जो डाउट है वो क्लियर होते चलेंगे। चलिए बढ़ते हैं आगे, तो समझ लेते हैं नॉट नेगोशिएबल क्या है। देखो अगर हम नेगोशिएबल की बात करते हैं, नेगोशिएबल का मतलब क्या होता है, है ना। मैंने आपको नेगोशिएबल के बारे में बताया था कि जब एक पार्टी से दूसरे पार्टी के पास कोई भी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट, है ना, क्या होता है, ट्रांसफर होता है, ट्रांसफरेबल है, उसे नेगोशिएशन कहते हैं या नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट कहते हैं। ऐसे इंस्ट्रूमेंट, ऐसे लिखित पत्र जो ट्रांसफरेबल होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं, उसको नेगोशिएशन या यहां पर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट कहते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि हमारे पास में कुछ चेक आते हैं, जैसे आपने भी देखा होगा अगर जब आप आईटीआर फाइल करते हैं, इनकम टैक्स, टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं, उसमें इनकम टैक्स, जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है उसकी तरफ से जो रिफंड के, है ना, रिफंड वाले चेक आपको मिलते हैं, उसमें मेंशन रहता है नॉट नेगोशिएबल। तो इसका मतलब क्या हुआ, देखो जब यहां पर दो लाइनों के बीच में नॉट नेगोशिएबल लिखा रहता है ना, जब मेंशन रहता है, तो इसका मतलब ये नहीं, इसका मतलब ये नहीं कि इसको किसी अदर पार्टी के पास ट्रांसफर नहीं कर सकते, ऐसा बिल्कुल नहीं है, है ना। अगर आप नॉट नेगोशिएबल का मीनिंग निकाले, निकालने बैठेंगे डिक्शनरी के हिसाब से, तो आप बोलेंगे कि ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिसको ट्रांसफर नहीं किया जा सकता, लेकिन ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल गलत हो जाएगा, है ना। नॉट नेगोशिएबल का मतलब, मतलब ये नहीं है कि उसको ट्रांसफर नहीं कर सकते, ट्रांसफर कर सकते हैं। अगर ट्रांसफर कर सकते हैं तो फिर नॉट नेगोशिएबल जो कंडीशन है उसका मतलब क्या हुआ, आइए इसको एक एग्जाम्पल के साथ में समझ लेते हैं। चलो, जैसे एक पार्टी है एक्स,
है ना, एक्स नाम की एक पार्टी है और इसने वाई नाम की पार्टी को एक नोट नेगोश-, यहाँ पर एक नेगो, जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है वो ट्रांसफर कर दिया, है ना। जो एक्स नाम की पार्टी है उसने वाई नाम की पार्टी को एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट, जैसे मैं इसको नाम दे देता हूं, this is a known as bill of exchange. क्या है ये? बिल ऑफ एक्सचेंज है। और इसमें यहां पर मेंशन कर दिया, यहां पर मेंशन किया क्या? नोट नेगोशिएबल, यहां पर मेंशन कर दिया नोट नेगोशिएबल। तो अब यहां पर अगर वाई की बात करते हैं तो वाई यहां पर फ्री है, है ना। वाई क्या है यहां पर? फ्री है। किसको? किसी को भी ट्रांसफर कर सकता है, जो चेक उसके पास में आया है, जो उसके पास इसमें राइट है, है ना, क्योंकि वाई की यहां पर इसमें कंसिडरेशन है, गुड फेथ है, और जो टाइम, टाइम है यहां पर, यानी बिफोर मैच्योरिटी, है ना, मैच्योरिटी के अंदर ही ये क्या कर सकता है, किसी अदर पार्टी को ट्रांसफर कर सकता है। लेकिन हुआ क्या, जो न, नो, ये बिल ऑफ एक्सचेंज वाई नाम की पार्टी को मिला, वाई नाम की पार्टी से ये खो गया, इससे मिस हो गया। और यहां पर एक पार्टी है जिसको ये खोया पाया इंस्ट्रूमेंट मिल गया, है ना। किसके हाथ में है अभी ये? आर नाम की जो पार्टी है इसके हाथ में है। अब ये बताओ, जो खोया पाया बिल ऑफ एक्सचेंज है किसको मिला? आर को मिला है। क्या आर की इसमें कंसिडरेशन है? बिल्कुल नहीं है। क्या गुड फेथ में है इसके पास? नहीं है। बिफोर मैच्योरिटी हो सकता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहां पर जो आर है, आर का जो टाइटल है वो इस बिल ऑफ एक्सचेंज में डिफेक्टिव है, है ना। कैसा टाइटल है? डिफेक्टिव है। तो यहां पर आर अगर इसे किसी अदर पार्टी को ट्रांसफर करता है तो इसको इफेक्टिव नहीं बना सकता। मान लेते हैं आर ने ये पी नाम की पार्टी को ट्रांसफर कर दिया, है ना। क्या पी नाम की पार्टी जानती है कि आर को ये जो बिलो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है वो खोया पाया मिला है? बिल्कुल नहीं पता, है ना। लेकिन यहां पर पी को जब ये आर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफर करता है तो जब वो पी के पास जाता है तो पी के पास पे, पी, पास में भी जो टाइटल है वो कैसा जाता है? डिफेक्टिव टाइटल है, है ना। कैसा टाइटल है? डिफेक्टिव टाइटल है। तो ये डिफाइन करता है, ये बताता है कौन? नोट नेगोशिएबल। बस यही छोटा सा मीनिंग है नोट नेगोशिएबल का। I hope सभी को क्लियर हो गया होगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। उसके बाद में अब यहां पर हम समझ लेते हैं सेक्शन 63, है ना। बात करते हैं सेक्शन 63 की। सेक्शन 63 में क्या डिफाइन किया गया है, क्या बताया गया है? तो सेक्शन 63 में डिफाइन किया गया है ड्रॉइज टाइम फॉर डिलिबरेशन, है ना। तो यहां पर क्या बोला गया है, the holder must if so required by drawee of a bill of exchange presented to him for acceptance allowance allow the drawee 48 hours to consider whether he will accept it. आइए इसके बारे में जान लेते हैं, समझ लेते हैं क्या कहना चाह रहा है। देखो यहां पर अगर हम बिल ऑफ एक्सचेंज की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं? बिल ऑफ एक्सचेंज की।
है ना। बिल ऑफ एक्सचेंज में तीन पार्टी हैं, है ना, कौन कौन सी? एक है ड्रॉवर, एक है ड्रॉई और एक है पे, ठीक है। तो यहां पर अगर हम ड्रॉवर की बात करते हैं, ड्रॉवर कौन व्यक्ति है? जो बिल ऑफ एक्सचेंज का मेकर होगा। कौन है? जो मेकर है या इसका राइटर है, वही कौन होगा? ड्रॉवर होगा, है ना। इसके बारे में मैंने फर्स्ट लेक्चर में आप सभी को बताया था। तो यहां पर ये जो बिल ऑफ एक्सचेंज है इसका मेकर है ड्रॉवर, तो इसने यहां पर पे में लिख दिया मिस्टर जेड, तो पे कौन हुआ? मिस्टर जेड। तो ये जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है, मान लेते हैं ये कोई बिल ऑफ एक्सचेंज है, बिल ऑफ एक्सचेंज है, है ना, ये क्या है? Bill of exchange. तो यहां पर जो ड्रॉवर है, ड्रॉवर ने ऑर्डर दिया, क्या किया? ऑर्डर दिया किसको? ड्रॉई को, कि यहां पर ये टेन थाउजेंड रुपीज का जो अमाउंट है ये पे कर दो किसको? मिस्टर जेड को। अब उसके बाद में ड्रॉवर ने ये जो इंस्ट्रूमेंट है ये भेजा किसके पास में? ड्रॉई के पास में। क्या करने के लिए? एक्सेप्ट करने के लिए। क्या करने के लिए? एक्सेप्ट करने के लिए। तो ड्रॉई के पास कितना टाइम है, कितना समय है इसको एक्सेप्ट करने का, कितने टाइम के अंदर इसको एक्सेप्ट करके वापस रिटर्न करना है किसको? ड्रॉवर को। तो इसके लिए जो सेक्शन 63 है वो डिफाइन करता है, वो बताता है कि ड्रॉई के पास 48 आवर होते हैं, 48 घंटे का समय, 48 आवर्स का समय होता है इस बिल ऑफ एक्सचेंज को एक्सेप्ट करने के लिए। अगर ड्रॉई इसको 48 आवर्स के अंदर, 48 घंटे के अंदर एक्सेप्ट नहीं करता तो इसको डिसऑनर माना जाएगा। क्या होगा? इसको डिसऑनर माना जाएगा। आई होप सभी को ये बात क्लियर हो गई होगी, ठीक है। सेशन को लास्ट तक देखिएगा, जिससे आपको आज मैं दो इंपॉर्टेंट जो कॉन्सेप्ट हैं और एग्जाम में हर बार क्वेश्चन आ रहा है प्रोटेस्ट को लेकर, है ना, और यहाँ पर नोटिंग को लेकर, है ना, ये दोनों कॉन्सेप्ट आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं। और यहां पर इसके जो, अ, एमसीक्यू है, मल्टीपल जो चॉइस क्वेश्चन है, वो भी आपके लिए लेकर आया हूं, तो हमारे साथ में लास्ट तक जुड़े रहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है सेक्शन 65। अगर हम सेक्शन 65 की बात करते हैं, स्वप्ना रानी भी हमारे साथ में जुड़ गई हैं। मुझे लगता है जो नोट नेगोशिएबल है वो स्वप्ना रानी ने ही पूछा था, ठीक है। स्वप्ना रानी, हमने नोट नेगोशिएबल क्या होता है उसको एग्जाम्पल के साथ में डिफाइन कर दिया है, ठीक है। इस वीडियो के खत्म होने पर इसका जब रिकॉर्डेड वीडियो आपको मिल जाएगा तो उसको आप देख लीजिएगा। चलिए सभी को गुड इवनिंग। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहां पर सेक्शन 65, सेक्शन 65 की बात करते हैं तो आवर्स ऑफ प्रेजेंटमेंट, है ना। यहां पर अगर हम आवर्स ऑफ प्रेजेंटमेंट की बात करते हैं तो आवर्स ऑफ प्रेजेंटमेंट में क्या आ जाएगा, आइए इसके बारे में जान लेते हैं, समझ लेते हैं। देखो यहां पर अगर हम बात करते हैं, अगर हम बात करते हैं, चलो बैंक की ही बात, बात कर लेते हैं यहाँ पर, है ना, किसी बैंक ब्रांच का ले लेते हैं एक एग्जाम्पल। यहां पर एक पार्टी है मिस्टर ए, और मिस्टर ए यहां पर एक ड्रॉवर है। इन्होंने एक चेक इश्यू किया और पे में नाम लिखा मिस्टर वाई, है ना, पैसा किसको मिलना चाहिए, मिस्टर वाई को मिलना चाहिए। अब उसके बाद में मिस्टर वाई इस चेक को लेकर बैंक में गए, है ना, और यहां पर बैंक में प्रेजेंट किया, और ये जो, जो मिस्टर वाई है ये पहुंचे, कब पहुंचे, शाम को सात बजे, सेवन पी एम, है ना, शाम को सात बजे पहुंचे, क्या लेकर, चेक लेकर, कि मुझे इस चेक का पेमेंट कर दीजिए। अब ये बताओ कि क्या जो सेवन पी एम है, है ना, सेवन पी एम है, क्या वो वर्किंग आवर रहेंगे, है ना। तो यहां पर बैंक में जो वर्किंग आवर हैं वो डिफाइन रहते हैं, है ना। तो यहां पर ये जो सेक्शन 65 है ये यही बताता है कि जब जो पेई है पेमेंट के लिए किसी बैंक या ड्रॉई के पास में, किसके पास में, ड्रॉई के पास में जब ये नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट लेकर जाएगा तो किस टाइम पर इसको प्रेजेंट करने हैं, या तो जो बिजनेस आवर्स हैं, है ना, जो बिजनेस आवर्स हैं उसमें प्रेजेंट करना है, जैसे टेन टू फाइव या नाइन टू फाइव इस तरह के जो करना है, या बैंक ब्रांचेस में जैसे कहीं कहीं पर देखने को मिलता है टेन टू फोर, है ना, मॉर्निंग में टेन ए एम से इवनिंग में फोर पी एम तक एक्सेप्ट किए जाते हैं, है ना। तो इस तरीके से जो उसके हिसाब से यहाँ पर डिफाइन किए गए हैं, जो बताया गया है, ठीक है, उसके हिसाब से इसको यहाँ पर एक्सेप्ट करना है। यानी जब भी जब भी यहाँ पर पेई बैंक में या ड्रॉई के पास में नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को प्रेजेंट करेगा तो वो बिजनेस आवर्स होने चाहिए या बैंकिंग आवर्स में ही प्रेजेंट करना है, तभी उसको पेमेंट मिलेगा। चलो बढ़ते हैं आगे। उसके बाद में नेक्स्ट आता है सेक्शन 80। अगर हम सेक्शन 80 की बात करते हैं तो सेक्शन 80 क्या डिफाइन करता है, सेक्शन 80 बताता है interest when no rate specified, है ना। जैसे समझ लेते हैं इसको भी, मिस्टर ए है, है ना, मिस्टर ए हैं, ये ड्रॉवर हैं, और उसके बाद में यहां पर भी ये ड्रॉई है, ठीक है, और मान लेते हैं यहां पर जेड है, ये पेई है एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में। अब उसके बाद में ए क्या करता है, एक बिल ऑफ एक्सचेंज राइट करता है और इसको भेजता है किसके पास, ड्रॉई के पास। ड्रॉई इसको एक्सेप्ट कर लेता है, ठीक है, एक्सेप्ट करने के बाद में ये आ जाता है किसके पास में, पेई के पास में, और पेई को ये पैसा मिलेगा आफ्टर थर्टी डेज, तीस दिन के बाद में। अब उसके बाद में थर्टी डेज के बाद में जब यहां पर पेई ने इसको प्रेजेंट किया ड्रॉई के पास, किसके लिए, पेमेंट के लिए, किसके लिए, पेमेंट के लिए। अब यहां पर, यहां पर जो ड्रॉई है वो पेई को पेमेंट नहीं देता, डिफॉल्ट कर जाता है, है ना। और डिफॉल्ट होने के बाद में अब यहां पर ड्रॉवर की तरफ से या पेई की तरफ से, है ना, क्या होता है, एक नोटिस जाता है किसके पास में, ड्रॉई के पास में, तो जिस दिन ये नोटिस सेंड किया जाएगा, जिस दिन ये नोटिस भेजा जाएगा, है ना, किसके पास, ड्रॉई के पास में, ड्रॉई के पास में जिस दिन ये नोटिस पहुंच जाएगा वहीं से इसके ऊपर इंटरेस्ट कैलकुलेशन स्टार्ट हो जाएंगी। जो डिफॉल्टेड अमाउंट है उसके ऊपर इंटरेस्ट कैलकुलेशन स्टार्ट हो जाएंगी। अगर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में वो रेट ऑफ इंटरेस्ट मेंशन नहीं है, कुछ भी डिफाइन नहीं किया गया है, तो उस केस में यहां पर जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो किस रेट से चार्ज किया जाएगा, वो रहेगा 18% पर एनम, है ना, जो 18% 18% पर एनम के हिसाब से रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज किया जाएगा। आई होप इतनी बात सभी को क्लियर हो गई होगी। ये कब डिफाइन किया, किसमें डिफाइन किया गया है, सेक्शन 80 में। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है। इस सेक्शन को आपको याद रखना है। यहां पर परसेंटेज होगा 18%। When the party charge uh, is the endorser of an instrument dishonored by non-payment, he is liable to pay interest only from the time that he receive notice from the dishonor. जैसे ही उसको डिसऑनर का जो नोटिस है रिसीव हो जाएगा, जो एंडोर्सर होगा उसको 18% पर एनम के हिसाब से रेट ऑफ इंटरेस्ट पे करना है। चलिए बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट आता है सेक्शन 82। सेक्शन 82 क्या डिफाइन करता है, डिस्चार्ज फ्रॉम लायबिलिटी, है ना। यहां पर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में कोई भी पार्टी अपनी लायबिलिटी से कब डिस्चार्ज हो जाएगी, अपनी जो लायबिलिटी है उससे कब आजाद हो जाएगी, तो उसके लिए यहां पर तीन कंडीशन बताई गई हैं। किसमें, सेक्शन 82 में। पहली कंडीशन है बाय कैंसिलेशन। अगर यहां पर होल्डर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को कैंसिल कर देता है, है ना, जैसे एक्सेप्टर, एंडोर्सर नेम, है ना, इनमें से किसी को भी कैंसिल कर देता है, एक्सेप्टर्स का नाम कैंसिल कर देता है, एंडोर्सर का नाम कैंसिल कर देता है, with intent to discharge him, उनको डिस्चार्ज करने के लिए, तो वो इस नोट जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है उसकी लायबिलिटी से डिस्चार्ज हो जाती है। उसके बाद में by release to a holder thereof who otherwise discharge such maker, acceptor, endorser and to all the parties deriving title under such holder after notice of such discharge. और अगर यहाँ पर जो होल्डर है वो एक नोटिस इशू करता है, एक नोटिस जारी करता है कि यहाँ पर ये ये पार्टी है, जैसे party A, party B, party C, है ना, जिस जिस पार्टी के नाम मेंशन करेगा उसके लिए एक डिस्चार्ज का नोटिस जारी करेगा और उसमें नेम मेंशन कर देगा, तो इस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में वो पार्टीज डिस्चार्ज हो जाती हैं, मतलब आजाद हो जाती हैं अपनी लायबिलिटी से। उसके बाद में आगे बढ़ते हैं, next by payment. By payment का मतलब क्या हुआ, अगर यहां पर यहां पर जो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है फाइनली उसका payment parties thereto if the instrument is payable to bearer और has been endorsed in blank and such maker, acceptor और endorser makes payment in due course of the amount due, है ना। अगर कोई नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट कैसा है, बियरर है या ब्लैंक एंडोर्समेंट किया गया है और यहां पर ऐसे नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट का पेमेंट कर दिया जाता है, तो उस केस में जितनी भी पार्टीज उसमें अटैच थी एज ए एंडोर्सर के तौर रूप में, तो उस केस में वो सारी की सारी पार्टीज रिलीज हो जाती हैं, आजाद हो जाती हैं, डिस्चार्ज हो जाती हैं। तो ये कौन बताता है? ये डिफाइन करता है सेक्शन 82। उसके बाद में आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आता है सेक्शन 85। सेक्शन 85 क्या बताता है? चेक पेबल टू ऑर्डर। अगर एक चेक एज ए पेबल है ऑर्डर, है ना, ऑर्डर की डेफिनेशन मैंने आप सभी को बताया था कि जहां पर पे में, है ना, डिफाइन कर दिया, जैसे मिस्टर ए और यहां पर लिख दिया ऑर्डर चेक, है ना, क्या डिफाइन है? ऑर्डर या ऑर्डर के ऊपर टिक किया गया है। तो यहां इसका मतलब क्या हुआ, यहां पर नेम मेंशन किया गया है। उसके बाद में where a cheque payable to order purports to endorse by own behalf of the payee the drawee discharge by payment in due course. देखिए ध्यान दीजिएगा, मैंने आप सभी को बताया था कि अगर इस चेक के पीछे, है ना, इस चेक के पीछे तो पूरा का पूरा ब्लैंक है चेक, है ना, यह नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट पूरा का पूरा ब्लैंक है। अगर यहां पर, यहां पर इसका एंडोर्समेंट कर दिया गया और एंडोर्समेंट होने पर यहां पर ड्रॉई ने पेमेंट कर दिया, तो उस केस में वो पार्टी यहां पर डिस्चार्ज हो जाता है। Where a cheque is originally express to payable to bearer, drawee is discharge by payment in due course to the bearer. अगर कोई बियरर चेक है और उसमें यहाँ पर बैंक उसका पेमेंट कर देता है या ड्रॉई उसका पेमेंट कर देता है, तो इस केस में भी वो पार्टी डिस्चार्ज हो जाती है। तो ये सेक्शन 85 में डिफाइन कर दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। राखा कुमारी, आप जो नंबर मेंशन किया गया है कस्टमर केयर का, है ना, कस्टमर सपोर्ट का, उस पर कांटेक्ट कर लीजिए, आपको वहां से बेटर सॉल्यूशन मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, सेक्शन 91 की बात करते हैं। सेक्शन 91 की बात करते हैं तो डिसऑनर बाय नॉन एक्सेप्टेंस। अगर कोई नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट, है ना, ड्रॉई के द्वारा एक्सेप्ट नहीं किया जाता, तो उस केस में भी वो क्या माना जाएगा, डिसऑनर माना जाएगा। A bill of exchange is said to be dishonored or non-acceptance when the drawee or one of several drawees not being partners make default in acceptance upon being duly required to accept the bill where the presentment is excused and the bill is not accepted. मैंने अभी आपको बताया था, जैसे एक बिल ऑफ एक्सचेंज है, है ना, बिल ऑफ एक्सचेंज है, बिल ऑफ एक्सचेंज में थ्री पार्टीज हैं, है ना, कौन कौन सी, ड्रॉवर, ड्रॉई एंड पेई, ठीक है। तो जो ड्रॉवर है वही मेकर है, इसने एक जो बिल ऑफ एक्सचेंज है वो एक्सेप्टेंस के लिए भेजा किसके पास में, ड्रॉई के पास में। अगर यहां पर ड्रॉई उसको एक्सेप्ट नहीं करता नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को, तो इसको डिसऑनर माना जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट है ना, इसको मार्क कर लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट है। JAIIB DBF bank promotional exam और जो अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, है ना, उसके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, जहां पर negotiable instrument act या लॉ से रिलेटेड चीजें पूछी जाती हैं। तो ये कॉन्सेप्ट आपको ध्यान रखना है सेक्शन 99 जिसमें डिफाइन किया गया है नोटिंग के बारे में। आइए इसको समझ लेते हैं, लेते हैं क्या है।
When a promissory note or bill of exchange has been dishonored by non-acceptance or non-payment, the holder may cause such dishonor to be noted by notary public upon the instrument or upon a paper attached thereto party upon each. चलिए जान लेते हैं इसको क्या बताना चाह रहे हैं। यहां पर एक पार्टी है मिस्टर ए, है ना, और ये पार्टी है मिस्टर बी, और ये पार्टी है मिस्टर सी, तीन पार्टी हैं, है ना। तो यहां पर एक चेक है जो, या इसको हम जान लेते हैं कोई बिल ऑफ एक्सचेंज है। बिल ऑफ एक्सचेंज में यहां पर अगर मैं ड्रॉवर की बात करूं तो ड्रॉवर कौन है, मिस्टर ए है, मिस्टर ए यहां पर ड्रॉवर है, और जो मिस्टर बी है ये यहां पर ड्रॉई है, ये यहां पर ड्रॉई है और ये पेई है, ठीक है। अब यहां पर मिस्टर ए ने, मिस्टर ए ने इस बिल ऑफ एक्सचेंज को एक्सेप्टेंस के लिए भेजा किसके पास में, मिस्टर बी के पास में। मिस्टर बी ने इसको एक्सेप्ट कर लिया और अब ये आ गया किसके हाथ में, मिस्टर सी के हाथ में ये बिल ऑफ एक्सचेंज है। और मिस्टर सी को बोला कि आपको इसका पैसा जो है 45 डेज के बाद मिलेगा, है ना। कब मिलेगा, 45 डेज के बाद में। अब 45 डेज खत्म हो गए, है ना, और यहां पर मिस्टर सी ने प्रेजेंट किया ये बिल ऑफ एक्सचेंज किसके पास में, मिस्टर बी के पास में, और मिस्टर बी ने पेमेंट करने से मना कर दिया, मिस्टर बी डिफॉल्ट कर दिया, उसने पेमेंट करने से मना कर दिया। तो इस केस में अब मिस्टर सी को क्या करना है, मिस्टर सी को यहां पर जो इसका होल्डर है, है ना, मिस्टर सी को क्या करना है, अब एक इसको क्या करना है, इसकी नोटिंग करानी है। क्या करना है, नोटिंग करानी है, है ना। इसके साथ में एक जो पेपर है, जो अनेक्सर है, वो अटैच करके इसकी नोटिंग करानी है। किसके पास में, नोटरी पब्लिक के पास में। किसके पास में जाकर, नोटरी पब्लिक के पास में जाकर इसको नोटिंग करानी है कि यहां पर मिस्टर बी में बी ने इसका पेमेंट नहीं किया, डिसऑनर हो गया है। तो यहां पर as a as a case करने के लिए अब क्या करेंगे आप, ये अपना अमाउंट रिसीव करने के लिए कोर्ट में केस दायर करेंगे, ठीक है। तो इससे पहले आपको इसकी नोटिंग करानी है किसके पास में, नोटरी पब्लिक के पास में, जिससे आपका आ, आप, आप जो पार्टी हैं यहाँ पर जब केस फाइल करेंगे तो आपका स्टैंड है ना, आप एज ए पार्टी के रूप में आपकी बात ज्यादा मजबूती से कोर्ट में रखी जाए, है ना। तो इसके लिए आप क्या करेंगे, इसकी नोटिंग कराएंगे। Such note must be made within a reasonable time after dishonor and must specify the date of dishonor. तो यहां पर जब, जब आप नोटरी पब्लिक के पास में नोटिंग करा रहे हैं, है ना, तो नोटिंग जब कराने जाएंगे, ऐसा नहीं आज डिसऑनर हुआ है और कभी भी जाकर नोटिंग करा दें, है ना, जो रीजनेबल टाइम है उसके अंदर जाकर नोटिंग करानी है। और यहां पर क्या करना है आपको, डेट ऑफ डिफॉल्ट, जिस डेट में वो डिसऑनर हुआ है, उसको भी वहां मेंशन कराना है और इसका रीजन भी मेंशन कराना है। If any assign for such dishonour, if instrument has not been expressly dishonour, the reason why holder treats it as a dishonour और नोटरी चार्जेस। तो यहां पर किस रीजन से, किस कारण से जो होल्डर है वो इसको डिसऑनर कराना चाहता है वो भी उसमें मेंशन करेगा। तो जैसे ही नोटरी, नो, पब्लिक नोटरी के पास में इसको जाकर सभी चीजों को नोट करा देंगे तो ये कहलाएगा नोटिंग, है ना। इसको किस नाम से जाना जाएगा? नोटिंग के नाम से जाना जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट आता है सेक्शन 100। सेक्शन 100 क्या बताता है? ये डिफाइन करता है किसके बारे में? प्रोटेस्ट के बारे में, है ना। अभी तो हमने देखा नोटिंग, नोटिंग में क्या डिफाइन किया गया है? नोटिंग में नोटरी पब्लिक के पास जाना है, ठीक है, डिसऑनर की डेट, क्या रीजन है, ठीक है, वो यहां पर होल्डर को अपनी बात नोट करा देनी है, बता देनी है, तो ये नोटरी पब्लिक के पास में नोट हो जाएगा, वहां इसको बोलेंगे हम नोटिंग, ठीक है। उसके बाद में when a promissory note और bill of exchange has been dishonoured by non acceptance और non payment, holder may within a reasonable time cause such dishonour to be noted and certified by a notary public, such certificate is called protested. अब जब आपने नोटरी पब्लिक के साथ पास में जाके नोटिंग करा दी, नोटिंग करने के बाद में अब यहां पर वो जो नोटरी पब्लिक है वो एक सर्टिफिकेट इश्यू करेगा। वो क्या करेगा? एक सर्टिफिकेट इश्यू करेगा, और ये जो सर्टिफिकेट है, ये जो सर्टिफिकेट है ये आपको यहां पर लीगल स्टैंड पर और ज्यादा मजबूत करेगा, ठीक है। ये जो सर्टिफिकेट उसके द्वारा इश्यू किया जाएगा that is known as protest. क्या कहलाएगा? इसी को प्रोटेस्ट के नाम से जाना जाएगा, है ना। इससे क्या होता है, इस केस में आपको बेटर सिक्योरिटी मिलती है। प्रोटेस्ट कराने से क्या होगा, जब नोटरी पब्लिक ये सर्टिफिकेट आपको इशू कर देगी तो इस केस में, डिफॉल्ट वाले केस में, डिसऑनर वाले केस में आपको प्रोटेस्ट मिलेगा। आई होप इतनी बातें सभी को क्लियर हो गई हुई। बस आपको नोटिंग और प्रोटेस्ट में यही यही अंतर सबसे बड़ा है कि नोटिंग में आप नोटरी पब्लिक को बता रहे हैं कि डिसऑनर की डेट क्या है, उसको नोट करा रहे हैं, ठीक है, क्यों डिसऑनर हुआ वो बता रहे हैं, उसका रीजन क्या है, या अपनी तरफ से जो रीजन आपको जो भी सुटेबल लग रहा है वो सब चीजें उसको डिफाइन कर रहे हैं, बता रहे हैं, तो उसने वहां नोट कर लिया, ठीक है। उसके बिहाफ पर नोटरी पब्लिक ने एक सर्टिफिकेट इश्यू कर दिया और वो जो सर्टिफिकेट है that is known as protest. उसको क्या बोलेंगे? उसको प्रोटेस्ट बोला जाएगा। आई होप सभी को क्लियर हो गया होगा। चलो बढ़ते हैं आगे। अब यहां पर कुछ क्वेश्चन है, इन क्वेश्चंस को ध्यान से पढ़िए और बताइए what is the right answer of this question.
टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। देखो, माइंड को काम करके पढ़ते जाइए, पढ़ते जाइए, ठीक है, तो एक दिन सिलेक्शन जरूर होगा। जैसे ही सिलेक्शन हो जाएगा टेंशन खत्म हो जाएंगे। लेकिन देखो सिलेक्शन होने पर भी अभी तो आपका जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो क्या है, सिलेक्शन पाना गवर्नमेंट जॉब में। लेकिन सिलेक्शन होने के बाद में दूसरी तरह की टेंशन जो है स्टार्ट हो जाती हैं। तो लाइफ के लाइफ में अगर चैलेंज ना हो, टेंशन ना हो, तो जीने का मजा ही खत्म हो जाता है, है ना। तो इन्हीं से तो हमारी लाइफ आगे बढ़ती है। तो टेंशन लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। जो भी चैलेंज आपके सामने आ रहे हैं, जो भी परेशानी आपके सामने आ रही हैं, उनको फेस करते जाइए और आगे बढ़ते जाइए, ठीक है। जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे, ठीक है, इनसे उभर कर आप ऊपर आएंगे। इसी को तो सक्सेस के नाम से जाना जाता है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन आया है, इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए और बताइए what is the right answer. A document which reads as follows, I acknowledge receipt of rupees 2000 from Raman. This amount will be paid on demand is a bill of exchange, promissory note, check, ambiguous instrument. तो इनमें से इस कौन सा जो ऑप्शन है वो बिल्कुल सही होगा, राइट आंसर होगा। जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइए what is the right answer. Session में अगर आपको अच्छी इंफॉर्मेशन मिल रही है, ठीक है, चीजें आपको समझ में आ रही है, तो सेशन को लाइक करते भी चलिए, है ना, जिससे मुझे पता चले कि आपको चीजें समझ में आ रही हैं। नीलेश ने आंसर किया है, ओके, बहुत बढ़िया। राकेश भी हमारे साथ में जुड़ गए हैं। चलो, तो यहां पर अगर हम बात करते हैं, अगर इस तरह की जो स्टेटमेंट है वो मेंशन की गई है, है ना, इस तरह की जो स्टेटमेंट है मेंशन की गई है, तो that is known as promissory note. क्योंकि इस तरह की जो स्टेटमेंट है जिसमें अपनी तरफ से, ठीक है, क्या किया जाता है, प्रॉमिस किया जाता है, अंडरटेकिंग की जाती है, तो उसको प्रोमिसरी नोट के नाम से जाना जाता है। आसान क्वेश्चन था, जिन्होंने पिछले जो फोर फाइव हमारे सेशन है एनआई एक्ट के देखे होंगे, वो डेफिनेटली इसका बिल्कुल सही आंसर टिक करेंगे। चलो बढ़ते हैं आगे। इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए और बताइए what is the right answer. Harsh, जो नाबार्ड ग्रेड ए है उसके लिए हमारे यहाँ पर जो मॉक टेस्ट सीरीज है, ठीक है, वो लॉन्च हो रही है। उन मॉक टेस्ट सीरीज को आप सब्सक्राइब कीजिए तो आपको एक आइडिया मिलेगा कि किस तरह के क्वेश्चन नाबार्ड ए में पूछे, जो नाबार्ड ग्रेड ए है उसमें पूछे जाते हैं, ठीक है। सबसे पहला तो ये, फिर दूसरा सजेशन आपके लिए ये है कि पूरा का पूरा सिलेबस पहले अच्छे से पढ़िए और ध्यान से देखिए कि कौन कौन सी चीज़ें उसमें आपको आती हैं, क्या नहीं आता है। जो आपको नहीं आता है उसको आपको टारगेट करना है, जो चीज़ें आपको आती हैं उसको रिवाइज करना है।
चलो ये क्वेश्चन का भी मुझे आंसर मिलना स्टार्ट हो गया है। हम्म, शिवांगी ने सी आंसर टिक किया है। Which of the following can be treated as payment in due course, इनमें से किसको पेमेंट इन ड्यू कोर्स के रूप में ट्रीट किया जाएगा, है ना। तो ये भी हमारा जो पीछे के सेशन हुए हैं वहां से क्वेश्चन निकल के आया है, तो आप सभी ने पहचान लिया होगा कि what is the right answer. तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? C, payment of a negotiable instrument to the holder on और after due date in good faith by the payer and with no notice of defect in the title, है ना। तो इसी को क्या बोला जाएगा? Payment in due course. ध्यान रखना पेमेंट ऑफ ड्यू कोर्स तीन कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है। जब ये तीनों कंडीशन फुलफिल होती हैं, सेटिस्फाई होती हैं, या कहें पेमेंट इन ड्यू कोर्स का गोल्डन रूल, है ना, इसको एज ए डिफाइन कर सकते हैं, पेमेंट इन ड्यू कोर्स का गोल्डन रूल क्या होना चाहिए? पहले तो कंसिडरेशन होनी चाहिए, ठीक है, गुड फेथ और बिफोर मैच्योरिटी। जब ये तीनों कंडीशन सेटिस्फाई होती हैं किसी भी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में, तो ये जो है पेमेंट इन ड्यू कोर्स कहलाएगा। सेजल, अगर आप पर्टिकुलर किसी लीगल या लॉ में, अ, कोई पेपर देने जा रहे हैं, एग्जाम देने जा रहे हैं, तो वहां सेक्शन वेरी इंपॉर्टेंट होते हैं। लेकिन अगर आप कोई जनरल या नॉर्मल कोई एग्जाम देने जा रहे हैं, कोई कंपटीशन का एग्जाम देने जा रहे हैं, अ, तो अगर आपके सिलेबस में लॉ से रिलेटेड चीजें नहीं हैं, लेकिन वहां पर बिल ऑफ एक्सचेंज या नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट कवर होते हैं, तो उस केस में कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। चलिए इस क्वेश्चन को पढ़िए ध्यान से और बताइए what is the right answer. Global Bank has received garnishee order for rupees 16,000 on Nirmal Soni who is maintaining current account with the bank. The balance in the account on the date of receipt of garnishee order is rupees 45,000. On the same day we receive a check of rupees 25,000 drawn on the account. Under circumstances the bank, इस केस में बैंक क्या करेगा? A may pass the check as the balance left will be sufficient to meet the currency order. B should not pass check after receipt of garnishee order. C should request the party to deposit cash to meet the check. D should inform the facts to the court and act as per the their advice. E none of the above. तो अगर हम यहाँ पर राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर क्या हो जाएगा?
मिनिक्षा, ये जो हमारा सेशन है ये JAIIB एग्जाम के लिए है, डीबीएफ के लिए है, बैंक प्रमोशनल एग्जाम के लिए है, या जहां पर भी negotiable instrument act कवर होता है जिन जिन एग्जाम में, उसके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। और बीच बीच में जो चीजें हम डिफाइन कर रहे हैं, कुछ कॉन्सेप्ट लेकर आ रहे हैं, उससे कुछ चीजें कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी आती हैं, तो यहाँ पर ये उसके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इस सेशन से आपको आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो इसमें आपको गेन करनी है। देखो यहां पर अगर हम राइट आंसर की बात करते हैं तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा बी। बी क्यों हो जाएगा? ऐसे चेक का हम पेमेंट नहीं करेंगे, इसको पास नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि अगर हमारे यहाँ पर है ना, हमारे ब्रांच में किसी पार्टी के अकाउंट में गार्निशी ऑर्डर आया है, है ना, और जो गार्निशी ऑर्डर है वो कितने का है, सिक्सटीन थाउजेंड का है, सिक्सटीन थाउजेंड का है। तो हम क्या करेंगे, इसमें जो सिक्सटीन थाउजेंड है, हाँ, तो इसमें जो राइट आंसर है वो ए हो जाएगा। क्यों हो जाएगा ए? क्योंकि अकाउंट में बैलेंस कितना है, फोर्टी फाइव थाउजेंड है ना, और जो गार्निशी ऑर्डर आया है वो कितने का आया है, सिक्सटीन थाउजेंड है ना, कितने का आया है, सिक्सटीन थाउजेंड। तो सिक्सटीन थाउजेंड की जो अमाउंट है उसको हम क्या करेंगे, फ्रीज कर देंगे, सिक्सटीन थाउजेंड का पेमेंट नहीं कर पाएंगे। लेकिन जो रिमेनिंग बैलेंस है, जो रिमेनिंग बैलेंस होगा, जो बचा हुआ बैलेंस है, उससे चाहे तो ड्रॉवर अपने अकाउंट से विड्रॉ कर ले, या जो उसके अकाउंट में अगर किसी ऐसे चेक की पेमेंट आई है तो उसका पेमेंट कर देंगे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए, है ना, राइट आंसर क्या होगा, ए हो जाएगा, है ना, क्योंकि बैलेंस यहां पर चेक की अमाउंट है ना, चेक की अमाउंट और जो गार्निशी ऑर्डर है उससे ज्यादा है, है ना। तो अगर हम गार्निशी ऑर्डर की बात करें और चेक दोनों के अमाउंट मिला के बात करें तो फोर्टी वन थाउजेंड और अकाउंट में बैलेंस कितना है, फोर्टी फाइव थाउजेंड, तो दोनों, दोनों चीजें सेटिस्फाई हो, हो रही हैं, तो इस केस में ऐसे चेक का हम पेमेंट कर देंगे। चलो इस क्वेश्चन को पढ़िए ध्यान से और बताइए what is the right answer. Shivangi, UPSC में जीए आती है, जो आपका फर्स्ट पेपर, जो प्रीलिम्स होते हैं उसमें, ठीक है, प्रीलिम्स में आपकी जीए पूछी जाती है और जीए भी हाई लेवल की होती है। चलो जल्दी से पढ़िए इस क्वेश्चन को, बताइए what is the right answer.
X issued a cheque in favour of Y who gifted to Z who is holder in due course, है ना। इस केस में होल्डर इन ड्यू कोर्स कौन होगा, एक्स, वाई, जेड या नन। छोटा सा क्वेश्चन है लेकिन बहुत मतलब कह सकते हैं मीडियम लेवल का क्वेश्चन है, है ना। इसको आसान क्वेश्चन नहीं कहेंगे। यहां पर अगर आपको पेमेंट इन ड्यू कोर्स के तीनों के तीनों गोल्डन रूल आते हैं तो आप इसका बिल्कुल सही आंसर टिक करेंगे, है ना। गोल्डन रूल, रूल क्या है पेमेंट इन ड्यू कोर्स का? कंसीडरेशन होनी चाहिए, गुड फेथ, है ना, और बिफोर मैच्योरिटी। अगर इन तीनों में से एक भी चीज मिस है तो वो होल्डर इन ड्यू कोर्स नहीं कहलाएगा। जेड आंसर आ रहा है, सी आंसर आ रहा है, बहुत बढ़िया, ओके। देखो यहां पर वाई ने, वाई ने चेक क्या किया है, जेड को गिफ्ट कर दिया। क्या किया है? गिफ्ट कर दिया। और यहां पर गिफ्ट करने पर, गिफ्ट करने पर क्या वाई को बदले में कुछ मिला? नो, लेकिन इसने तो अपने पास, पास से ट्रांसफर कर दिया। और इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 ये कहता है, है ना, कंसिडरेशन की क्या डेफिनेशन बताता है कि अगर Y ने Z को कुछ दिया है तो बदले में Y को भी कुछ मिलना चाहिए, है ना, तो बदले में Y को भी कुछ मिलना चाहिए, लेकिन Y को तो कुछ नहीं मिला तो इसमें कंसिडरेशन नहीं है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? नन ऑफ द अबव, इनमें से कोई नहीं। चलो इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए और बताइए what is the right answer. Shivangi, आप अड्डा 247 चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और यहाँ पर जो करंट अफेयर्स की क्लासेस हैं वो डेली मॉर्निंग में होती हैं, जो आपको वहाँ पर भी काम आने वाली हैं। मॉर्निंग में डेली सेवन ए एम पर जुड़िए, ठीक है, वहाँ पर आपको करंट अफेयर्स की क्लासेस मिल जाएंगी। इस क्वेश्चन को पढ़िए ध्यान से, बताइए what is the right answer. A issued a cheque of rupees ten thousand in favour of B, balance in the account of was rupees ninety five hundred. B inquired to existing balance in the account from the bank staff and deposited rupees 600 to get the check and cash, है ना। तो मैं, मैं आपको दोबारा से बता देता हूं, है ना। ए ने एक चेक इश्यू किया, ड्रॉवर कौन है? ए। ड्रॉई कौन है?
bank in favour of B, तो पेई कौन हुआ? बी। चेक कितने का दिया इसको? चेक मिला है टेन थाउजेंड का। तो ये जो बी नाम का व्यक्ति है ये आपकी ब्रांच में पहुंचा, है ना, और इसने चेक डिपॉजिट करने से पहले, जो टेन थाउजेंड का चेक है वो डिपॉजिट करने से पहले इसने आपसे पूछा कि ए के अकाउंट में बैलेंस कितना है, है ना, कि मुझे एक चेक डिपॉजिट करना है तो आप मुझे जल्दी से बता दीजिए कि ए के अकाउंट में बैलेंस कितना है। अब उसके बाद में जैसे ही ए ने इंक्वायर किया, आपने उसको बताया कि इसके अकाउंट में जो बैलेंस है वो नाइन्टी फाइव हंड्रेड है, और ए चेक कितने का लेकर आया था? ए टेन थाउजेंड रुपीज का चेक लेकर आया था, है ना। तो अब यहां पर चेक तो डिसऑनर हो जाएगा, बी को लगा, या बी को लगा कि अगर मैं चेक डिपॉजिट करता हूं तो जो पैसा नहीं मिलेगा। तो बी ने क्या किया, अकाउंट, इस अकाउंट में सिक्स हंड्रेड रुपीज डिपॉजिट कर दिए अपनी तरफ से, और सिक्स हंड्रेड रुपीज डिपॉजिट करने के बाद में ये टेन थाउजेंड रुपीज का चेक लगा दिया, है ना, और, अ, एनकास करने के लिए। तो जैसे ही अकाउंट में जो बैलेंस है कितना हुआ, टेन थाउजेंड वन हंड्रेड हो गया। तो यहां पर अकाउंट से, अब अकाउंट से टेन थाउजेंड रुपीज का पेमेंट कर दिया जाएगा। तो इस केस में राइट आंसर क्या होगा, चारों स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़िए और बताइए कि इस केस में what is the right answer. Option A कहता है A claimed the amount from the bank stating bank has negligently disclose the account information. B, bank has made no mistake in paying the cheque as the balance of the time payment was sufficient in the account. C, bank staff has had acted negligently by disclosing the balance in the customer account, hence the bank is liable. B, bank is not liable as any person can deposit the amount in deposit account. E, bank should advise the customer to sort the issue with the payee, है ना। जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या होगा। तो यहां पर सभी जान लीजिए, बैंक को कस्टमर के अकाउंट्स में, है ना, यहां पर बैंक का कस्टमर के साथ में एक कॉन्ट्रैक्ट कह सकते हैं, एक कॉन्ट्रैक्ट रहता है। जब भी कस्टमर क्या होता है, बैंक के साथ में अपना अकाउंट ओपन करने जाता है, तो बैंक को यहां पर कस्टमर के अकाउंट में सीक्रेसी मेंटेन करनी होती है। सीक्रेसी मेंटेन करने का मतलब क्या हुआ, कस्टमर के अकाउंट की इंफॉर्मेशन किसी को डिस्क्लोज नहीं करनी जब तक कस्टमर खुद अलाउ ना करे। जब कस्टमर अलाउ कर देगा तब आप इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज कर दीजिए, लेकिन जब तक हमारा जो कस्टमर है वो इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज करने के लिए कहे तब तक हमें, अगर हमारे कस्टमर ने इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज करने के लिए नहीं बोला है तो हमें किसी को भी कस्टमर के अकाउंट की इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज नहीं करनी एज पर लॉ, है ना। लेकिन बैंक ने तो क्या किया, यहाँ पर गलती की है, बैंक के स्टाफ ने गलती कर दी, ठीक है, उसे कस्टमर के अकाउंट में कितना बैलेंस है ये नहीं बताना चाहिए था, है ना। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा सी, है ना। लेकिन प्रैक्टिकली ये सब चीजें पॉसिबल नहीं हो पाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम नॉर्मल अगर प्रैक्टिस में कहें तो हम इस तरीके की छोटी छोटी चीजें डिस्क्लोज कर देते हैं, लेकिन एज पर लॉ, है ना, लॉ के हिसाब से ये सही नहीं होता है और इस केस में कई बार बैंक को बहुत बड़ा नुकसान भी हो सकता है। चलिए इस क्वेश्चन को पढ़िए ध्यान से और बताइए what is the right answer. Shivangi, आपसे जो जीए वाले सर हैं, आशीष सर, ठीक है, उनसे आप बात कीजिएगा, उनका सेशन मॉर्निंग में ज्वाइन कीजिए, वो आपको बेटर सजेस्ट करेंगे जीए के बारे में। मैं आपको JAIIB के बारे में, डीबीएफ के बारे में, बैंक प्रमोशनल एग्जाम के बारे में, है ना, इन सभी के बारे में अच्छे सजेशन दे सकता हूं, लेकिन जीए के बारे में आप एक बार आशीष सर से बात कीजिएगा, ठीक है, वो आपको अच्छे से बता पाएंगे। चलो इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, बताइए क्या राइट आंसर क्या है। Bank can make payment of a cheque in which of the following circumstances. A, stop payment by the payee, second, completion of the date of the cheque by the payee, third, payment of bearer cheque demanded by a person other than person whose name is written as payee of the cheque. तो यहाँ पर चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, इनमें से जो राइट आंसर होगा वो आपको सिलेक्ट करना है, है ना। तो अगर अकाउंट में स्टॉप पेमेंट लगाया गया है तो पेमेंट आपको नहीं करना है, लेकिन अगर पेई ने डेट खुद से कंप्लीट कर दी है तो ऐसे चेक का पेमेंट कर दिया जाता है। और अगर बियरर चेक है और डिमांड पर जो पर्सन है वो पेमेंट के लिए आता है, है ना, और यहाँ पर पे, पे में जिसका नाम लिखा हुआ है उससे कोई अदर पर्सन आकर पेमेंट लेने आता है, जैसे चेक में बेयरर चेक में मिस्टर ए लिखा हुआ है और मिस्टर बी पेमेंट लेने आता है, तो उस केस में यहाँ पर बेयरर चेक में हम मिस्टर बी को पेमेंट कर देंगे, क्योंकि पे में किसका नाम लिखा हुआ है उससे हमें कोई मतलब नहीं है। तो टू और थ्री बिल्कुल सही हो जाएगा। तो राइट आंसर क्या होगा? बी हो। ये आता है। सबसे पहले हमारे दिमाग में एक क्वेश्चन ये आएगी कि यहाँ पर अगर हम प्री, प्री, अगर हम बात करते हैं किसकी, यहाँ पर किसके अगेंस्ट में मुकदमा चलाना है, प्रिक्वेस्टेड जो यहाँ पर हम बात करते हैं प्रोसिक्यूट किसको करना है, तो जो प्रोसिक्यूशन है वो किसके अगेंस्ट में होगा, तो इसके लिए हमें कुछ बातें जानना बहुत जरूरी है। तो इस केस में लाइबल कौन होगा, है ना। अगर हम यहाँ पर प्रोसिक्यूट करते हैं कोई केस, कोर्ट में मुकदमा चलाते हैं, तो उस केस में किसके अगेंस्ट में मुकदमा चलेगा, आइए उसके बारे में जान लेते हैं। तो मंटू हमारे पास में जुड़ गए हैं, झारखंड राज्य ग्रामीण बैंक से हैं, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। पंकज भी हमारे साथ में जुड़ गए हैं, गुड इवनिंग। तो यहां पर अगर हम बात करते हैं कौन लाइबल होगा, आइए उसके बारे में सबसे पहले जान लेते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं जो व्यक्ति लाइबल होगा, है ना, वो है ड्रॉवर ऑफ द चेक, है ना। और ड्रॉवर की डेफिनेशन हमने हमने क्या पढ़ी थी, क्या जाना था, जो चेक को राइट करता है, जो उसका मेकर है, वही ड्रॉवर कहलाएगा।
है ना। तो अगर हम यहां पर बात करते हैं तो इस केस में जो पर्सन है वो लाइबल होगा, कौन होगा, ड्रोवर होगा। किस केस में लाइबल होगा, तो लाइबल होने के लिए जो केस है यहां पर वो आएगा रिटर्न ऑफ अनपेड। अगर कोई चेक उसने इशू किया था, है ना, और वो अनपेड रहा है, मतलब जब उसको ड्रॉई के पास प्रेजेंट किया गया तो यहां पर उसका पेमेंट होल्डर या पेई को नहीं मिला, तो उस केस में ये लाइबल हो जाएगा। या insufficiency of funds, cheque drawee के पास प्रेजेंट किया गया, है ना, या बैंक के पास प्रेजेंट किया गया और अकाउंट में उतना सफिशिएंट बैलेंस था ही नहीं, है ना। इनसफिशिएंट बैलेंस का मतलब क्या हुआ कि चेक जो है वो इशू किया गया रुपीज टेन थाउजेंड का, कितने का रुपए का चेक इशू किया गया, दस हजार रुपए का चेक इशू किया गया, और अकाउंट में जो बैलेंस है, क्रेडिट में जो बैलेंस है वो रुपीज नाइन थाउजेंड है, है ना। जब ये चेक बैंक में प्रेजेंट किया जाएगा या ड्रॉई के पास प्रेजेंट किया जाएगा, अकाउंट में बैलेंस कितना है, रुपीज नाइन थाउजेंड, लेकिन चेक की वैल्यू कितनी है, टेन थाउजेंड रुपीज की, तो बैलेंस कैसा है, अनसफिशिएंट बैलेंस है, तो इस केस में भी ये चेक बाउंस हो जाएगा। उसके बाद में स्टॉप पेमेंट, है ना, तो यहां पर अगर हम बात करते हैं, आपने कोई चेक इशू कर दिया, आपने कोई चेक इशू किया और इस चेक का कोई नंबर है, जैसे मान लेते हैं वन टू थ्री फोर फाइव, ये चेक का नंबर है, है ना, इस चेक के ऊपर नंबर है। अब यहां पर आपने पेई या होल्डर को चेक दे दिया, अब उसके बाद में जब तक वो पेई या होल्डर उस चेक को ड्रॉई के पास प्रेजेंट करता या बैंक में प्रेजेंट करता, आपने अपने पास से कॉल करके, है ना, बैंक को इंस्ट्रक्शन दी, ब्रांच में इंस्ट्रक्शन दी कि इस इस नंबर का वन टू थ्री फोर नंबर का हमने चेक इशू किया है, इस चेक का पेमेंट मत करना, इसके ऊपर स्टॉप पेमेंट इंस्ट्रक्शन लगा देना। तो आप क्या करेंगे, उस चेक में, उस चेक नंबर को मेंशन कर देंगे एज ए स्टॉप पेमेंट के रूप में। तो इस केस में जैसे ही ये चेक ब्रांच में या पेई के पास में प्रेजेंट किया जाएगा तो ऐसे चेक का पेमेंट हम लोग नहीं करेंगे। तो इस केस में भी अगर यहां पर हम बात करते हैं तो इस केस में भी इस चेक को बाउंस माना जाएगा। नेक्स्ट, क्लोजर ऑफ अकाउंट, है ना, यहां पर आ, किसी व्यक्ति ने, कस्टमर ने यहां पर चेक इशू कर दिया, किसको, पेई या होल्डर को, यानी ड्रॉवर ने पेई या होल्डर को कोई चेक इशू कर दिया, है ना, और जिस चेकबुक से ये चेक इशू किया गया था, ये चेक, ये जो अकाउंट है ड्रॉवर ने ऑलरेडी क्लोज करा दिया है, या जब तक वो चेक, है ना, ब्रांच में, बैंक में या ड्रॉई के पास प्रेजेंट होता, प्रेजेंट होने से पहले ही जो ड्रॉवर है उसने एक एप्लीकेशन दी बैंक अकाउंट या अकाउंट क्लोजर की, तो उस केस में भी जब वो चेक प्रेजेंट किया जाएगा तो अकाउंट एग्जिस्टेंस में होगा ही नहीं, उस केस में भी इसको बाउंस मान लिया जाएगा।
उसके बाद में नेक्स्ट आता है डिफरेंट सिग्नेचर। अगर चेक के ऊपर जो ड्रॉवर है वो, अ, डिफरेंट सिग्नेचर करता है, मतलब जो सिग्नेचर बैंक के पास या ब्रांच के पास रिकॉर्ड में है उससे अलग सिग्नेचर करता है जो उसके साथ मैच नहीं करते हैं, तो उस केस में भी ये चेक बाउंस माना जाएगा। इस तरह के बहुत सारे जो के, केस हैं वो कोर्ट में गए थे, तो उनके कुछ डिसीजन आए हैं जिसके बिहाफ पर ये चीजें इसमें इंक्लूड की गई हैं। तो ये वो सारे केस हैं जिसमें, अ, यहाँ पर जो ड्रॉवर है वो लाइबल हो जाता है किसके लिए, प्रोसिक्यूट के लिए। I hope सभी को ये बातें क्लियर हो गई होंगी। कोई क्वेश्चन है तो मुझसे पूछिए। चलो आगे बढ़ते हैं। अब अगर हम बात करें किसकी, चेक, अ, डिसऑनर ऑफ चेक, है ना, जो चेक बाउंस होना हो-, अ, चेक बाउंस हो जाता है उसको हम यहाँ पर अगर Negotiable Instrument Act 1881 में लॉ की भाषा में बात करें, ठीक है, तो इसको बोलते हैं हम डिसऑनर ऑफ चेक। क्या कहा जाएगा, डिसऑनर ऑफ चेक। और डिसऑनर ऑफ चेक के बारे में डिफाइन किया गया है कहां पर, सेक्शन 138 में। कहां डिफाइन किया गया है, कहां बताया गया है, सेक्शन 138 में डिफाइन किया गया है। राजनंदिनी हमारे साथ में जुड़ गई हैं। राजनंदिनी, अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रही हैं तो इसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे आपको बहुत बेनिफिट मिलने वाला है आपके एग्जाम में। नव-, अ, नवदीप, अगर आप भी इस चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको भी आपके एग्जाम में काफी बेनिफिट मिलने वाला है यहां से। चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद में अगर हम यहाँ पर डिसऑनर ऑफ चेक की बात करते हैं तो डिसऑनर ऑफ चेक किसके कहाँ कहाँ हो सकता है, जिसके बारे में अभी हम डिस्कस कर रहे थे। क्या लिखा गया है इस सेक्शन में, आइए उसको पढ़ लेते हैं, उसको जान लेते हैं, फिर आगे की बातें समझेंगे। Where any cheque drawn by a person maintaining account in bank for payment to another person out of the account return unpaid for want of sufficient balance in account, such person shall presumed to have committed offence and shall be punishable with imprisonment up to maximum 2 years or twice the amount of the check or both. आइए जान लेते हैं कि क्या कहा, कहा गया है इस केस में। आइए इसको एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। चलिए तो जान लेते हैं, एक व्यक्ति है मिस्टर ए, और मिस्टर ए कौन है, ड्रोवर हैं। अच्छे से समझते चलिएगा, है ना। सुमित हमारे साथ में, अ, जुड़ गए हैं, राहुल भी हमारे साथ में, अ, कनेक्ट हो गए हैं। चलो बहुत ब-, बढ़िया, गुड इवनिंग सभी को। तो यहाँ पर अगर हम बोलते हैं, अ, बात करते हैं, जो मिस्टर ए हैं वो एक ड्रॉवर हैं या बैंक के कस्टमर हैं। उन्होंने एक चेक इशू किया है किसको, मिस्टर बी को, और ये मान लेते हैं ये बैंक है या उसकी एक ब्रांच है। तो मिस्टर ए ने यहां पर एक चेक इशू किया रुपीज टेन थाउजेंड का। कितने का चेक इशू किया? इस चेक की जो अमाउंट है वो रुपीज टेन थाउजेंड है। किसको इशू किया? मिस्टर बी को। पे में किसका नाम लिखा हुआ है? पे में नाम लिखा हुआ है मिस्टर बी का, है ना। तो मिस्टर बी इस चेक का क्या हुआ? होल्डर।
है ना, या इस चेक का पेई हुआ, या इसको हम बेनिफिशियरी भी कह सकते हैं जिसको इसका बेनिफिट मिलने वाला है, है ना। तो यहां पर अब उसके बाद में मिस्टर बी ने ये चेक प्रेजेंट किया, कहां पर, बैंक में प्रेजेंट किया, ठीक है, दस हजार रुपए का चेक बैंक में प्रेजेंट किया और अकाउंट में जो क्रेडिट में बैलेंस था that was rupees eight thousand, कितना था, आठ हजार रुपए। तो जब यहां पर मिस्टर बी ने ये चेक बैंक में प्रेजेंट किया तो उसके बाद में बैंक से यहां पर इसके पास रिवर्ट आता है इनसफिशियंट फंड्स का, कि अकाउंट में मौजूदा बैलेंस उतना नहीं है जितने रुपए का चेक है, यानी जो इनसफिशिएंट फंड है उसका रिटर्न मिलता है किसको, मिस्टर बी को। इसके लिए एक रिटर्न मेमो जो है बैंक ब्रांच इशू करती है किसको, होल्डर या पेई को, ठीक है। अब इसके केस, इस केस में क्या होगा, मिस्टर बी को तो पैसा चाहिए था टेन थाउजेंड रुपीज, दस हजार रुपए चाहिए थे, अब इसको तो दस हजार रुपए नहीं मिले। अब ये मिस्टर बी क्या करेगा, यहां पर एक नोटिस भेजेगा किसको, मिस्टर ए को, कि जो मैंने तुम्हारा दस, दस हजार रुपए का चेक बैंक पे प्रेजेंट किया था वो पैसा मुझे नहीं मिला, चेक बाउंस हो गया है, ठीक है, आ, मुझे जो तुमसे दस हजार रुपये लेना है ये तुम मुझे दे दो, ठीक है, और आपके पास में पंद्रह दिन का समय है, फिफ्टीन डेज का, पंद्रह दिन के अंदर अंदर मुझे दे दो। अगर तुम पंद्रह दिन के अंदर ये पैसा मुझे नहीं देते, देते हो तो मैं तुम्हारे केस अगेंस्ट में कोर्ट में मुकदमा दायर कर दूंगा, है ना, यानी आपके अगेंस्ट में कोर्ट में सू फाइल कर दूंगा, है ना। ये बात बोली किसने, मिस्टर बी ने मिस्टर ए को, ठीक है। अब उसके बाद में क्या हुआ, जो मिस्टर ए है, जो मिस्टर ए है उसने यहां पर मिस्टर बी का पैसा विद इन फिफ्टीन डेज रिटर्न नहीं किया। तो उसके बाद में अब मिस्टर बी के पास क्या ऑप्शन है, मिस्टर बी के पास ऑप्शन है कि वो कोर्ट में जाए, अपना केस दायर कर दे, है ना। और जैसे ही ये मिस्टर बी कोर्ट में अपना केस दायर करेगा, केस दायर करने के बाद में अगर फैसला, अगर डिसीजन मिस्टर बी के फेवर में आता है तो यहां पर कोर्ट के पास में क्या अधिकार है, जज के पास में क्या राइट है, है ना। तो यहां पर जो कोर्ट है वो मिस्टर ए को, है ना, सजा दे सकता है, कहां तक की पनिश कर सकता है, कितने तक का पनिशमेंट दे सकता है। तो यहां पर इसको जो पनिशमेंट है वो दो साल की जेल भी हो सकती है, या चेक की जो अमाउंट है उसके डबल की पेनल्टी इसके ऊपर लग सकती है, या दोनों ही इसके ऊपर इंप्लीमेंट किए जा सकते हैं। ये हो सकता है किसके साथ में, मिस्टर ए के साथ में। ये कोर्ट के पास इतना राइट है कि इनमें से कहीं तक का भी जो भी उसको सुटेबल लगता है मैक्सिमम इतना पनिशमेंट दे सकता है, है ना। तो ये बात ध्यान रखिएगा, ये याद रखिएगा, ये एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। आइए और इसको सिस्टमेटिक तरीके से समझते हैं, डे बाय डे समझते हैं कि किस तरीके से कितने कितने दिन में आपको कहां कहां क्या नोटिस भेजना होगा और कितने दिन के अंदर केस फाइल करना है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे।
चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट आता है लीगल एक्शन इन सेक्शन 138, है ना। अब भाई अब तो चेक बाउंस हो गया, डिसऑनर हो गया चेक सेक्शन 138 में। अब बात आती है क्या कि यहां पर ड्रोवर के अगेंस्ट में या पेई के अगेंस्ट में लीगल एक्शन लिया जाए, है ना। तो एक बात जान लेते हैं लीगल एक्शन लेने से पहले, जब भी कोई चेक बाउंस होता है और हमें ड्रोवर के अगेंस्ट में लीगल एक्शन लेना है तो उस केस में हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना है, कौन-कौन सी वो बातें हैं जिससे हम पहले सेटिस्फाई होने चाहिए। जब ये बातें सेटिस्फाई हो जाएंगी तभी हम ड्रोवर के अगेंस्ट में लीगल एक्शन लेने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। तो आइए उनके बारे में जान लेते हैं। ये छह बातें हैं, है ना। मैं, अ, कुछ छह चीजें ऐसी बता रहा हूं, जब तक ये सेटिस्फाई नहीं होगी आप ड्रोवर के अगेंस्ट में कोई लीगल एक्शन नहीं ले सकते। आइए समझ लेते हैं इसको। सबसे पहली बात है ना, सबसे पहले हम बात करते हैं, इसे कह सकते हैं प्री रिक्विजिट फॉर, अ, प्रिक्यूशन। जैसे ही हमें उसके अगेंस्ट में, अ, मुकदमा दायर करना है, केस दायर करना है कोर्ट में, तो वो कौन-कौन सी बातें हैं जिससे हमें सेटिस्फाई होना है, तो आइए उसके बारे में समझ लेते हैं। पहला, पहली चीज क्या है, जो चेक है वो क्या होना चाहिए, cheque issued in discharge of liability, है ना। पहली बात क्या है, पहली बात है cheque issued in discharge of liability. सबसे पहले इस चीज से सेटिस्फाई होना चाहिए। अब ये क्या है, आइए इसको एक एग्जांपल से समझ लेते हैं कि ये क्या कहना चाह रहा है। जैसे मिस्टर ए है, है ना, और ये मिस्टर बी है। मिस्टर बी ने मिस्टर ए को टेन थाउजेंड रुपीज, है ना, लेंड, लेंड किए, है ना, लेंडिंग, अ, उधार दिए हैं। मिस्टर बी ने मिस्टर ए को दस हजार रुपए उधार दिए और बोला कि मैं तीस दिन के बाद तुम्हें लौटा दूंगा। मिस्टर ए ने मिस्टर बी को बोला। अब मिस्टर बी ने तीस दिन के बाद मिस्टर ए से पैसा मांगा, तो मिस्टर ए ने क्या किया, इसको चे-, एक चेक इश्यू कर दिया, है ना, कितने का, दस हजार रुपए का एक चेक दे दिया किसको, मिस्टर बी को, है ना। तो यहां पर जो मिस्टर बी को चेक मिला है कितने का, टेन थाउजेंड रुपीज का, वो किसके अगेंस्ट में मिला है, जो इसे टेन थाउजेंड रुपी की वसूली करनी थी, है ना, रिसीव करने थे किससे, मिस्टर ए से। तो अपनी इस लायबिलिटी को रिलीज करने के लिए इसने टेन थाउजेंड रुपीज का जो चेक इशू किया मिस्टर बी को, है ना, ये बात सेटिस्फाई होनी चाहिए, है ना, ये बोला गया है इसमें। जैसे दोबारा इस स्टेटमेंट को पढ़ लेते हैं, cheque issued in discharge of liability. चलो एक एग्जांपल मैं और आपको बताता हूं। जैसे यहां पर ये मिस्टर एक्स हैं और ये मिस्टर वाई हैं, ठीक है। मिस्टर एक्स ने, है ना, मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई आपस में फ्रेंड है, ठीक है। तो मिस्टर एक्स ने मिस्टर वाई को गिफ्ट के रूप में एक फाइव थाउजेंड रुपीज का चेक इश्यू कर दिया, है ना। मिस्टर एक्स ने बोला मिस्टर वाई को, जाओ तुम भी क्या याद रखोगे, चलो मैं तुम्हें एक पांच हजार रुपए का गिफ्ट के तौर पर चेक इश्यू कर रहा हूं, जाओ मौज करो, ठीक है। तो मिस्टर बी को ये चेक मिल गया कितने का, फाइव थाउजेंड रुपीज का, किसकी तरफ से, एक्स की तरफ से, एज ए गिफ्ट के रूप में, ठीक है। मिस्टर वाई बहुत खुश हुआ, चलो पांच हजार रुपए का चेक आ गया है, चलो पार्टी करते हैं, मौज करते हैं। अब उसके बाद में मिस्टर वाई इस, इस चेक को कैश कराने के लिए पहुंचे कहां पर, बैंक में पहुंचे। कहां पहुंचे, बैंक में पहुंचे। अब जैसे मिस्टर वाई बैंक में पहुंचे तो यहां पर इसने ये मिस्टर वाई ने चेक बैंक में प्रेजेंट किया और अकाउंट में बैलेंस था जीरो। तो मिस्टर वाई को कितना पैसा मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा, बैंक से खाली हाथ लौट कर आ जाएगा, ठीक है। इसको पांच हजार रुपए का पैसा नहीं मिला है, फाइव थाउजेंड रुपीज नहीं मिले हैं, तो ये चेक क्या हो गया, बाउंस हो गया यहां पर। तो क्या इस केस में मिस्टर वाई मिस्टर एक्स के अगेंस्ट में कोर्ट में केस दायर कर सकते हैं? तो बिल्कुल नहीं, है ना, नहीं कर सकते। गिफ्ट वाले केस में नहीं कर सकते, है ना। इसके पास ऐसा कोई राइट नहीं है कि मिस्टर वाई एक्स के अगेंस्ट में केस दायर कर दे, क्योंकि यहां पर एक्स के ऊपर कोई भी लायबिलिटी नहीं है जो मिस्टर वाई को वो ट्रांसफर करे, है ना। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट क्या कहता है कि यहां पर दोनों पार्टी की कंसिडरेशन होना चाहिए, दोनों पार्टी को कुछ ना कुछ मिलना चाहिए, तभी यहां पर वो कॉन्ट्रैक्ट माना जाता है। आई होप सभी को क्लियर हो गई होगी ये बात। एग्जाम में कई तरह, कई बार इस तरह की सिचुएशन, इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, तो आप सभी को याद रखने हैं। आई होप इतनी बात सभी को क्लियर हो गई होगी। चलो इसको मैं इरेज कर देता हूं। आइए और दूसरी चीज, जो दूसरी स्टेटमेंट है उसको समझ लेते हैं, उसको जान लेते हैं वो क्या कहना चाह रही है। चलो सेकंड जो स्टेटमेंट है वो क्या कहती है, सेकंड जो यहां पर कंडीशन है वो क्या कहती है। सेकंड कंडीशन ये कहती है कि जो चेक इशू किया गया है, है ना, चेक इशू किया गया है, कोई भी चेक स्टेल चेक का बन जाएगा, कोई भी चेक स्टेल चेक का बन जाएगा, कोई भी चेक स्टेल चेक बन जाएगा, है ना, जिस डेट में वो इशू किया गया है, इशू की गई डेट के तीन महीने के अंदर अंदर अगर उस चेक को बैंक में प्रेजेंट नहीं किया जाता तो वो चेक स्टेल चेक हो जाता है, है ना। तो यहां पर सेकंड कंडीशन ये बोलती है कि जो स्टेल चेक होते हैं, स्टेल चेक के ऊपर भी, है ना, वो स्टेल चेक नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने डेट खत्म होने के बाद में उसको बैंक में प्रेजेंट किया और बैंक ने उसका पेमेंट करने से मना कर दिया, तो ऐसे केस में आप केस दायर नहीं कर पाएंगे, है ना। जो गिवन टाइम है, जो टाइम लिमिट है, है ना, उसके अंदर ही आपको ये चेक बैंक में प्रेजेंट करना है, है ना, अपने अमाउंट की डिमांड करनी है, है ना, ये सेकंड कंडीशन सेटिस्फाई करनी है।
पलक, इसमें जो हम क्वेश्चन भी डिस्कस कर रहे हैं, लास्ट में इस टॉपिक के खत्म होने पर कुछ क्वेश्चंस आएंगे, उन क्वेश्चंस को देखिएगा। आई होप वो आप सभी को इंपॉर्टेंट होंगे, आपके एग्जाम के लिए अच्छे रहेंगे। चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद में जनार्दन पाल भी हमारे साथ में जुड़ गए हैं, वेलकम है सभी का। तो अगर आपको इंफॉर्मेशन अच्छी मिल रही है, चीजें समझ में आ रही हैं, तो सेशन को साथ साथ लाइक करते चलिए, जिससे मुझे पता चले कि जो बातें, जो चीजें मैं आप सभी को बता रहा हूं, आप सभी को क्लियरली वो समझ में आ रही हैं। चलो बढ़ते हैं आगे। तो यहां पर जो थर्ड थिंग है, तीसरा है, वो है यहां पर नोटिस, है ना, कि कोर्ट में केस दायर करने से पहले इसको क्या करना है, एक नोटिस देना है। किसको, किसको देना है, होल्डर या पेई को। जो होल्डर है या पेई है उसको नोटिस देना है, किसको, ड्रॉवर को। और उसके लिए जो टाइम है वो कितना है, 30 दिन के अंदर अंदर ये नोटिस इशू करना है। अगर हम चौथी बात करते हैं, वो है यहाँ पर जो ड्रोवर है, ड्रोवर को टाइम देना है किसके लिए, पे करने के लिए। तो ड्रोवर को आप टाइम कितना देंगे, 15 डेज के लिए, है ना। ये तो अभी हम यहाँ डिस्कस करेंगे। चलो उसके बाद में अगर हम पांचवी बात करते हैं, जो फिफ्थ थिंग है वो है कंप्लेन। कंप्लेन कौन करेगा, अगर हम किसकी बात करें, कंप्लेन। कंप्लेन कौन करेगा, कंप्लेन करेगा या तो होल्डर या पेई। इसके अलावा और कोई व्यक्ति यहां पर कंप्लेन नहीं करेगा। और उसके बाद में अगर हम यहां पर बात करते हैं, जो नंबर 6 कंडीशन है, नंबर 6 कंडीशन क्या हो जाएगी, जो कंप्लेन करनी है, जो कंप्लेन करनी है वो जो टाइम मेंशन है कोर्ट का उसके अंदर करनी है। और कोर्ट ने जो यहां पर टाइम दिया है वो है 30 डेज का। जिस डेट में भी कॉज ऑफ एक्शन हुआ है, ठीक है, जिस डेट में भी वो घटना घटी है, वो इवेंट हैपन हुआ है, उसके 30 दिन के अंदर अंदर कोर्ट में केस फाइल कर देना है। आइए इसको समझ लेते हैं और सिस्टमेटिक तरीके से कि किस तरीके से ये प्रोसेस करेगा। एक एग्जाम्पल से इसको समझते चलेंगे हम। आज अच्छे से जान लेंगे कि अगर आपके हाथ में भी कोई चेक आता है और वो चेक बाउंस हो जाता है तो उस केस में आपको कौन-कौन से स्टेप उठाने हैं। तो सबसे पहले जो छह चीजें मैंने बताई हैं ये तो आपको यहां पर फॉलो करनी ही करनी है कोर्ट में केस फाइल करने से पहले, क्या अगर डिसऑनर का केस आता है और क्या-क्या करना है, आइए इसके बारे में जान लेते हैं। तो वही एग्जाम्पल लेते हैं, पुराने वाला एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो आगे बढ़ते हैं। तो यहां पर शिवम भी हमारे साथ में जुड़ गए हैं, वेलकम है आपका भी। तो यहां पर अगर हम बात करते हैं, एक व्यक्ति है मिस्टर ए, ये है मिस्टर बी, है ना, एक व्यक्ति है मिस्टर ए, मिस्टर बी। तो यहां पर मिस्टर ए को मिस्टर बी को पेमेंट करना है 1 लाख रुपए का। तो यहां पर इसने 1 लाख रुपए का एक चेक इश्यू कर दिया, किसको, बी को। अब बी इस चेक को लेकर पहुंचेगा कहां पर, बैंक में या ब्रांच में पहुंचेगा लेकर, ठीक है। तो बी ने जैसे ही ये चेक प्रेजेंट किया कहां पर, बैंक में, और ये चेक क्या हो गया, डिसऑनर हो गया, है ना। ये चेक क्या हो गया, डिसऑनर हो गया, यानी ये चेक बाउंस हो गया। अब उसके बाद में मिस्टर बी को क्या करना है, मिस्टर बी को बैंक से या उस ब्रांच से क्या लेना है, एक चेक रिटर्न मेमो लेना है। ये लेना बिल्कुल नहीं भूलना है। अगर आपके हाथ में भी कोई चेक आता है और वो चेक बाउंस हो जाता है तो उस केस में आपको उस बैंक या उस बैंक की उस ब्रांच से आपको क्या लेना है, चेक रिटर्न मेमो, है ना। ये जो चेक रिटर्न मेमो है इसमें बैंक मेंशन करेगा कि ये चेक किस रीजन से क्यों बाउंस हुआ है, और यहां पर, यहां पर ये चेक रिटर्न मेमो किसको मिल जाएगा, बी को मिल जाएगा। तो जिस डेट में cheque return memo mister B को रिसीव हुआ है उस डेट से स्टार्ट करके यहां पर मिस्टर बी को एक नोटिस सेंड करना है, नोटिस भेजना है। नोटिस भेजना है किसके पास, मिस्टर ए के पास। और यहां पर जो नोटिस भेजने का जो टाइम है वो रहेगा थर्टी डेज। किसके पास भेजना है, ड्रोवर के पास में तीस दिन के अंदर अंदर जो यहां पर एक नोटिस भेजना है। तो मिस्टर बी को अपने पैसे की डिमांड करनी है एक लाख रुपए की, ठीक है। और यहां पर इसको, इसको बता देना है कि कितनी पंद्रह दिन का समय दिया गया था, और यहां पर अगर तीस दिन के अंदर अंदर ये फ्रेश पेमेंट करने में फेल हो जाता है तो उस केस में यहां पर मिस्टर बी के पास में अधिकार आ जाता है, राइट आ जाता है कि वो लीगल एक्शन ले और कोर्ट में केस फाइल कर दे। पलक, यहां पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम कवर करते जा रहे हैं, ओके। चलिए, तो यहां पर हाँ, इसका पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा। इस वीडियो के कम, अ, कमेंट में यहाँ पर एक।